नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका मैथ्स का मेंटर राहुल उडानी और आपका स्वागत है आपके चैनल ca वाला में। यस बच्चों, आज ca वाला के अंदर हम एक ऐसा चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जहां से हमारा मैथ्स का फेज टू स्टार्ट होगा। अभी तक हमने मैथ्स, एलआर एंड स्टैट्स मिलाकर लगभग हमने कितने चैप्टर पढ़ लिए भाई? ग्यारह, दस बोल लो, ग्यारह बोल लो, चार पढ़ लिया अपन ने मैथ्स के, चार लॉजिकल रीजनिंग के और तीन स्टैट्स के, जहां पे अपन ने पहला पढ़ा statistical description of data, then central tendency and then dispersion. इसको एक भी बोलते हैं और दो भी मान सकते हो, बड़े बड़े चैप्टर हैं। यस, अब हम फेज टू स्टार्ट करने वाले हैं। फेज वन जो था बच्चे, उसमें दिमाग लगाने का काम नहीं था, फॉर्मूला समझ में आया, ये करना है और सीधा आंसर आ जाता है। अब फेज टू के अंदर में अपने को दिमाग लगाना होगा, अपने को देखना होगा भाई क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है और उसके अकॉर्डिंगली हमें सोचना पड़ेगा एंड then answer आएगा। एक चैप्टर यहाँ पे सेट्स, रिलेशन एंड फंक्शन बहुत इजी है। उसके अलावा आपका चाहे वो permutation कॉम्बिनेशन हो जाए, सीक्वेंस एंड सीरीज हो जाए, या हम अपने स्टैट्स के अंदर में चले जाएंगे प्रोबेबिलिटी पे, थ्योरेटिकल डिस्ट्रीब्यूशन पे, कोरिलेशन रिग्रेशन पे, ये फेज टू कवर होता है। Then index number again बहुत ईजी है, उसको अपन अलग कर देते हैं, वो फेज वन के अंदर काउंट हो सकता था, बट हम क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में चलेंगे, सीरीज वाइज चलेंगे। तो ये चैप्टर्स की मैं बात कर रहा हूँ, ये फेज टू है अपना। ओके, अब मैं ये बोल रहा हूं कि इससे पहले आपका पास होने का जुगाड़ हो चुका है। हमने जितने चैप्टर पढ़े हैं, ग्यारह चैप्टर, उसमें अगर आप कैलकुलेट करोगे बच्चे, लगभग लगभग हमारे साठ नंबर का सिलेबस कंप्लीट हो चुका है। साठ नंबर का मतलब समझ रहे हो कि आप पास हो चुके हो अगर उसको हंड्रेड परसेंट रेडी कर लोगे। बट गारंटी है क्या सर? No sir. Guarantee कब मिलेगी? जब आप फेज टू को भी अच्छे से प्रिपेयर कर लोगे। बट उसके लिए बस एक शर्त है, आपको मेरे को प्रॉमिस करना है कि हाँ सर, हम अपना दिमाग लगाने के लिए रेडी है, हम कॉमन सेंस लगाएंगे। जब तक क्वेश्चन का आंसर नहीं आएगा तब तक हम सोचेंगे, हम किसी क्वेश्चन के सॉल्यूशन का तब तक नहीं देखेंगे जब तक लगेगा नहीं कि यार अब इसके आगे मैं और मेहनत नहीं कर सकता, मैंने एक घंटा लगा दिया इस क्वेश्चन पे। ये वो वाला टाइम है। बट सर इतना टाइम तो है नहीं एग्जाम में। कोई बात नहीं, आधा घंटा लगा देना। स्टार्टिंग के सिर्फ आठ दस क्वेश्चन में लगेगा बेटा। एक चैप्टर के स्टार्टिंग के, मान लो जैसे हम आज चैप्टर पढ़ रहे हैं permutation कॉम्बिनेशन, आज हमारा चैप्टर कौन सा है? Permutation and combination. यहां पे अपने बच्चे क्या पार्ट है, देखो यहां पे तीन पार्ट है, ठीक है। तो मैं बोल रहा हूं कि आपको ज्यादा टाइम नहीं लगाने का है, अपने को यहां पे स्टार्टिंग के छह सात क्वेश्चन पकड़ लो, उसमें हाफ एन आवर ईच, ठीक है। फिर यहां के छह सात क्वेश्चन पकड़ लो, ऐसे बेसिक वाले क्वेश्चन नहीं, जो बढ़िया लेवल के क्वेश्चन है, जब हम कंसेप्ट कवर कर लेंगे। बेसिक क्वेश्चन में यार ये तो दो दो मिनट में हो गए, हम तो बहुत प्रो बन गए, नहीं, जब हम थोड़े अच्छे लेवल के क्वेश्चन देखेंगे वहां पे लगेगा इतना टाइम, ठीक है। फिर यहाँ पे हाफ एन आवर ईच। मैं बोल रहा हूँ इतना टाइम तक अगर आपका सॉल्व नहीं होगा ना, तब जाके आप सॉल्यूशन को रेफर करना।
सो, हाँ, यहाँ पे इस चैप्टर में आपसे मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि आप छह सात घंटे अपना एक्स्ट्रा पढ़ाई करोगे और इतना खुद से सेल्फ इनिशिएटिव लेके एक्स्ट्रा एफर्ट डालोगे। और अगर ये कर लिया ना तो बता रहा हूं बेटा, आप एक्सपर्ट बन जाओगे पी एन सी के, प्रोबेबिलिटी के, थ्योरेटिकल डिस्ट्रीब्यूशन के, because ये सारे चैप्टर मांगता है आपसे मेहनत, आपसे सिर्फ रट्टा या फॉर्मूला बेस नहीं पूछेगा, आपको थोड़ा सोचने पे मजबूर करेगा। ओके, तो हमें अगर अगले सेकंड फेज की तरफ बढ़ना है तो थोड़ा मेहनत डिफरेंट टाइप से करनी है, जहां पे कॉमन सेंस का यूज करते हुए कॉमन सेंस का यूज करते हुए हमें अपना प्रैक्टिस करना है, जहां से सिनेरियोज जितने भी उत्पन्न हो सकते हैं उनको सोच के आंसर देना होगा। ठीक है, क्लियर है? याद रखना बच्चे, यहां पे मैं बता रहा हूं ये एक ऐसा चैप्टर है permutation एंड combination, आपको एक फॉर्मूला याद ना हो बट एक रूल समझ में आ जाए, जो कि पहला रूल है, आपका आंसर आ सकता है। ये एक ऐसी चीज है जहां आपको कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है, बस थोड़ा दिमाग लगाने की जरूरत है। तो अगर आपको लगता है ना कि सर फॉर्मूला याद नहीं होते हैं, इस चैप्टर में जरूरत ही नहीं है। That's why this chapter is my favourite chapter, because मतलब यार समझो, being a C A, being a chartered accountant, हमारा काम क्या है? हमें डिफरेंट सिनेरियोज को ऑप्टिमाइज करना है, सोचना है कि ये पर्टिकुलर, अगर मैं कंपनी में ऑडिट करने जा रहा हूं कि यार ये पर्टिकुलर इंसान ने इस जगह पर क्या लोचा किया होगा, ये सोचने के लिए ना उसकी सोच से समझना पड़ेगा। और ये चैप्टर अपने को वही हेल्प करने वाला है, हमें हेल्प करेगा ये उस सोच को बिल्ड करने में कि यार ये डिफरेंट सिनेरियोज हैं, इस डिफरेंट सिनेरियो के अंदर में मुझे ये ये स्टेप्स फॉलो करके उस तह तक पहुंचना है। ठीक है, तो ये आपको हेल्प करने वाला है। तो अगर आप सही में ऑडिटर बनना चाह रहे हो ना, तो इस चैप्टर में एक्सपर्ट होना पड़ेगा। ठीक है बच्चों, यस। सो अगर बात करते हैं मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन की कि भाई पर्टिकुलर इस चैप्टर में कितने मार्क्स का आता है, आइए देखते हैं। देखो स्टार्टिंग में भैया बहुत कम आ रहा था, फिर बढ़ने लगा, चार चार नंबर का तो आ ही रहा है। Then एक अटेम्प्ट में छह नंबर का आया और लास्ट अटेम्प्ट में सात नंबर का। मैं एवरेज भी पकड़ू ना बेटा, चार मार्क्स का पकड़ो, बट इस चार मार्क्स को सोच के मत पढ़ाई करना। अगर ये नहीं समझा तो प्रोबेबिलिटी के अंदर में जो है वो चैप्टर भी जाएगा और थ्योरेटिकल डिस्ट्रीब्यूशन में लगभग I think दस से बारह नंबर का तो इन दोनों चैप्टर में भी बन जाता है। दस दस नंबर का, बारह तो नहीं, दस नंबर का मैं बोल सकता हूं कि इस चैप्टर में से भी बनता है, क्योंकि अभी के टाइम में, रिसेंट टाइम में थ्योरेटिकल डिस्ट्रीब्यूशन में ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, तो थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, ओके, थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। ये तीन चैप्टर का बेस है permutation combination का, जो अब बेसिक्स बताने जा रहा हूं। सर होता क्या है permutation combination? Permutation combination help us to do counting.
बड़ी काउंटिंग को छोटे तरीके से कैसे करते हैं वो हमें हेल्प करता है। फॉर एग्जाम्पल, आपको एक डायग्राम दिख रहा है, ये डायग्राम में क्या दिख रहा है, क्या है ये? ये आपने कभी ऐसी फोटो देखी है? अगर देखे तो कमेंट में बताओ। यस सर, ये फोटो हमने देखी हुई है। ये फोटो में हमारे प्रधानमंत्री जी आते हैं, जितने भी हमारे देश के नेता लोग हैं वो आते हैं, बड़े बड़े आते हैं, ठीक है, और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जिनको बोलते हैं, और यहाँ पर आके वो अपनी सभा लेते हैं जिसको बोला जाता है लोकसभा। अब मैं बोलता हूँ कि कोई ऑर्डर नहीं है, कोई तरीका नहीं है कि जिस बेसिस पे हम बोलें कि आपको बैठना यहाँ पर है। रैंडमली कहीं भी बैठो, ठीक है, रैंडमली कोई भी पोजीशन आप ऑक्यूपाई कर सकते हो। हमने बोला नेताओं को आओ और बैठो, तो यहां पर मुझे बताओ कितने डिफरेंट वेज से, how many different ways से हम जो है बेटा अरेंजमेंट कर सकते हैं नेताओं की, ठीक है, डिफरेंट वेज से ऑल एमपीज, एमपी मतलब member of parliament, can sit. बताओ कितने तरीके से बैठ सकते हैं? सर हम मोदी जी को यहाँ बिठाएंगे, हम नहीं सर यहाँ बिठाएंगे, नहीं सर हम यहाँ बिठाएंगे, हम यहाँ बिठाएंगे, नहीं सर अमित शाह जी को यहाँ बिठाएंगे, यहाँ बिठाएंगे। सोचते रह जाओगे, आपकी उम्र बीत जाएगी, आपकी पुश्तें ख़त्म हो जाएंगी। इसका आंसर ऐसे करके निकालोगे तो कभी नहीं आएगा। और एक बार पीएनसी सीख लिया ना बेटा, ऐसे सिनेरियोज जिसमें तो बहुत बड़ा आंसर आने वाला है, बट पीएनसी अगर करना सीख लिया तो ऐसे सिनेरियो का आंसर आपका दो मिनट में आ जाएगा, ठीक है। तो बड़ा प्यारा कंसेप्ट है। ऑब्वियसली इतने ज़्यादा लोगों का अरेंजमेंट नहीं सीखेंगे हम, हम अपना नंबर्स जो है वो लेस देन ट्वेंटी तक रिस्ट्रिक्ट करेंगे। बीस भी बहुत बड़ा नंबर है, दस बारह तक में ही अपना बहुत बड़ा काम हो जाता है, ठीक है। बट हाँ, वही लॉजिक से बड़ा आंसर भी आएगा, इतने बड़े की जरूरत नहीं पड़ती है, बट हाँ उससे आएगा सेम लॉजिक सेम तरीके से। वहां बस हमें नंबर चेंज करना है, नंबर दो सौ की जगह दस की जगह ढाई सौ भी हो जाएगा, तीन सौ भी हो जाएगा, तब भी सेम तरीके से आएगा, तो वो भी दो मिनट लेने वाला है। ओके, इसका आंसर तो बिलियंस में आने वाला है, तो अपने को इतना बड़ा नहीं करना है, बट हाँ सिनेरियो पता चल जाएगा अपने को करना क्या होगा, कैसे करना होता है। अब मैंने बोला कि आपको इसमें फॉर्मूला सीखने की जरूरत नहीं है, आपको बस दो प्रॉपर्टीज पता होने चाहिए, या मैं उसको बोलूँ दो फंडामेंटल रूल्स पता होने चाहिए। अगर आपको वो दो रूल्स आते हैं ना तो आप सीख सकते हो, जिसको हम बोलते हैं फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग। क्या है फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग? बहुत इजी चीज है, नाम से लगेगा अरे सर ये क्या सिखा रहे हो, बचपन से यही करते आए हैं। हमें सीखना है मल्टीप्लिकेशन कैसे और कब करना होता है, ठीक है ना। मोटा मोटा क्वेश्चन है when to do.
ये कब करना होता है? अरे सर कैसी बातें कर रहे हो आप, ये कोई बड़ी चीज है? जिन बच्चों ने सॉल्व किया मुझे कमेंट में बताना क्या ये बड़ी चीज होती है या नहीं होती है। यही एक क्वेश्चन है। आपको अगर मैं सिनेरियोज दे दूं, अगर आपको पता चल जाए सिनेरियोज को सोच कर कि कब ऐड करना है और कब मल्टीप्लाई करना है, तो आप आंसर बता सकते हैं। मतलब देखो हर क्वेश्चन में एक ही काम होगा, हमें सिनेरियो को जितना भी सिनेरियो अभी से सब बता रहा हूं, अभी से प्रैक्टिस करेंगे ना तो बाद में बड़े क्वेश्चन भी इसी तरीके से जल्दी आएंगे। मैं बोल रहा हूं कोई भी पीएनसी का कोई फॉर्मूला याद ना करो, आप बस सिनेरियोज को समझो, उसको इमेजिन जो है ना स्टेप बाय स्टेप करो कि यार ये पहले होना चाहिए, फिर ये होना चाहिए, फिर ये होना चाहिए, ठीक है, फिर ये करेंगे। और जैसे ही स्टेप्स बना रहे हो हर स्टेप के अंदर में देखो कब हमें मल्टीप्लाई करना है और कौन से सिचुएशन के अंदर में हमें ऐड करना है। अब ये चीज ना एक पॉइंट आता है कि मल्टीप्लाई और प्लस को चूज करना कब है ना, ये बड़ा सोचने वाला काम है, ओके। और क्या ऐसी कोई सिनेरियो नहीं बचनी चाहिए जिसको मल्टीप्लाई ना किया हो या ऐड ना किया हो, तो हर सिनेरियो को भी देखना पड़ता है, ठीक है। तो ये ये दो स्टेप्स करने बड़े इंपॉर्टेंट है, अगर ये करना सीख लोगे तो ये भी हो जाएगा फिर। हाँ, मल्टीप्लाई ऐड करके लगेगा यार ये तो बहुत सिंपल सा काम है, हाँ ये आखिरी स्टेज है ना, बट ये इंपॉर्टेंट स्टेप है इसके अंदर में, ये सीखना जरूरी है कि मल्टीप्लाई और ऐड करने से पहले हमें किन स्टेप्स को ऐड करना है, किन स्टेप्स को मल्टीप्लाई करना है, तो हम ये सीखेंगे, ठीक है। होता क्या समझो, कह रहे देखो इतनी बड़ी डेफिनेशन है, इसको बाद में पढ़ेंगे अपन, पहले बेसिक क्वेश्चन से समझते हैं। कह रहे अगर आपको अपने क्वेश्चन में या आप जब सिनेरियो बना रहे होगे और लिख जाए ना कि एंड वर्ड का यूज है, किसका वर्ड का यूज भाई, एंड का, या फिर अपने को ऐसा मिले ना वर्ड क्या भाई, या फिर ऐसा मिले ना कि दोनों एक साथ हो रहे हैं, दोनों एक साथ हो रहे हैं, मतलब ये भी करना है और दूसरा भी करना है, तो उस केस में हम बोलेंगे कि हमें जो है बेटा क्या करना होगा, हमें क्या करना होगा, हमें मल्टीप्लिकेशन करना होगा, हमें मल्टीप्लिकेशन करना होगा, ठीक है। बहुत सिंपल सा वर्ड है, बहुत सिंपल सा काम है। मतलब अगर दो सिनेरियोज एक साथ होने हैं, मतलब आप राजमा के साथ छोले भी खाते हो या फिर राजमा चावल का कॉम्बिनेशन है, समझो हम नॉर्मल एक लाइफ में एग्जांपल लेते हैं, बढ़िया एग्जांपल आया, मेरे दोनों चीजें फेवरेट है। मैं चावल खाता हूं, ठीक है, अब चावल अगर मैं खा रहा हूं बेटे, किस किस के मुंह में पानी आ गया राजमा चावल का नाम सुन के, कौन कौन मेरी तरह फूडी है, है ना। मैं चावल खाता हूं, अब चावल अकेले तो नहीं खाऊंगा, चावल के साथ या तो मैं खाऊंगा राजमा या मैं खाऊंगा छोले, है ना। तो अगर मैं बोलता हूं कि मुझे यहां पे बच्चे समझो राजमा एंड छोले खाने हैं, तो जितने टाइप के राजमा मेरे पास अवेलेबल है, मान लो तीन टाइप के हैं, एक ग्रेवी वाला है, एक अपना तरी वाला है, एक अपना कुछ अलग टाइप का बना रखा है न्यूट्रिशन टाइप में, और चावल में भी चार टाइप की वैरायटी है, तो मुझे तीन एंड चार इन में से चूज करके खाना है। तो मैं बोलूंगा कि जितने टाइप का ये अवेलेबल है, जितने टाइप का ये अवेलेबल है और जितने टाइप का ये अवेलेबल है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करा दो, तीन इंटू चार that is बारह। तो मतलब बारह तरीके से राजमा चावल खा सकता हूँ। मेरे को डिसाइड करना है मुझे ग्रेवी वाले के साथ करना है, मुझे तरी वाले के साथ खाना है, है ना, करी वाले के साथ खाना है, या मुझे जो है एकदम ड्राई, पूरा ड्राई चाट टाइप का खाना है, ठीक है, जैसे हो गया, ठीक है। चावल के अंदर मुझे उबले हुए चावल खाने हैं जिसको बॉइल्ड राइस बोलते हो, जीरा राइस खाने हैं, मुझे कोरिएंडर राइस खाना है, जो भी वहाँ खाना है, तो चार टाइप के अपने पुलाव खाने हैं, तो अपने पास में ऐसे ऑप्शन चूज करने का है, ठीक है। इसको बोलते हैं हम क्या कह रहे हैं, ये भी करना है एंड ये भी करना है, ठीक है। तो इस केस को क्या बोलते हैं भाई हम अपना ये कह रहे नहीं सर हम तो राजमा में इंटरेस्टेड नहीं है, तो चलो इस सिनेरियो को छोड़ते हैं, एक नया सिनेरियो लेते हैं। आपको छोले पसंद है? हाँ सर बहुत पसंद है। अब छोले चावल खाने हैं आपको, ठीक है। अब चावल तो अपने पास में चार टाइप के हैं, ठीक है, चावल तो अपने पास में चार टाइप के हैं ही, छोले में भी वेराइटी आती है। हाँ सर हमारा वाइट चना आता है, हमारा ब्लैक चना आता है, दो टाइप का हमें पता है, ज्यादा नहीं, दो ही टाइप का है। हाँ दो टाइप का आता है। कह रहे दो में हम खाएंगे सर तरी वाले फिक्स है, तो दो टाइप का आपका चना अवेलेबल है। अब ये खाना है एंड ये खाना है, यस, तो दो टाइप ये है, चार टाइप ये। कह रहे इसके तरीके आप मल्टीप्लाई करा दो तो आप इतने टाइप से अपना खाना तैयार कर सकते हो। यही हो सकता है ना भाई, चार टाइप के चावल है, type one, type two, type three, type four. अपने पास में छोले कितने टाइप के हैं भाई? दो टाइप के, टाइप वन और टाइप टू। अब समझो आठ केसेस कैसे बन रहे हैं ये। मैं इस चावल के साथ ये खा सकता हूँ, एक टाइप, एक कॉम्बिनेशन ही हो गया। मैं इस चावल के साथ में ये खा सकता हूँ, दो कॉम्बिनेशन हो गए, है ना। एक कॉम्बिनेशन ये खाऊंगा, खाऊंगा तो एक ही चीज ना भाई, एक छोला लूंगा एक चावल लूंगा, यही हमारा केस है, दोनों नहीं लेने, एक छोले एक चावल। ये बॉइल्ड वाले के साथ में मैंने अपना क्या नाम है काले ले लिया है, बॉइल्ड के साथ अपने व्हाइट ले लिया। या मान लो जीरा राइस खाया तो उसके साथ में ये ले लिया, तो एक थर्ड केस ये हो गया, फोर्थ ये वाला हो गया, सेम फिफ्थ ये हो गया, सिक्स्थ ये हो गया, सेवन्थ ये हो गया, एट्थ ये हो गया। तो टोटल आठ केसेस बन रहे हैं ना। सेम ऐसे में देखो कि टोटल बारह केसेस है। अब समझो इसको बोलते हैं मल्टीप्लिकेशन रूल, कि जहां पे भी हम लगा ना ये भी करना है एंड ये भी करना है, तो इसके आठ केसेस आ गए। या फिर ये वाला सिनेरियो है, ये भी करना है एंड ये भी करना है, बट यहाँ मैंने एक वर्ड यूज किया या फिर, ये वाला सिनेरियो है या फिर, या फिर को इंग्लिश में बोलते हैं और। तो जब हमें और वर्ड का यूज करना है ना, तो मतलब दोनों में से एक चूज करना है, ठीक है। क्या करना है हमें? दोनों में से एक चूज, दोनों में से एक चूज करना है। अगर ये चीज होती है ना, ऐसे केस के अंदर में हम वर्ड यूज करते हैं और, या इंग्लिश वाला, ये हिंदी वाला या, ठीक है। ऐसे में हम प्लस का यूज करते हैं। तो मतलब मुझे या तो राजमा चावल खाने हैं या छोले चावल खाने हैं, तो क्या करने का है, कह रहा है कि जितने केसेस इसके हैं और जितने केसेस इसके हैं उसको ऐड कर देना। तो हमारा टोटल कॉम्बिनेशन कितना हो गया भाई, बीस हो गया टोटल। हमारे पॉसिबल तरीके से खा सकता हूँ भाई, आठ तरीके में छोले चावल के खा सकता था, बारह तरीके से मैं छोले राज, चार राजमा चावल खा सकता था। अब मुझे खाना क्या है भाई, इन इन सारे में इन सारे में से इसके कितने थे, बारह तरीके, इन सारे में से इस बारह में से और इस आठ में से एक ही चीज खानी है। हम गए कैंटीन में, इन बारह में से और आठ में से एक ही चीज खानी है। तो भाई बारह ये है, आठ ये है, तो मुझे वैरायटीज कितनी दिख रही है, बीस दिख रही है ना, तो बीस में से एक चूज करना है मुझे, है ना। तो बेसिकली कितने तरीके हैं आपके पास अवेलेबल, बारह और आठ को ऐड करने में, ठीक है। ये या ये में से एक लेना है, तो या वर्ड आया ना, तो मतलब इन दोनों को ऐड करना है, ओके। एंड वर्ड आया ना, मतलब ये भी करना है और हिंदी वाला और, एंड का मतलब क्या है, हिंदी वाला और, ये भी करना है, ओके। तो हमें क्या करना होगा भाई, इस केस के अंदर में क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, इतना सा काम है। चलो थोड़ा सिंपल क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। यस, देखो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, Raghav has three different type of shirts and two different types of trousers. Whenever he goes out he likes to wear a shirt and a trouser. समझो क्वेश्चन अपने आप बोलेगा करने का क्या है। जब सिंपल क्वेश्चन आएगा अपने मुंह से बोलेगा कि देखो ये भी करना है एंड ये भी करना है, उसको शर्ट भी पहननी है एंड ट्राउजर भी पहननी है। बहुत सिंपल क्वेश्चन में होगा, कई बार आपको इमेजिन करना होगा। बोलेगा Raghav has to go out, how many ways he can dress. तो यहाँ पे बोला नहीं उसने, बट हमें पता है कि यार वो शर्ट पहन के अकेला तो नहीं जा सकता, है ना, गोविंदा तो नहीं है वो हमारा, जा रहा है वो सिर्फ शर्ट पहन के, उसको लोग फिर भी देखेंगे, है ना। या फिर सिर्फ ट्राउजर पहन के जा रहा है, ऊपर वो अपना जॉन अब्राहम की तरह बॉडी बना रखी है, जा सकता है। नहीं भाई, हम तो नॉर्मल इंसान है, हमें शर्ट और ट्राउजर दोनों पहनना पड़ता है। तो अब इसका मतलब क्या है, शर्ट भी पहननी है हमें एंड ट्राउजर भी पहनना है। तो हमने क्या करना है, कह रहे जितने टाइप की शर्ट्स अवेलेबल है, कितने टाइप की शर्ट अवेलेबल है भाई हमारे पास में, तीन टाइप की। कितने टाइप के ट्राउजर अवेलेबल है सर जी, दो टाइप के है। एंड वर्ड का यूज आ गया, मल्टीप्लाई करा दो तो राघव छह तरीके से तैयार हो सकता है। इसका मतलब सिंपल क्वेश्चन है ना, कितने तरीके से तैयार हो सकता है भाई, तीन शर्ट में से कोई एक चूज कर लेगा, दो शर्ट ट्राउजर में से एक कर लेगा, और एंड की जगह पे अपने को मल्टीप्लाई कर देना है। बहुत सिंपल काम है, ठीक है। यही होता है अपना मल्टीप्लीकेशन रूल, ठीक है। अब इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं, चलो एक बार आओ। If one task can be done in m ways, m मतलब कि कितने तरीके से कर सकते हो, जैसे हमने बोला ना इतने टाइप की चीजें हैं, तो मतलब करने के कितने तरीके हैं, लॉजिक वही है, ठीक है। And another task which is independent of the first task. Independent का मतलब क्या हो गया कि जिसका पहले से कोई रिलेशन नहीं है। भाई मैं ट्राउजर पहन रहा हूँ तो शर्ट पहननी जरूरी नहीं है, पहले मैं पहले ट्राउजर पहन सकता हूँ, बाद में शर्ट पहन सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, समझ रहे हो, मतलब कि दोनों इंडिपेंडेंट चीजें हैं।
दोनों इंडिपेंडेंट चीजें हैं। ऐसा तो नहीं होता सकता कि नहीं मुझे दोनों एक साथ ही करना होगा, यहाँ ऊपर से शर्ट पहनो और नीचे पैर में टांग बढ़ाओ, दोनों अपना अलग अलग चल रहा है, उसमें कुछ नहीं है। ऐसा नहीं कि ये होगा तभी ये होगा, ऐसा नहीं होता है ना। यस, तो थोड़ा इंडिपेंडेंट है। या मुझे उठाने हैं कपड़े, तो कपड़े जब मैं उठा रहा हूं तो ऐसा नहीं कि मुझे ये करने के बाद ही ये उठाना है, तो ऐसा केस नहीं है, तो हम बोलते हैं इंडिपेंडेंट सिनेरियो है। ओके, तो कह रहे हैं, और दूसरे केस को let suppose N तरीके से होता है, तो कह रहे हैं कि जितने तरीके से टास्क परफॉर्म हो सकती है that will be m into n तरीका, that will be m into n तरीका if we have to do it both simultaneously. Simultaneously मतलब ये भी करना है एंड ये भी करना है, बात समझ में आई? ये भी करना है एंड ये भी करना है, ठीक है भाई। यस, ये डेफिनेशन है। अब एडिशन रूल हमने बता दिया आपको, ऐड करने वाला है। एक क्वेश्चन सिंपल सा देखते हैं उसको, ठीक है, फिर इसके डेफिनेशन समझाता हूँ। आओ करो, देखो कह रहा है Rani has three different type of shoes and two different types of sandals. Wherever she goes out she likes to wear either a shoe or a sandal. या तो वो जूता पहनेगी या वो सैंडल पहनेगी, ऐसा तो नहीं हो सकता कि जूते के ऊपर सैंडल पहन के चली जाएगी, लॉजिक नहीं बनता है, एक पैर में जूता एक पैर में सैंडल, नहीं भाई हम नहीं है रणबीर सिंह, हम कुछ नहीं कर सकते ऐसा, है ना। तो अब हम क्या कर सकते हैं भाई, हम या तो शू वन पहनेंगे, शूज पहनेंगे, तो जूते और कितने टाइप के हमारे पास में, तीन टाइप के हैं, है ना, तीन टाइप के हैं, one type, two type, three type. या फिर हम क्या पहनेंगे, सैंडल पहनेंगे, तो ये कितने टाइप के हैं, दो टाइप के हैं, वन और टू। तो हम इसको चूज करने के कितने तरीके हैं भाई, कोई भी एक पिक कर लो। इसको करने का कौन सा तरीका है, एक ये करना है या ये करना है, वर्ड यूज किया ना बड़ा बड़ा, देखो, और इधर अ शू और अ सैंडल, तो ये कितने तरीके से मैं पहन सकता हूँ भाई, अपने तीन प्लस दो पांच तरीके से अपना नीचे में पहन सकते हैं, पैरों को ढक सकते हैं। ओके, तो ये हमें बोलता है क्या करने का भाई, हमें एडिशन करने का। चलो डेफिनेशन बढ़ते हैं। कह रहे हैं if one task can be done in m ways same and another task which is independent of the first task is done in n types. Same बात हो गया है ना, कि भाई पहले का काम करने के m तरीके, दूसरे को करने के n तरीके। Then the total number of ways either of them can be performed, either of them simultaneously नहीं हो रहा है, एक होगा या दूसरा होगा। तो कह रहा है कि ऐसे केस में ऐड कर देना, ऐसे केस में ऐड कर देना। क्लियर है बच्चों? Yes sir. चलो आओ अब क्वेश्चन में मिक्स मैच करते हैं। अब आते हैं थोड़ा सा रियल लाइफ क्वेश्चन पे, एक्चुअल क्वेश्चन कैसा आता है। कह रहे हैं in a class there are twenty seven boys and fourteen girls, the teacher wants to select one boy और वन गर्ल। टीचर किसको सिलेक्ट करना चाहता है? One boy और वन गर्ल। लिख लो, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, ठीक है। To represent the class in a function in how many ways can be a teacher can a teacher make this selection. तो ये भी सिंपल क्वेश्चन आ गया, मुझे लगा था बढ़िया आएगा बट नहीं, बस सिंपल है। कितने बॉयज है भाई? सत्ताईस। सत्ताईस में से एक बॉय को चूज करने का सत्ताईस तरीका है भाई। पहले को चूज कर लो, दूसरे को कर लो, या तीसरे को कर लो, या चौथे को, या पांचवे को, या छठे को। भाई सत्ताईस में से एक चूज करने का किसी भी एक को करेंगे, हर एक को चूज करने का एक तरीका, सत्ताईस लोगों को चूज करने के में सत्ताईस में से एक चूज करने का सत्ताईस तरीके है ना भाई। पहले को चूज करने का एक तरीका, दूसरे को चूज करने का दो दूसरा तरीका, फिर तीसरे को तीसरा तरीका, चौथे को चौथा, ऐसे करके सत्ताईस को सत्ताईस तरीके बन जाएंगे। तो हम एक बॉय सत्ताईस में से कितने तरीके से चूज कर सकते हैं? सत्ताईस तरीके से। एक लड़की चौदह लड़कियों में से कितने तरीके से चूज कर सकते हो? फोर्टीन तरीके से। पहले को कर लो, या दूसरी लड़की को कर लो, या तीसरी लड़की को कर लो, या चौथी को। तो ऐसे या करते करते हमारे पास में कितनी लड़कियां हैं? चौदह लड़कियां। तो चौदह की में से किसी भी एक को करना है तो चौदह तरीके से कर सकता हूँ, है ना। तो चौदह तरीके से, तो टोटल आंसर कितना हो गया भाई? ऐड करना होगा क्योंकि और लगा रखा है, ये फटाफट चेक करना होगा कि एंड है या और है। तो आंसर क्या आ गया? वन और फोर, फोर्टी वन, ठीक है, यस सर। अब देखो क्वेश्चन अगला, given four flags of different colors, how many different signals can be generated if a signal requires the use of two flag one below the other? अब आते हैं रियल लाइफ क्वेश्चन पे, ये आएगा क्वेश्चन। अब आए हम एक्चुअल क्वेश्चन पे। हमारे पास में फ्लैग बनाना है। अब इमेजिनेशन अच्छी चलानी चाहिए भाई अपने को, ठीक है। हमारे को फ्लैग बनाना है, ओके। चार कलर है, colour one, colour two, colour three, colour four. अब प्रॉपर सोचना है, कह रहा है कि अपने को यहाँ पे इन चार में से दो कलर फिट कराना है, तो मैं कितने तरीके से करा सकता हूँ। देखो अब समझो रियल लाइफ में कैसे होगा, पहले एक का कपड़ा <coughs> पहले एक का कपड़ा ढूंढोगे, फिर दूसरे का। अब समझो, ध्यान से सुनना क्वेश्चन को। How many different signals can be generated if a signal requires the use of two flag one below the other. ठीक है, चार फ्लैग है डिफरेंट कलर के, तो ये एक फ्लैग है, चार ही फ्लैग है, ये दूसरा फ्लैग है, फ्लैग वन ये है, फ्लैग टू ये है, फ्लैग थ्री ये है, फ्लैग फोर ये है, सारे अलग अलग कलर के हैं बच्चे। तो एक फ्लैग ऊपर आएगा, एक नीचे आएगा, सारे फ्लैग अलग अलग कलर के हैं। तो अगर मैं ऊपर में फ्लैग डालना चाहता हूं तो मैं कितने तरीके से डाल सकता हूं सर? एक तरीका इसको डाल दो, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये, तो चार तरीके में से किसी भी एक तरीके से डाल सकता हूं। तो मेरे को पास मिल गया कि इसको डालने के चार तरीके हैं ना, इसमें डालने के चार तरीके। अब एक तो चला गया, मान लो कोई सा भी एक चला गया, मान लो हमारा ये नीचे वाला चला गया कि भाई इसको हमने डाल दिया, हमने इस वाले फ्लैग को डाल दिया, क्लियर है? हाँ सर। अब बच्चे नीचे वाले फ्लैग को डाल दिया, अब कितने बचे फ्लैग? तीन, है ना। हमने यहाँ पे फोर्थ वाले को डाल दिया। लेट सपोज हमने चूज कर लिया था, चार में से एक तरीका था, बट हमारा चूज करने के बाद हमारे हाथ में चौथा आ गया, तो अब बचे कितने? तीन ही बचे ना, एक तो चला गया। अब इन तीन में से ही मैं एक डाल सकता हूँ क्योंकि एक तो चला गया ना भाई हमारे हाथ से। हाँ सर, तो इन तीन में से भी एक डालने का, का कितना तरीका? तीन, पहला डालो या दूसरा डालो या तीसरा डालो, तो आंसर कितना हो जाएगा? ये भी करना है एंड ये भी, तभी फ्लैग बनेगा। पहला भी करना है एंड दूसरा भी करना है, तो फोर इंटू थ्री हो गया।
समझ रहे हो भाई? बहुत बेसिक से समझा रहा हूँ, बहुत स्टेप बाय स्टेप। ये स्टेप्स इंपॉर्टेंट है समझना। सर ये हमें ना अपने आप से नहीं हो पाता है, हमें रियलाइजेशन नहीं हो पाती कि हमें करना कैसे है। हाँ आप समझा रहे हो समझ में आ रहा है, बट हम जब लिखते हैं ना चार और तीन को और एंड को, सर हमसे समझ नहीं आ रहा। क्यों? क्योंकि आप प्रैक्टिस नहीं करे हो अभी। जब प्रैक्टिस कर लोगे हो जाएगा। ये चैप्टर में बिना बिना प्रैक्टिस करे आप आंसर ला ही नहीं पाएंगे। जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा ना उसके अंदर तभी आप आंसर ला पाएंगे जब आप खुद से बिना सर के कराए हुए क्वेश्चन, मेरे कराए हुए क्वेश्चन नहीं, मेरे कराए हुए क्वेश्चन करके जाओगे तो लगेगा कि हाँ सर आपने कराया आंसर आ गया, क्वेश्चन डिफरेंट आ गया, हम तो निकाल ही नहीं पा रहे, क्योंकि खुद से सोचना नहीं सीखा आपने। समझना सीखना के साथ साथ सोचना भी सीखना है। अगर समझने के साथ सोच भी पाए तभी आंसर आएगा। ओके ठीक है, चलो बार बार रिपीट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये बात इंपॉर्टेंट है। अगला कह रहा है in a monthly test the teacher decides that there will be three questions from each from one of the exercise. Seven से आठ से नौ से बारह क्वेश्चन सात में है, आठ में बारह आठ क्वेश्चन है, नौ में नौ क्वेश्चन है। ठीक है, यस हमारे पास अब पहले ना ये चार्ट बनाओ बढ़िया से, तभी अच्छे से और कर पाओगे। एक्सरसाइज सात है, एक्सरसाइज आठ है और नौ है। अब पूरा पूरा लिखने की जरूरत नहीं है, छोटा छोटा लिख दो। इसमें कितने क्वेश्चन है भाई? इसमें क्वेश्चन है बारह, इसमें क्वेश्चन है अट्ठारह और इसमें क्वेश्चन है नौ। ठीक है, इन इतने इतने क्वेश्चन है। अब बोला क्या क्या है भाई, हमें तीन क्वेश्चन चूज करने हैं, एक पहले से चूज करना है, एक इनमें से वन चूज करना है, इनमें से वन चूज करना है और इसमें से भी वन चूज करना है। यही बोला है ना, है ना भाई? तो टोटल कितने होंगे? One plus one plus one, तीन क्वेश्चन हमें चूज करने हैं, है ना, तीन चूज करने हैं। ठीक है, अब समझो समझो ध्यान से समझना, बढ़िया क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन आता है एग्जाम में। बारह में से एक क्वेश्चन चूज करने के कितने तरीके? बारह तरीके हो गए। पहला चूज कर लो, दूसरा कर लो, तीसरा कर लो, चौथा कर लो, तो कितने तरीके बनेंगे? बारह तरीके। ये था, यहाँ तक तो सही है। हाँ सर एकदम सही बात है, बारह तरीके हो सकते हैं। ठीक है, तो पहले का बारह तरीके, दूसरे को चूज करने के अठारह तरीके और तीसरे को चूज करने के नौ तरीके। अब सोचना यहाँ पे ऐड होगा या मल्टीप्लाई होगा, फटाफट से कमेंट बताओ, ऐड होना चाहिए या मल्टीप्लाई? सोचो सोचो क्या करना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। क्या हमें एक ही क्वेश्चन का आंसर करना है? इन तीनों में से एक ही का आंसर करना है? नो सर, हमें तीनों क्वेश्चन जो है थ्री फ्रॉम तीन क्वेश्चन चाहिए, तीनों में से एक एक चाहिए। तो ये भी चाहिए एंड ये भी चाहिए एंड ये भी चाहिए, समझ रहे हो? तीनों में चाहिए मतलब ये भी चाहिए एंड ये भी चाहिए एंड ये भी चाहिए। तो आंसर क्या होगा बेटा? बारह इंटू अठारह इंटू नौ। तो इतने तरीके से मैं अपना क्वेश्चन सिलेक्ट कर सकता हूँ। ठीक है सर, इसका आंसर तो थोड़ा लंबा हो जाएगा, हम क्या करें? हाँ बच्चे कैलकुलेटर बाबा का यूज करेंगे। कैलकुलेटर बाबा सर के कहाँ गए? ये रहे कैलकुलेटर बाबा, प्रकट हो। यस सर, आओ। तो बारह इंटू अठारह इंटू नौ अपना आंसर आ गया, थोड़ा बड़ा बट हाँ इसमें आंसर बड़ा आएगा, बट कैलकुलेटर बाबा की हेल्प से हम जल्दी जल्दी निकाल लेंगे।
चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। In how many ways can five letter be posted in four letter box? समझ सर एग्जाम के अंदर में हमें क्या ऐसे लेटर बॉक्स बनाने पड़ेंगे दिमाग में? अभी समझने के लिए पेन पेपर पे बनाओ, जब अपना प्रैक्टिस हो जाएगी ना तो ये अपने दिमाग में बन जाएंगे, हाँ पांच लेटर बॉक्स हैं, दिमाग में ऐसे पांच फिगर बन जाएंगी। फिर बोला जाएगा कि हमें चार चार बॉक्सेस में डालने हैं, तो box one, box two, box three और बॉक्स फोर। थोड़ा शेप हमने अलग दे दी, बॉक्स है ना ये, ठीक है। लेटर कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच। तो ये बोल रहा है कितने तरीके से डाले जा सकते हैं। अब समझो, हमें ये नहीं बोला गया कहीं पे भी कि एक लेटर एक में जाएगा, एक लेटर एक में जाएगा, ऐसा तो बोला नहीं गया, नहीं बोला गया ना। तो अब थोड़ा सा सोचना पड़ेगा भाई, लेटर बॉक्सेस हैं, ऐसा तो नहीं होता कि एक बॉक्स में एक लेटर जाता है, भाई दस लेटर डाल दो एक बॉक्स में, हमें क्या फर्क पड़ता है। तो इसका मतलब यह है कि अगर मैं पहला लेटर डालूंगा इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं दूसरा भी इसमें डाल सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, मैं तीसरा भी इसमें डाल सकता हूँ, चौथा भी इसमें डाल सकता हूँ, पांचवा भी इसमें डाल सकता हूँ। लेटर ही तो हैं, एक लेटर बॉक्स में पांचों भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत थोड़ा ना है इसमें। तो देखो जब ऐसा सिनेरियो होता है ना तो सोचना थोड़ा अलग तरीके से पड़ता है, थोड़ा सोचना अलग तरीके से पड़ता है। कैसे सर? कह रहे समझो, जब हमें पता है कि ये कितना भी ले सकता है, इसकी क्षमता लाने की बहुत ज्यादा है। ये देखो कि एक एक काम किसके साथ हो सकता है, इसके साथ तो भाई चारों पांचों एक ही में आ सकते हैं, मतलब पांच बार पांच ही काम हो सकते हैं। पांच डाल लो इसमें, चार डाल लो, तीन डाल लो, दो डालो, एक डाल लो, तो इसका एक फिक्स आंसर नहीं है। कह रहे कि भाई मेरे को जो भी है फ्लेक्सिबल है, कह रहे जो फ्लेक्सिबल है उसको छोड़ दो, आप दूसरे को पकड़ के अपना सिनेरियो बनाओ। कैसे सर? कह रहे देखो ये लेटर तो एक ही जगह जाएगा ना, हाँ ये लेटर एक ही जगह जाएगा, सही बात है, चाहे वो पहले में जाए, एक तरीका ये है, दूसरा तरीका ये है, तीसरा तरीका ये है, चौथा तरीका ये है। सो लेटर वन को पोस्ट करने के कितने तरीके हैं? लेटर वन को पोस्ट करने के कितने तरीके हैं सर? फोर तरीके हैं। पहले में जा सकता है, दूसरे में जा सकता है, तीसरे में जा सकता है, चौथे में जा सकता है। लेटर टू को पोस्ट करने के सेम तरीके बताओ कितने हो जाएंगे जी? सर लेटर टू को पोस्ट करने के हमारे पास में हो जाएंगे सेम चार तरीके, सही बात है। और सेकंड लेटर भी सेम तरीके से पहले में जा सकता है या दूसरे में या तीसरे में या चौथे में, किसी भी एक में जा सकता है। तो कितने तरीके हो गए? चार हो गए। थर्ड लेटर को पोस्ट करने के कितने तरीके हैं भाई? सर सेम बात हो गई ना भाई, ये भी किसी एक में जा सकता है। फोर्थ को पोस्ट करने के, फिफ्थ को पोस्ट करने के चार तरीके। हमें सारे लेटर पोस्ट कराने हैं जी सर, पहला भी कराना है, दूसरा भी कराना है, तीसरा भी कराना है, चौथा भी कराना है। तो ऑल के लिए मतलब ये भी एंड ये भी एंड ये भी एंड ये भी एंड ये भी, तो चार को पांच बार मल्टीप्लाई करना है तो आंसर आ जाएगा हमारा।
ठीक है, which is four की पावर फाइव भी लिख सकता हूँ, या आप इसका मुझे प्रॉपर आंसर कमेंट में बताना। ओके, समझ मतलब थोड़ा सोचना पड़ेगा। अब मैंने आपको यहाँ पे क्या एक और रूल बता दिया कि फ्लेक्सिबल चीजें जो होती है ना उसको लेकर आंसर मत चलो, ये कोई नहीं बता रहा, ठीक है। फ्लेक्सिबल को कंसिडर करके अपना आंसर नहीं निकालना, जिसका फिक्स है ना कि यार ये ऐसा ही है। अब फ्लेक्सिबल कैसे सर? बॉक्स वन कह रहा है कि मैं एक भी ले सकता हूँ लेटर, दो भी, तीन भी, चार भी, तू डालने वाला बन। लेटर वन कह रहा है मैं तो एक ही में जाऊंगा, कह रहा है जो बोल रहा है ना मेरा फिक्स है, जो फिक्स है उसको लेके सिनेरियो बनाना है, फिक्स को लेके सिनेरियो बनाना है। ये अपने शॉर्ट नोट्स में डालो, ठीक है, एस एस एन में डालो, लेकर सिनेरियो बनाना है। ओके, यस सर। आगे अगला क्वेश्चन सिंपल था वो, कह रहा find the number of find the number of four letter words with or without meaning which can be formed out of the letter of the word rose when the repetition of the letter is not allowed and the repetition of the letter is allowed। अब हम बढ़िया क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन कर चुके हैं। अब हम ऐसे क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन कर चुके हैं जहां पे आपका एग्जामिनर देने वाला है। अब समझो ये क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगा with the help of formulas also, आगे बताऊंगा permutation कॉम्बिनेशन से। बट बच्चे फॉर्मूलाज के साथ ना एक दिक्कत है, फॉर्मूलाज ना सिर्फ वहां लगते हैं जहां पे वो फॉर्मूला डायरेक्ट डेफिनेशन को फॉलो कर रहा होगा। अगर वो डेफिनेशन को फॉलो नहीं कर रहा होगा ना क्वेश्चन, जिसमें हाई चांसेस है कि वो वैसा क्वेश्चन आएगा ही नहीं कि वो डेफिनेशन पे डायरेक्ट दे दे, आ भी सकता है। मैं बोल रहा हूँ चार क्वेश्चन अगर आपका एग्जामिनर देने वाला तो चार में से दो क्वेश्चन हो सकते हैं कि वो डायरेक्ट फॉर्मूला भेज दे दे, और दो क्वेश्चन जो है ना वो आपको ऐसे देगा, आपको सिनेरियो बना के देगा। और जब भी सिनेरियो वाले क्वेश्चन आएंगे जो डायरेक्ट फॉर्मूला पे नहीं होंगे, उसमें दो तीन फॉर्मूला का मिक्सचर होगा, उससे आप करोगे ना फॉर्मूला से तो आपकी हालत खराब हो जाएगी। तो बेटर है बेटर है कि आप क्वेश्चंस को सिनेरियो से अभी सीख लो। अभी हम इसलिए सिनेरियो से सीख रहे हैं, बाद में हम अपना फॉर्मूला से भी सीखने वाले हैं, ठीक है। तो जैसे ये क्वेश्चन है, इसको अपन समझते हैं। यार find the number of four letter words with or without meaning which can be formed out of the letter word rose. मतलब अपने को रोज जो वर्ड है ना आर ओ एस ई, उसको जंबल आउट कर भी सकता हूं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। ऐसे लिख दो, मुझे ऐसे लिख दो, मुझे ऐसे लिख दो, क्या ना कुछ भी लिख दो, मतलब हो या ना हो, जितने भी तरीके हो सकते हैं लिख दो। तो अपने पास में मतलब क्या है भाई, चार लेटर हैं, आर है, ओ है, एस है, ई है। अपने पास में चार जगह है, इन चार जगह पे डालना है, ठीक है। तो अब कैसे डाल सकते हैं? पहला तरीका है रिपीटिशन ऑफ लेटर नहीं अलाउड। अब इसका मतलब क्या है कि अगर आर यहां पर आ गया तो आर इन तीनों पे नहीं आ सकता। मान लो एस यहां पर आ गया तो एस बाकी किसी जगह पे नहीं जा सकता। तो इसका मतलब होता है जैसे मैंने इसमें अरेंज किया, रिपीटिशन अलाउड का मतलब क्या है कि मैं आर को यहां डाल सकता हूं, दोबारा भी डाल सकता हूं, ये भी डाल सकता हूं, तो ये भी आ गया। मतलब रिपीटिशन अलाउड में ये वाले केस भी आएंगे और एक्स्ट्रा में ऐसे भी आएंगे जहां पे मैं रिपीट कर रहा हूं। मैं ऐसा भी कर सकता हूं, लेटर रिपीट कर दिया, मैं ऐसा भी कर सकता हूं, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, मेरी मर्जी, ठीक है। तो उसमें क्या रिपीटिशन है। अभी भी हम पहला देख रहे हैं जब रिपीटिशन नहीं है तो उसमें क्या होगा समझो। उसमें तो बहुत सिंपल तरीका है, किसी भी तरीके से चलोगे आंसर आएगा। ये भी कर सकते हैं कि इसको एक ही तरीके से भरना है और ये कह रहा है मैं भी एक तरीके से जाऊंगा, तो किसी भी तरीके से। इसका भी फिक्स्ड है कि भाई मुझे एक ही जगह पे जाना है, इसका भी फिक्स्ड है कि मैं एक ही को लेने वाला हूँ, है ना, मैं एक ही को लेने वाला हूँ। दोनों का फिक्स्ड है, किसी को भी लेके चलोगे आंसर सेम आएगा। तो हम पहले को लेके चलते हैं कि इसको डालने की कोशिश करते हैं। आर को भरने के कितने तरीके हैं जी? सर चारों में से किसी एक जगह पे आ सकता है। सबसे पहला आर को पिक करके चूज किया ना, तो मान लो इसको वो भरना चाहते हैं सबसे पहले, तो चार तरीके हैं। मान लो आर यहाँ पर आ गया, तो ये जगह पे तो आर ने ले ली। अब बाकी जगह पर हमें बाकी तीनों को डालना है। आर के पास एक ही सिनेरियो है, <coughs> आर के पास चार ही सिनेरियो कि आर बोल रहा है कि मैं आ गया हूं यहां पर, अब बाकी तीनों को आप देख लो जिसको जहां जाना है, मैं दोबारा नहीं आऊंगा। यहां पे रिपीटेशन not allowed का मतलब है कि मैं दोबारा तीनों में से किसी जगह पर नहीं आऊंगा, मुझे फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब ओ कह रहा है चल सेकंड बारी में मैं जाता हूं, ठीक है। तो ओ के पास में तीन ऑप्शन थे, तीन में से किसी एक जगह पे चला गया, तो इसको ओ को भरने के कितने तरीके हो गए? तीन हो गए, ठीक है, यस सर। सेम ओ मान लो यहां चला गया, तो एस बचा, एस को भरने के कितने तरीके? एक जगह ये है, दो ये है, तो दो तरीके। ई के पास में एक तरीका, तो आंसर क्या आ गया बेटा अपना four into three into two into one, that is equal to twenty four. तो रिपीटिशन not allowed के अंदर में ट्वेंटी फोर है। अब अगर रिपीटेशन अलाउड होगी तो उस केस में क्या होता है, ध्यान से समझना, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, ठीक है। रिपीटेशन अलाउड होगी तो क्या होगा समझो। हमने लिखा आर ओ एस ई। अब इस केस के अंदर में आर के पास ऑप्शन है कि वो एक जगह जाए, दो जगह जाए, तीन जगह जाए, चार जगह जाए, तो मतलब आर पे फ्लेक्सिबिलिटी है मल्टीपल काम करने की, समझो। इसके पास फिक्स है, ये फिक्स है। क्यों सर? कह रहे एक जगह तो एक ही आएगा ना, आर अगर यहाँ आ जाएगा तो ऐसा थोड़ा ना आर के ऊपर ही और लिख दोगे, ऐसा नहीं है ना, ये लिख दोगे, अबे इसके ऊपर ही एस लिख देंगे, अबे नहीं यार लेटर थोड़ा ना बन जाएगा, ये तो खिचड़ी बन जाएगी, है ना। हाँ, आर फ्लेक्सिबल कैसे है सर? कह रहा है आर यहाँ भी आ सकता है, यहाँ भी आ सकता है, यहाँ भी आ सकता है, तो आर एक जगह आए, आर कह रहा है नहीं मैं सिर्फ दो ही जगह आना चाहूंगा, बाकी जगह आप एस और ई को डाल दो, तो कुछ भी हो सकता है, तीन जगह भी आ सकता है, दो जगह भी, दो एक जगह भी। तो फ्लेक्सिबल का मतलब क्या है कि वो अपने आप में ना डिसाइड करेगा कि मैं एक भी हो सकता हूँ, दो भी, तीन भी, चार भी। यहाँ क्या है, आर को एक ही बार आना है, कोई सी को भी चूज कर लो तो फिक्स है उसका। ओ को एक ही बार आना है, कोई सी भी जगह चूज कर लो। यहाँ पे ये फ्लेक्सिबल जनरेटर, ठीक है, और ये हमारा फिक्स है। अब समझो इसको कैसे करेंगे। मैंने क्या बोला था, भरने को सोचो, भरने को कितने तरीके से भर सकता हूं मैं।
अब पहली जगह पे हमने बोला ना फिक्स को लेके चलोगे तो इजीली आंसर आएगा। तो आर को मैं कितनी, इसको कितनी जगह से भर सकता हूँ सर? इससे भर सकते हो, इससे भर सकते हो, इससे भर सकते हो, इससे भर सकते हो, कुछ भी डाल सकता हूँ। हाँ सर, तो चार तरीके से भर सकता हूँ, है ना। अब सेकंड वाले पे आते हैं हम, इसको कितने तरीके से भर सकते हो सर? मैं रिपीट भी कर सकता हूँ। अब ऐसा थोड़ा ना है कि अगर मान लो यहाँ पे आर आ गया तो आर यहाँ नहीं आ सकता, आ सकता है। तो मतलब आर ओ एस ई में से कुछ भी जा सकता है। तो सेकंड वाले को कितने तरीके से भर सकते हैं सर? वापस से चार तरीके से भर सकते हो, है ना। क्योंकि ऐसा तो हो सकता है ना भाई आर यहाँ गया, ये नहीं बोल रहा कि आर यहाँ भी आ जाए वापस से, हमें फर्क नहीं पड़ता। तो मतलब आर यहाँ आ जाए, ओ यहाँ आ जाए, एस यहाँ आ जाए, ई आ जाए, वो वापस से आ सकता। तो मतलब इसको भरने के चार तरीके थे। अब इसमें क्या था, कह रहे कि आर यहाँ आ गया तो दूसरे में दूसरा ही जाएगा, तो ये दोबारा नहीं जा सकता, है ना। तो इसमें क्या था, अगर इसने चार ले लिए तो अब इसके पास, इस वाले के पास में तीन ही ऑप्शन बचते, क्योंकि आर अगर यहाँ आ जाता तो ओ एस ई में से ही एक आता। अगर मान लो ओ यहाँ चला जाता तो एस यहाँ आ सकता था या ई आ सकता। तो इसको भरने के दो तरीके ही होते और आखिरी वाले को एक। तो यहाँ से भी answer four three two one में आता, इधर से निकाला तब भी फोर थ्री टू वन आया, ऊपर वाले से निकाला तब भी four into three into two one two one आया। यहाँ पे इसलिए बोल रहा हूँ इसमें आंसर आपका सेम आता क्योंकि दोनों फिक्स है। यहाँ पे ये फ्लेक्सिबल है, फिक्स है, तो हर एक को भरने के चार चार तरीके दिख रहे हैं हमें, है ना। पहले को भरने के चार तरीके, दूसरे को चार तरीके, तीसरे को चार तरीके, चौथे को चार तरीके। तो आंसर क्या हो गया अपना, four into four into four into four, that is this. Solve करके आंसर बताओ। यहाँ क्या बोला एक बार रिपीट करता हूँ ताकि आपको और क्लैरिटी मिले, समझो। मैंने बोला कि अगर मैं आप इसको ऐसे सोचोगे कि सर यहाँ पे हमें भरना था, है ना, हम हम यहाँ पे देखना चाहते हैं कि इसको कितने तरीके से भर सकता हूँ। <clears throat> तो सर हमारे पास चार लेटर है, किसी भी एक तरीके, किसी भी एक को पिक कर लो, चार में से एक को भर सकते हैं। बट कंडीशन क्या है, मान लो यहाँ पे आर आ गया तो अब आर यहाँ नहीं आ सकता, बाकी तीनों में से कोई एक आ सकता है, है ना। तो इसको भरने के तीनों में से एक कोई एक तरीका, तीन ही रह जाएगा। अब मान लो ई चला गया यहाँ पे, तो ओ और एस में से ही अगला भर सकते हैं, तो दो। मान लो एस चला गया तो एक ही बचा ओ, वो इतने तरीके से आ सकता है। तो इसलिए किसी भी तरीके से जाओगे ना, फिक्स होंगे दोनों, चाहे ये भी फिक्स है ये भी फिक्स है, आंसर सेम आएगा। ये फ्लेक्सिबल है फिक्स है, तो हमेशा याद रखो फिक्स को लेते हुए चलना है। ये अगर गलती नहीं करोगे उत्तर सही आएगा, ठीक है। यस, चलो अब हमने सीख लिया है किस प्रकार से हम जो है प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग का यूज करते हैं। क्या आप पिरो बन गया, कमेंट में बताना। हाँ सर, हम पिरो ऑफ क्या प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग बन गए हैं, ठीक है, लिख दो यस सर, हाँ हम पिरो ऑफ पी ओ सी हैं। चलिए क्लियर, वेरी गुड। अब हम फॉर्मूलाज की तरफ बढ़ रहे हैं। फॉर्मूलाज को समझने के लिए हमें एक कंसेप्ट समझना होगा जिसको बोलते हैं हम फैक्टोरियल। क्या बोलते हैं बच्चे? फैक्टोरियल, दी फैक्टोरियल, है ना। वर्ड क्या लिखा हुआ है? दी फैक्टोरियल। भाई जबरदस्त चीज है, इसीलिए लिखा हुआ है। क्या बोलता है कह रहा है कि अगर फैक्टोरियल को जब भी लिखते हैं ना तो ये साइन लगाया जाता है या फिर ये साइन लगाया जाता है, ठीक है। सो अगर मुझे लिखना है let suppose eight factorial, या फिर ऐसे लिख सकता हूँ मैं, ठीक है, एट फैक्टोरियल मतलब एट एक्सक्लेमेशन लगा दो, या ऐसे एंगल होता है ना, एंगल, एंगल के अंदर में डाल दो, दोनों ही एट फैक्टोरियल है। मतलब क्या है एट फैक्टोरियल का मतलब ये है कि आठ से जितने छोटे नंबर है सबका मल्टीप्लाई करा दो। तो आठ से छोटे नंबर कौन से है, आठ है, आठ और आठ से छोटे नंबर, आठ नहीं, इसका मतलब है कि आठ और आठ से छोटे जितने भी नंबर है ना अपने, उन सबका मल्टीप्लाई करा दो, यही सारे नंबर है वन तक, उससे छोटे नहीं, नेगेटिव नंबर नहीं लेने, अपने नेचुरल नंबर पकड़ने हैं, इन सबका मल्टीप्लाई ऐसे लिख लो। या फिर इसको ऐसा भी बोल सकता हूँ मैं, एट फैक्टोरियल का मतलब ये है कि एक से गिनती गाना शुरू करो और रुक जाना जो नंबर दिया हुआ है वहां तक आके उन सबका मल्टीप्लिकेशन है। कुछ भी तरीके से याद कर लो, इस नंबर तक रुकना है जहां जिसका मल्टीप्लाई कर रहा, जिसका फैक्टोरियल निकालना है, ये उत्तर हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। तो सेम तरीके से फाइव फैक्टोरियल अगर मुझे निकालना है तो क्या करूंगा मैं, पाँच से जितने भी छोटे नंबर हैं, पाँच और पाँच से जितने भी छोटे नंबर हैं उन सबका मल्टीप्लिकेशन हो गया, ऐसे भी लिख सकता हूँ, या ये हम लिख सकते हैं कि एक से चलेंगे गिनती गाते हुए और इस नंबर तक रुक जाएंगे, ये हो जाएगा। दोनों आंसर एक ही है ना भाई, इसको उल्टा लिखा है इसको सीधा लिखा है, बट ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ज़्यादा फेमस या फिर बोलूँ आगे जो भी हम यूज़ करने वाले हैं वो ये मेथड है, ठीक है। तो बेटर है इसको इस तरीके से याद करना। सिंपल बोलता है फैक्टोरियल, कह रहा फालतू बातें नहीं, सीधी बात नो बकवास, स्प्राइट क्लियर है, हाँ सर, ठीक है। एक चीज़ याद रखना, जीरो फैक्टोरियल का आंसर ना आपका वन आता है, ठीक है सर, जीरो से छोटा तो कोई नंबर ही नहीं है, तो जीरो तो यहाँ पे लिया ही नहीं है। हाँ ये एक सिनेरियो होता है, इसको याद रखना, इसको आगे समझाऊंगा कि क्यों हमारा जीरो फैक्टोरियल वन लेना होता है या जीरो फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है, आगे समझाऊंगा, ठीक है, क्यों इसकी वैल्यू वन आई और क्यों लेनी पड़ी उनको, बहुत जरूरी था। वन फैक्टोरियल का मतलब क्या होगा सर, कह रहा है कि वन से छोटा कोई नंबर ही नहीं है तो वन ही है, तो इसका वन फैक्टोरियल भी वन होता है, जीरो फैक्टोरियल भी वन होता है, ठीक है। टू फैक्टोरियल क्या होगा सर, टू इंटू वन हो जाएगा। थ्री फैक्टोरियल क्या होगा जी, three into two into one हो जाएगा। तीन से गिनती करना है, एक तक चलना उल्टा, ठीक है, है ना। चार से उल्टी गिनती शुरू करो सर, चार है, तीन है, दो है, एक है, एक पे आके रुक जाएंगे, तो इन सब का मल्टीप्लिकेशन सिंपल सी चीज़ है। इसकी वैल्यू छः आई, इसकी वैल्यू चौबीस आ गई, इसकी वैल्यू दो आ गई। ऐसे हमें एक वन टू कोशिश करो टेन तक का फैक्टोरियल याद करने की कोशिश करो, रट्टा नहीं मारना, बट एक से लेकर आठ तक का तो याद हो जाएगा आपको अपने आप ही, ओके। तो फटाफट से मुझे इन दोनों का आंसर बताओ कितना आएगा, एट फैक्टोरियल और फाइव फैक्टोरियल। फटाफट से कमेंट करके मुझे इसका पूरा वैल्यू बताओ। फाइव फैक्टोरियल is one twenty, आप एट फैक्टोरियल का बताओ, इन सब का मल्टीप्लीकेशन करोगे तो क्या आएगा, वन ट्वेंटी आएगा। सेम तरीके से एट फैक्टोरियल कितना आएगा, एट से लेकर वन तक का मल्टीप्लाई करके मुझे उत्तर कमेंट में बताओ। अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, ठीक है। जिससे ये क्वेश्चन है, कह रहा है कि टेन फैक्टोरियल को अगर मैं फोर फैक्टोरियल से डिवाइड कराता हूँ तो क्या उत्तर आता है। तो देखो बच्चे, टेन फैक्टोरियल का मतलब क्या है कि टेन से उल्टी गिनती शुरू करनी है वन तक, यस। और फोर फैक्टोरियल का मतलब क्या है कि फोर से उल्टी गिनती शुरू करनी है वन तक। अब क्या दिख रहा है हमें, देखो ये सारा पार्ट ये सारा पार्ट कॉमन है, तो उत्तर क्या बचा, दस नौ आठ सात छः इंटू पाँच। तो मैं ये बोल सकता हूँ कि अगर मुझे जैसे यहाँ पे nine factorial by five factorial निकालना है तो मैं इससे एक पहले रुक जाऊंगा उल्टी गिनती में, तो मेरा उत्तर आ जाएगा। चेक करके देखो यही आ रहा है, बताओ हमें यही हुआ ना। देखो ten factorial by four factorial में क्या किया मैंने कि टेन फैक्टोरियल से चलना शुरू किया, बट इससे पहले ही रुक गया, चार फैक्टोरियल से पहले रुक गया पांच पे, चार से पहले रुक गया पांच पे। हाँ सर आंसर आ रहा है, क्लियर है। तो इस प्रकार से अपने को निकालना होता है, ठीक है, यस। अब इसका एक प्रॉपर्टी है, ध्यान से समझना। अगर मैं बोलूं मुझे टेन फैक्टोरियल को नौ फैक्टोरियल की फॉर्म में लिखना है, तो मैं क्या इसको ऐसा नहीं लिख सकता सर? कैसे? देखो टेन फैक्टोरियल का मतलब क्या है, ten into nine into eight into seven into six into five into four into three into two into one, ये टेन फैक्टोरियल है। अगर मैं नाइन फैक्टोरियल की बात करता हूँ बच्चे, तो ये वाली चीज़ क्या दिख रही है हमें, ध्यान से देखो, नौ से उल्टी गिनती है, तो इन सब का मल्टीप्लिकेशन क्या कहलाता है, नौ फैक्टोरियल कहलाता है, और दस आगे में पड़ा हुआ है, तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना। तो इसका मतलब क्या है कि अगर मैं कोई भी नंबर मान लो एन फैक्टोरियल लेता हूँ या फिर एन प्लस वन फैक्टोरियल लेता हूँ, तो अगर मैं इस एन प्लस वन को बाहर निकाल दूं, इस एन प्लस वन को बाहर निकाल दूं, तो इससे एक कम का फैक्टोरियल से मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो इससे एक कम का मतलब क्या है बेटा, हमारा इसमें से एक माइनस हो जाएगा, तो वन से वन चला जाएगा, तो n plus one into n factorial आ जाएगा। एक फैक्टोरियल को अंदर लेते हैं, ठीक है, तो ये आ जाएगा। ओके, सो सिमिलरली मैं अगर बोलूँगा मुझे ट्वेल्व फैक्टोरियल लिखना है in the form of ten factorial, अब मुझे यहाँ पे क्या होगा, मैंने बारह, मैंने क्या किया इसको यहाँ पे क्या आना चाहिए, देखो बारह फैक्टोरियल को अगर मैं ग्यारह फैक्टोरियल की फॉर्म में लिखूंगा तो इसका मतलब क्या है कि मैंने बारह को बाहर निकाल दिया है, तो मतलब बारह इंटू ग्यारह हो जाएगा, सेम लॉजिक लगा के, ठीक है। अब ग्यारह फैक्टोरियल को बच्चे सेम तरीके से क्या मैं लिख नहीं सकता, ग्यारह को बाहर निकाल दूंगा तो ग्यारह से कम क्या होता है, दस का फैक्टोरियल, ग्यारह इंटू दस का फैक्टोरियल। तो मैं ग्यारह फैक्टोरियल को अगर यहाँ रिप्लेस करा दूँ तो ये हो जाएगा बारह इंटू ग्यारह इंटू दस फैक्टोरियल।
तो इसका मतलब क्या है बच्चे, हमने क्या सीखा, हमने सीखा मैं जितने नंबर चाहूँ उतना निकाल सकता हूँ। सेम ऐसे अगर मैं टेन फैक्टोरियल को अगर सेवन फैक्टोरियल की फॉर्म में लिखना चाहता तो मैं लिख नहीं सकता क्या? हाँ लिख सकते हो सर, हमें करना कुछ नहीं है, सेवन से पहले की जितने भी गिनती है ना टेन तक की वो लिख दो उल्टी, टेन है, नाइन है, एट है, सेवन के आने से पहले रुक जाना, सेवन के आने से पहले रुक जाना, काम हो जाएगा, ठीक है। सेम देखो, अगर मुझे इलेवन फैक्टोरियल को लिखना होता अगर फाइव फैक्टोरियल की फॉर्म में, तो यहाँ पे क्या क्या मल्टीप्लाई होता, इलेवन से लेकर सिक्स तक, फाइव फैक्टोरियल से पहले रुक जाना है, ठीक है, क्लियर है। अब क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है, वहां मैंने आपको लॉजिक समझा दिया है, अब मैं आपको यहाँ पे इस तरफ में क्वेश्चन करा देता हूँ। ओके <coughs> चलो क्वेश्चन देखो, कह रहा है कि अगर n plus two factorial हमारा बारह इंटू एन फैक्टोरियल है तो n की वैल्यू क्या है। तो समझो, अब मैं n plus two factorial को सेम लॉजिक लगा के ये बोल सकता हूं कि मैं n plus two बाहर ले आया हूं, तो n plus two बाहर ले आया हूं तो अंदर क्या बचेगा भाई, n plus one का फैक्टोरियल बचेगा, यस। और <coughs> अब यहां पे बच्चे यहां पे बच्चे अगर ध्यान से देखोगे तो यहां पे अगर आप ध्यान से देखोगे मैं n plus one भी इसमें से बाहर ले आऊं तो क्या बचेगा, तो एक कम होने पर तो n factorial बचेगा, हमने यहाँ पे भी करा भी है, देखो ये बचेगा, यस। अब लेफ्ट हैंड साइड को मैं ये भी लिख सकता हूँ, तो मतलब लेफ्ट हैंड साइड मेरी ये हो गई है, राइट हैंड साइड हमारी बारह इंटू एन फैक्टोरियल थी। जब भी सेम फैक्टोरियल्स हो ना वो कट सकते हैं, जैसे अपने नंबर कटते हैं, तो मतलब क्या हुआ n plus two into n plus one हमारा बारह हो गया। अब या तो अपन इसको मैथ से सॉल्व कर लेंगे या इसको अपन ऐसा कर सकते हैं कि राइट हैंड सीरीज को, जैसे ये ये क्या है कॉन्जिक्यूटिव नंबर है, n plus two n plus one क्या है कॉन्जिक्यूटिव। कॉन्जिक्यूटिव क्या होता है कि अगर मैं बड़े वाले नंबर में से एक माइनस करूं तो छोटा नंबर आ जाएगा। देखो आ रहा है, बड़े वाला नंबर क्या है यहाँ पे एन प्लस टू है, इसमें से अगर मैं एक माइनस करूं तो छोटा नंबर आ जाए, ये बोलते हैं हमारा कॉन्जिक्यूटिव नंबर, ठीक है। सो बारह को भी ऐसे लिखना है कि दो कॉन्जिक्यूटिव, एक एक नंबर दूसरे से जस्ट एक बड़ा होना चाहिए, तो मैं बारह को चार इंटू तीन लिख सकता हूँ, यस सर लिख सकते हो। अब याद रखना बड़ा बड़े से इक्वेट करना है, ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, और छोटा छोटे से इक्वेट करोगे। जब भी ऐसा इक्वेट करोगे तो दोनों में आंसर सेम आना चाहिए। देखो क्या हो रहा है, एन क्या आ गया चार माइनस दो, दो आ गया, यहाँ पे क्या हो गया एन क्या हो गया तीन माइनस एक क्या हो गया भाई दो आ गया, हाँ सर आ रहा है। तो ऐसे किस्म को इस तरीके से सॉल्व करना होगा, ठीक है। क्लियर है बच्चा वाड़ी? Yes sir, very good. अगर क्लियर है तो आगे बढ़ते हैं।
इसको सॉल्व करो, लगाओ दिमाग। One by six factorial plus one by five factorial is equal to x by seven factorial. X का उत्तर क्या आना चाहिए बताइए जी, हमको जल्दी से बताओ ना बच्चा पाड़ी। तो कैसे सॉल्व करोगे भाई, बहुत सिंपल है। क्या करने का, कह रहा है जो अपना सिक्स फैक्टोरियल है बच्चे, इसको हम लिख सकते हैं in form of five factorial. Yes sir, इसको हम सिक्स इंटू फाइव फैक्टोरियल लिख सकते हैं। सेवन फैक्टोरियल को सेम तरीके से अगर मैं फाइव फैक्टोरियल की फॉर्म में रिप्रेजेंट करना चाहूंगा तो क्या करूंगा, सेवन से फाइव के बीच में जो नंबर है वो सारे लिख दो। तो सेवन और सिक्स ही दो ही नंबर है, तो ये हमारा हो गया सेवन फैक्टोरियल, ठीक है ना भाई, ऐसे लिख सकते हैं। अब बेटे इसको अगर एक बार रिप्लेस करो तो देखो क्या बनता है। ये हो गया अपना सिक्स इंटू फाइव फैक्टोरियल, यहाँ पर हो गया अपना seven into six into five factorial. तो बेसिकली फाइव फैक्टोरियल हर एक में कॉमन आ रहा है, तो मैं कह रहा हूं कि इधर भी कॉमन लागे उधर भी कॉमन लागे, कट कर देते हैं। चलो कर दे कट। तो one fact one by five factorial common आ गया, यहाँ बचा वन बाय सिक्स, इधर में है ना फाइव फैक्टोरियल कॉमन आया तो वन बाय सिक्स बचा, और यहाँ पे वन ही बचा। यहाँ पे x bye में seven into six into five factorial है। अच्छा, जैसे अपने नंबर्स कट करते हैं ना, वैसे फैक्टोरियल्स अगर सेम टू सेम है वो कट हो सकते हैं। एल सी एम ले लिया तो यहाँ बच गया seven by six is equal to x by seven into six, है ना, one plus six by six, तो सेवन सेवन से नहीं कटेगा बेटा, सिक्स से कटेगा, सिक्स से सिक्स कट गया, एक्स की वैल्यू आ गई seven into seven forty nine. तो कैलकुलेशन है और कुछ नहीं, बहुत इजी क्वेश्चन है, कर लोगे बच्चा पार्टी, हमको पता है। वेरी गुड, अगर पता है तो आगे बढ़ते हैं और समझते हैं क्या जी। अब मेन बात, अभी तक हमने mathematical mathematical principle of counting समझ लिया, हमने फैक्टोरियल्स क्या होता है वो समझ लिया। अब आते हैं फॉर्मूलाज कैसे बनेंगे। फैक्टोरियल्स का यूज करके हम दो फॉर्मूलाज बनाने वाले हैं, एक बनाएंगे अरेंजमेंट के लिए और दूसरा बनाएंगे चूज करने के लिए या सिलेक्ट करने के लिए। रूल्स वही यूज होंगे जो हमने पढ़े हैं, that is principle of counting के ही रूल को यूज करके हम आगे बात करने वाले हैं। तो कैसे होगा देखिए, कह रहे देखो जब भी हम वर्ड यूज करेंगे ना permutation, किसका वर्ड भी permutation, उसका मतलब हमेशा आएगा जी अरेंजमेंट। क्या मतलब आएगा जी? अरेंजमेंट, याद रखना। और जब भी वर्ड हम यूज करेंगे ना कॉम्बिनेशन, उसका मतलब आएगा भाई चूजिंग और सिलेक्शन। ये बस याद रखना। कैसे होता है देखो, एग्जाम्पल से समझाता हूं, एक ही एग्जाम्पल में काम हो जाएगा। आपके <clears throat> आपके कोच ने, आप क्लास में बैठते हो अपने, यस सर, आपके क्लास में से let suppose बोलता हूं चालीस बच्चे हैं और आपका जो फुटबॉल का कोच है उस फुटबॉल कोच को आपकी क्लास में से बच्चे let suppose एक टीम बनानी है, तो टीम बनाने के लिए चाहिए उसको ग्यारह बच्चे, उसको चाहिए ग्यारह बच्चे। तो ये चालीस में से ग्यारह को सिलेक्ट करेगा, यस, ये चालीस में से ग्यारह को सिलेक्ट करेगा। ये सिलेक्शन कितने तरीके से हो सकता है ये हमें बताएगा कॉम्बिनेशन, ठीक है। सो, ये हमें क्या बताएगा, कॉम्बिनेशन। इसको बोलते हैं चूजिंग सिलेक्टिंग। मतलब इसका एक फॉर्मूला आएगा, वो डायरेक्ट आप लगाओगे ना कि यार forty C eleven, C for combination, वो अपने को दे देगा क्या जी, हमारा आंसर सीधा कि इतने टाइप से सिलेक्शन हो सकता था। ओके, अब इन ग्यारह लोगों को हमें अरेंज करना है, हमें अरेंज करना है कि भाई ये यहाँ पे है, ये हमारा एक एक गोलकीपर बनने वाला है, यहाँ दो डिफेंडर होने वाले हैं, यहाँ तीन मिड प्लेयर मिड प्लेयर खेलने वाले हैं। कितने होंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, फिर यहाँ पर अपने एक दो और होंगे, छः सात, है ना, आठ और नौ और दस और ग्यारह, ठीक है। हमारी टीम ऐसे खेलेगी। ओके, तो ये ग्यारह लोगों का हमने प्लेसमेंट कर दिया। यस, तो ये प्लेसमेंट का मतलब क्या है कि हमने अरेंजमेंट किया है लोगों का, हमने ग्यारह लोगों का अरेंजमेंट किया है, तो ये अरेंजमेंट हमारा कहलाता है permutation. ओके, बात समझ में आई? तो जब भी वर्ड हम बात करेंगे अरेंज करने की तो हमारा हो जाएगा क्या जी, permutation. permutation का फॉर्मूला लगाना है वहां सीधा सीधा, और कुछ नहीं करना। और जब हम बात करेंगे क्या नाम है सिर्फ सिलेक्ट करने की, तो मतलब इतने पार्ट को हम बोल रहे हैं क्या जी, अपना सिलेक्शन, जिसको हम कॉम्बिनेशन की हेल्प से सॉल्व करेंगे। और इतने पार्ट के अंदर में भी हम बोले अरेंजमेंट है, और चालीस में से ग्यारह का भी अरेंजमेंट बोल सकता हूं। ध्यान सुनना, ग्यारह में से ग्यारह का अरेंजमेंट हमें आंसर दे सकता है सिर्फ इतने पार्ट का। अगर मुझे चालीस में से ग्यारह का अरेंजमेंट बताना तो मतलब कि सिलेक्शन प्लस अरेंजमेंट हो रहा है, तो वो हमारा permutation से होता है। ओके, आगे इस बात को डिटेल में समझाऊंगा और अच्छे से समझ में आएगी। पहले हम permutation समझते हैं, ठीक है। अरेंजमेंट, because ये बहुत अपने आप में जब अरेंजमेंट समझ जाएंगे तो उसमें से सिलेक्शन अपने आप एडजस्ट हो जाएगा, फिर उसके बाद कॉम्बिनेशन को समझेंगे, ठीक है। एक्चुअली में इस फॉर्मूला का यूज करके ये फॉर्मूला बनता है, तो हम पहले permutation समझने वाले हैं, अरेंजमेंट सीखेंगे अपने आप, उसके अंदर फिट कहाँ हो रहा है वो अपने आप सीखते जाओगे, ठीक है भाई। बट मैं ये बता देता हूँ, ये फॉर्मूला जो यूज करना है उसको आप डायरेक्टली प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग से भी सॉल्व कर सकते हो, हर क्वेश्चन को कर सकते हो। तो मैं अब आपको फॉर्मूलाज बेस से कराऊंगा, आप कोशिश करेंगे सेम क्वेश्चन को by using principle of counting. आपको सिनेरियो क्रिएट करना सीखना है, सिनेरियो एक बार क्रिएट करना सीख लिया उसके बाद तो कुछ है ही नहीं क्वेश्चन में। ओके, चलो permutation हमने क्या बोला क्या है, permutation determines the number of possible arrangements in a set when the order of arrangement matters. यहाँ पे हमारी ऑर्डर मैटर करता है या अरेंजमेंट मैटर करती है, कॉम्बिनेशन में ऑर्डर मैटर नहीं करता कि हमने लोगों को ग्यारह को सिलेक्ट किया, यहाँ पे हमने क्या किया था भाई, चालीस में से ग्यारह लोगों को सिलेक्ट किया, तो सिलेक्शन पहले मैं डिफेंड फुटबॉलर के अंदर जो फ्रंट में खेल रहा है उसको करूं या डिफेंड में खेल रहा है उसको करूं या गोलकीपर में खेल रहा हूं, फर्क थोड़ा पड़ता है। एट the end ग्यारह लोगों को जब अरेंज करेंगे तब फर्क पड़ता है। तो यहाँ पे ऑर्डर मैटर करता है, यहाँ पे ऑर्डर मैटर करता है कि किस ऑर्डर में आप जो है उसको अरेंज कर रहे हो। यहाँ पे ऑर्डर मैटर नहीं कर रहा भाई, पहले किसी को सिलेक्ट कर लो, एट the end selection से मतलब है, है ना। Order does not matter. Yes, हमें सिलेक्शन से मतलब है। यस, आप लोगों ने क्रिकेट खेला होगा, अगर ये गली क्रिकेट खेला होगा, बताना मुझे फटाफट कमेंट में, गली क्रिकेट खेला होगा तो क्या होता था जब हम खेलते थे गली के अंदर में, तो हम टीम पुगते थे। यस, अगर मान लो दस ग्यारह लोग ग्यारह लोग हैं तो पाँच पाँच की टीम बनानी है। एक बंदे को डर लगा रहता था, हाय मेरा नाम आएगा नहीं आएगा। उसको फर्क नहीं पड़ता कि मेरा नाम पहले आया या बाद में आया, सिलेक्शन हो रहा है नहीं हो रहा, ये हमें फर्क पड़ता था। तो हम उस टाइम में कॉम्बिनेशन कर रहे थे। फिर उसके बाद में हमारे को डर लगता था कि यार हमारी बैटिंग पहले आएगी नहीं आएगी, तो हमें पहले बैटिंग करनी है अगर बैटिंग आ रही है, या हमें बॉलिंग मिलेगी नहीं मिलेगी, तो वहां पे अरेंजमेंट फर्क पड़ता था। यहाँ पर समझ रहे हो, मतलब कि जब खेल रहे हो तब अरेंजमेंट का मैटर करता है, बट जब टीम बन रही होती है तो सिलेक्शन पे फर्क पड़ता है। तो सिलेक्शन मतलब हमारा कॉम्बिनेशन, वर्ड को ध्यान में रख लो इसको, और permutation मतलब अरेंजमेंट। ओके, देखो अब एक और क्वेश्चन दिया, कह रहा है how can three different boxes, one yellow one green and one red can be arranged on a table. अब इसको एक बार पहले प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग से करते हैं, फिर मैं आपको इसका फॉर्मूला सिखाऊंगा, ठीक है। यस, आपके पास में तीन बॉल्स हैं, आपके पास में तीन बॉल्स हैं। Let suppose how can three different box, one yellow one green and one red can be arranged on a table. मैं बोलता हूं कि टेबल पे इस बार तीन नहीं दो ही करते हैं। Can be arranged on a table, how can two different, question थोड़ा चेंज करता हूं जान करके ताकि और अच्छा लगेगा। Two different box from one yellow, from one yellow one green and one red can be arranged on a table. तो मतलब हमें क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन चेंज किया, बढ़िया हो जाएगा। एक येलो बॉक्स है, एक ग्रीन बॉक्स है, एक रेड बॉक्स है, इनमें से दो बॉक्सेस को हमें टेबल पे अरेंज करना है। तो टेबल पे हमारे पास में दो बॉक्सेस रखने हैं। यस, तो अगर हम प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग से करेंगे, अरेंजमेंट अगर मुझे करना है, तो हम क्या करेंगे भाई कि हमें पहली चीज को भरना है, फिर दूसरी चीज को भरना है, ठीक है। अरेंजमेंट में फर्क पड़ता है कि पहले कौन भर रहा है और दूसरा कौन भर रहा है। तो हमने बोला पहले इसको भरते हैं। तो इस जगह को भरने के कितने तरीके हैं सर? तीनों में से कोई एक तरीका आ सकता है, तीन तरीके हैं। मान लो येलो हमने डाल दिया तो दो ही बचेंगे, हाँ, अब दोनों में से एक ही यहाँ पे आ सकता है। तो इसको भरने के कितने तरीके हैं सर जी? दो तरीके हैं। तो टोटल अरेंजमेंट कितना हो गया? Three into two six arrangement हो गया। यस, अब इसका फॉर्मूला भी सीधा बनता है, कैसे? कह रहे कि टोटल चीजें कितनी है? कह रहे सर जी तीन है। कितनों को अरेंज करना है सर जी? दो जगह पे अरेंज करना है, तो दो अरेंजमेंट करने हैं। तो कह रहे थ्री पी टू लगा दो। क्या करना है अपने को? थ्री पी टू कर दो, मतलब थ्री अरेंजमेंट टू करना है अपने को। पी मतलब permutation, तो थ्री पी टू मतलब थ्री पी थ्री तीन में से दो का permutation करना है। तो इसका फॉर्मूला क्या बोलता है? कह रहे ऊपर वाले का फैक्टोरियल लो जो ऊपर में नंबर है, और इसको डिवाइड करा दो ऊपर में से नीचे वाले का माइनस करके फैक्टोरियल, तो ये उसका उत्तर आ जाएगा।
ठीक है। तो थ्री फैक्टोरियल डिवाइड बाय कितना हो गया भाई, वन फैक्टोरियल। अब मैंने आपको बोला था वन फैक्टोरियल भी वन होता है और जीरो फैक्टोरियल भी वन होता है, इसको याद रखना, आगे बताऊंगा भी सही कैसे, ठीक है। थ्री फैक्टोरियल को एक्सपेंड करने का मतलब क्या है कि हम तीन से उल्टी गिनती चलेंगे वन तक, और वन फैक्टोरियल तो वन होता ही है, यहाँ से कट गया तो उत्तर कितना आ गया अपना सिक्स आ गया, यहाँ से भी उत्तर कितना आता सिक्स आ रहा था, तो उत्तर दोनों में सेम आएगा। अब permutation जब सिंपल क्वेश्चन आएगा तो अपना सिंपल जल्दी आंसर देगा, यहाँ थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। ओके, सो अब इस फॉर्मूला को थोड़ा जनरलाइज करते हैं। तो if we have to arrange R things out of N things, मतलब हमारे पास एन थिंग्स टोटल अवेलेबल है, उसमें से आर को हमें अरेंज करना है। जैसे यहाँ पे हमारे पास में तीन चीजें अवेलेबल थी, इसमें से मुझे सिर्फ दो का अरेंजमेंट करना था, तो एन तीन था, आर हमारा दो था। ओके, तो इसका फॉर्मूला क्या बोलता है कि ऊपर वाले का फैक्टोरियल ले लो और उसको डिवाइड करा लो ऊपर माइनस नीचे वाले के फैक्टोरियल से, तो ये उसका उत्तर बन जाएगा। This is called as N P R. Okay, formula for permutation. अब सर पॉइंट ये आता है कि अगर हमारा आर और एन बराबर हो जाए तो क्या होगा। जैसे कि यहां पे लिखा हुआ है, अगर आर और एन बराबर हो जाए तो हमारा क्या होगा कि आर की वैल्यू एन बन जाएगी। यस सर, तो क्या होने वाला है, तो हमारा एन फैक्टोरियल होगा और यहाँ पे एन माइनस एन का फैक्टोरियल हो जाएगा। तो मतलब बेसिकली हमें क्या करना है, हमारे पास अगर लेट सपोज जैसे तीन चीजें हैं, मुझे तीनों का अरेंजमेंट करना है, इसका मतलब ये हो गया ना जो हमारा पिछला क्वेश्चन था, ठीक है, तीन चीजों में से तीन का अरेंजमेंट करना है। तो पहली जगह तीन ले सकती है, इनमें से कोई भी आ सकता है, मान लो ये आ गया, और अगली में फिर दो ही बचे, इनमें से कोई एक आएगा और अगले में एक बचा, तो इसका आंसर ऐसे सिक्स आएगा, ठीक है ना। अब यहां से भी सेम आंसर निकलेगा, देखो कैसे, कह रहा है कि देखो अगर मुझे तीन में से तीन का अरेंजमेंट करना है तो मतलब थ्री पी थ्री हो गया, तो थ्री फैक्टोरियल बाय में थ्री माइनस थ्री का factorial, that is three factorial by में जीरो फैक्टोरियल। जीरो फैक्टोरियल इसीलिए वन होता है क्योंकि जीरो फैक्टोरियल का मतलब क्या है भाई, अपना वन नहीं होगा तो ये not defined हो जाएगा। अरेंजमेंट तो भाई हो ही रहे हैं, तो वो कितने तरीके से होंगे, three into two into one, three factorial का मतलब यही है, that is equal to six, ठीक है ना। तो एन पी एन अगर ये दोनों बराबर हैं तो इसका आंसर क्या आएगा, नीचे वाला तो जीरो फैक्टोरियल हो गया, तो ये हमें क्या दे रहा है भाई, एन फैक्टोरियल उत्तर देगा, ये हमें एन फैक्टोरियल उत्तर देगा। बात समझ में आई, ठीक है भाई, क्लियर है ये आगे समझ। अगर बच्चे अपने आर की वैल्यू जीरो हो जाएगी तो क्या होगा, आर की वैल्यू जीरो मतलब कि एन पी जीरो, हमें क्या करना हुआ है ना, आर की वैल्यू जीरो यही होगा, तो एन फैक्टोरियल बाय में एन माइनस जीरो का फैक्टोरियल।
तो यहाँ पे उत्तर क्या हो गया, एन फैक्टोरियल बाय में एन फैक्टोरियल, एन फैक्टोरियल से एन फैक्टोरियल कटा तो उत्तर आ गया वन, ठीक है ना भाई। सो मतलब हमारा क्या है, जैसे कि हमारे पास में तीन चीजें हैं, मुझे बोला गया तीन में से किसी का भी अरेंजमेंट नहीं करना, तो वो एक ही तरीका ना, अरेंजमेंट किया ही नहीं हमने, उसका एक ही तरीका ना, कोई अरेंजमेंट नहीं किया, तो वो एक ही तरीका है। यस, आपके पास में तीन चीजें पड़ी है, आपको अरेंज ही नहीं करना है, तो हाँ एक तरीका है ना कि अरेंज किया ही नहीं, वो एक तरीका ही तो बना, no arrangement is one way. Okay, तो ये इसका फॉर्मूला होता है। तो हमने दो फॉर्मूला लिख लिए हैं, इसको याद कर लेना भाई। तीन फॉर्मूला एन पी आर, इसको अपने शॉर्ट नोट्स में डाल दो भाई, ये होता है फॉर्मूला इसका। हमने पढ़ लिया एन पी एन का फॉर्मूला वन होता है और एन सॉरी एन फैक्टोरियल होता है, और एन पी जीरो का फॉर्मूला पढ़ा है हमने, वन होता है। यस, तो ये तीन फॉर्मूलाज अपने को याद रखने हैं, इसको लिख लीजिए, ठीक है। तो चलो अब फटाफट से मुझे कुछ permutation के आंसर दो। यहां पर फोर पी टू की वैल्यू क्या आएगी, जल्दी से बताओ सर। फोर फैक्टोरियल है ना, ऊपर वाले का फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय ऊपर माइनस नीचे वाले का फैक्टोरियल। तो फोर फैक्टोरियल हो गया four into three into two into one, नीचे four minus two factorial is equal to two factorial, ठीक है। तो वो हो गया हमारा four into three into two into one. अभी देखो शॉर्टकट दिखाऊंगा एक बार आपको। तो यहाँ टू इंटू वन से कट गया, तो ये आंसर आ गया four into three that is equal to twelve. देखो इतना लंबा क्यों लिख रहा हूँ समझो, अगर मैं फोर पी टू को डायरेक्ट निकालना चाहता हूँ ना, तो आंसर अगर देखोगे ना अपना फोर इंटू थ्री आया, तो इसका मतलब क्या है कि इस चार से शुरू करो और उतने कम लिखने इंक्लूडिंग this जितने ये नीचे नंबर है, तो चार और एक और नंबर दो तीन, तो कितना हो गया चार और तीन दो नंबर हो गए। हाँ, तो कह रहा है इसका मल्टीप्लीकेशन है। सेवन पी थ्री निकाल के देख लेना, सात लिखना और सात को इंक्लूड करके तीन नंबर लिखना, एक एक कम करके, तो एक कम किया छः, दो नंबर हो गए, एक और कम किया पाँच, तो इन तीनों का मल्टीप्लीकेशन सेवन पी थ्री आएगा। चेक करके देख लो, सेवन पी थ्री मतलब सेवन फैक्टोरियल बाय में सेवन माइनस थ्री का फैक्टोरियल, तो ये हो गया seven factorial by four factorial, that is seven into six into five into four into three into two into one. Four factorial हो गया four into three into two into one, यहाँ से ये गया तो बचा गया seven into six into five. Check कर लो, यही बोला था। सेम टेन पी सिक्स अगर निकालोगे तो आप सॉल्व करके देखो क्या ये आ रहा है, हमें कमेंट में बताना। दस लेना है और दस से एक एक कम करके टोटल हमें छः नंबर लेने हैं। छः लिखा ना नीचे यहाँ पे, एक दो तीन चार पाँच छः, छः नंबर हो गए। कह रहे हैं इन सबका मल्टीप्लीकेशन आपका आंसर आ जाएगा, शॉर्टकट, ठीक है। ये टाइम सेव करेंगी छोटी छोटी चीज़ें, ओके, पता होनी चाहिए। यस, अब if N P R जो है तो उसकी रिस्ट्रिक्शन क्या है? अगर बोल रहे हैं कि एन पी आर हमारा एग्जिस्ट करता है अगर, तो उसकी रिस्ट्रिक्शन क्या है? रिस्ट्रिक्शन ये है बेटा कि आर की वैल्यू ना एन से छोटी होगी या मैक्सिमम बराबर होगी। और एक और भी रिस्ट्रिक्शन है, आर जो है ना बेटा हमेशा पॉजिटिव भी होगा। मैं दोनों रिस्ट्रिक्शन बताता हूँ, जीरो और जीरो से बड़ा होना चाहिए और एन से के बीच में होना चाहिए। तो एन की वैल्यू देखो, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना कि n is greater than equal to r and r is greater than equal to zero, ठीक है। तो यहाँ से क्या बना अपना, ये फॉर्मूला बन गया। याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई अगर मेरे पास में तीन चीजें हैं, तीन चीजें हैं तो मैं मैक्सिमम तीन जगह पे अरेंजमेंट कर सकता हूँ, चार पे कैसे कर लूंगा? चार पे तो वो अरेंज होगा ही नहीं, एक जगह तो खाली रहेगी, तो एक्चुअल तो अरेंजमेंट तीन ही जगह पर हुआ। तो ये चीज बोल रहा है। ओके, बात समझ में आई, क्लियर है? तभी ये फॉर्मूला लगता है, अदरवाइज ये फॉर्मूला नहीं लगेगा, याद रखना। हाँ, अरेंजमेंट कर सकते हो बट इस फॉर्मूला से नहीं कर सकते हो, ठीक है भाई। चलो next question, justify zero factorial is equal to one. तो ये अपन इसको कह रहे थे कि जीरो फैक्टोरियल वन होता है, इसको अपने को जस्टिफाई करना है कि ऐसा क्यों होता है। समझो, जीरो फैक्टोरियल रिप्रेजेंट एक्चुअली में कर रहा है अरेंजमेंट ऑफ अरेंजमेंट डन, ठीक है, arrangement done for zero times, ठीक है ना, कि आपने सिर्फ जीरो बार अरेंजमेंट किया है, है ना भाई। जैसे अब हम एन में से एन चीजों का अरेंजमेंट करते थे तो हमारा आंसर क्या आता था, एन फैक्टोरियल बाय में एन माइनस एन का फैक्टोरियल। तो उत्तर क्या होगा बेटा अपना, एन फैक्टोरियल आता था ना, यस। तो अगर मैं बोलता हूं कि मुझे जीरो में से जीरो चीजों का अरेंजमेंट करना है तो इसका उत्तर क्या आएगा, जीरो फैक्टोरियल बाय में जीरो माइनस जीरो का फैक्टोरियल। अब अगर ये आंसर वन ना होता, अगर ये आंसर वन ना होता बेटा, ये कुछ और होता, तो इसका मतलब क्या, ये तो अपना not defined हो जाता। अगर मान लो ये जीरो होता तो ये not defined हो जाता। बट एक्चुअली में जीरो में से जीरो चीजों का अरेंजमेंट करने का मतलब कि कुछ भी नहीं किया हमने, तो वो भी एक तरीका ही है ना अपने आप में। जैसे एक कुछ एग्जाम्पल बताता हूँ कि मैंने आपको बोला कि आपके पास में छोले पड़े हैं, आपके पास में राजमा पड़े हैं, आपके पास में let suppose कोई अच्छी चीज़ बताओ, पनीर, ठीक है, ये तीन चीज़ें पड़ी हैं। आपको जो है ना खाना खाना है, बट आप जो है ना चाहते नहीं हो इनमें से कुछ खाना, तो आपने क्या किया, आपने कुछ नहीं किया, आपने नन ऑफ these को चूज कर लिया। तो बेटा ये नन ऑफ these को चूज जो किया है वो अपने आप में एक अरेंजमेंट ही तो हुआ कि एक ऑप्शन था। तो अरेंज कितने तरीके से, मतलब कि अपन ने कितने तरीके से अपना अरेंजमेंट किया, वन, ना अपन ने इसको लिया, ना अपन ने इसको लिया, ना अपन ने इसको लिया, कितने तरीके से भरा अपने, जीरो तरीके से। ये अपने आप में एक अरेंजमेंट हो गया। क्लियर है? Yes sir.
ठीक है। अब और क्वेश्चन देखते हैं अपने इंस्टीट्यूट के जो दिए गए हैं। वो इंस्टीट्यूट का ही क्वेश्चन था, बढ़िया क्वेश्चन था वो भी। कह रहे इसको सॉल्व करके बताओ एन की वैल्यू क्या आएगी। कुछ नहीं करना अपने को। एन पी फोर का मतलब क्या है कि एन से एक एक कम करके चार नंबर लेने हैं, है ना, यही बोला था। एन पी फोर का मतलब क्या है, एक एक कम करके चार नंबर लेने हैं। मैं इसको डायरेक्टली लिखना चाहूँ तो एन, फिर एक कम किया एन माइनस वन, फिर इसमें से भी एक कम करेंगे तो एन माइनस टू, इसमें से भी एक कम करेंगे तो एन माइनस थ्री, ये इसका मतलब हो गया। सर नहीं, एक बार हमें पूरा करके दिखाओ। ये लो, एन पी फोर का मतलब क्या कि ऊपर वाले का factorial divided by n minus four का फैक्टोरियल। यस, अब अगर मैं एन फैक्टोरियल को इसकी फॉर्म में लिखना चाहूंगा तो क्या करूंगा बेटे, मैं यहाँ पे एन लिखूंगा, एन को बाहर ले आया, फिर मैं एन माइनस वन लिखूंगा, बाहर आ गया, फिर मैं एन माइनस टू को लिखूंगा, वो बाहर आ गया, इसको मैं लिखूंगा एन माइनस थ्री, ये बाहर आ गया, और फिर बचा एन माइनस फोर का फैक्टोरियल। ऐसे लिख सकता हूँ ना, मैं सिखाया था कि मैं अगर एक बाहर ले आऊंगा तो अगला एक कम हो जाएगा, फिर उसको ही बाहर ले आऊंगा तो एक और कम हो जाएगा, फिर उसको बाहर ले आएंगे तो एक और कम हो जाएगा, फिर उसको बाहर ले आएंगे तो एक और कम होकर एन माइनस फोर फैक्टोरियल तक रोक दिया। क्यों रोका सर हमने यहाँ पे? क्योंकि नीचे में भी ये पड़ा था, अब यहाँ से ये कट गया। यस, सिमिलरली बच्चे अगर मैं एन पी टू को यहाँ पे सॉल्व करना चाहूँ तो यहाँ से मेरे को क्या मिल रहा है, एन फैक्टोरियल बाय में एन माइनस टू का फैक्टोरियल, तो this is equal to twelve into n बाहर आ गया, एन माइनस वन बाहर आ गया और एन माइनस टू फैक्टोरियल बाहर आ गया, यहाँ से ये कट गया। तो लेफ्ट हैंड साइड हमको ये दिख रही है, राइट हैंड साइड हमको ये दिख रही है। यस, तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड से हमें क्या रिजल्ट मिल रहा है बताओ। लेफ्ट हैंड साइड से मिल रहा है n into n minus one into n minus two into n minus three is equal to right hand side में twelve into n into n minus one. ये दोनों इससे कट गए, तो एन माइनस टू और एन माइनस थ्री का प्रोडक्ट जो है वो बारह हो गया। अब बारह को सोचो, ये क्या है, कॉन्जिक्यूटिव नंबर। कॉन्जिक्यूटिव नंबर भी बताए थे क्या होता है कि इसमें से अगर एक माइनस करूंगा तो ये बन सकता है, तो क्या इसको मैं किसी कॉन्जिक्यूटिव पेयर में बना सकता हूँ? हाँ सर, बारह को मैं चार इंटू तीन लिख सकता हूँ। अब याद रखो जब भी हमें ऐसा दिखेगा ना तो बड़ा नंबर बड़े से इक्वेट होगा, छोटा छोटे से। तो इन दोनों में से बड़ा कौन सा है सर जी? इनमें से बड़ा ये वाला है, है ना भाई। अगर मैं दो माइनस कर रहा हूँ, मैं अगर पाँच में से दो माइनस करूंगा तो तीन मिलेगा, और पाँच में से अगर मैं तीन माइनस करूंगा तो दो मिलेगा, तो बड़ा कौन सा आएगा भाई? पाँच में से दो माइनस करने वाला आएगा ना। तो मतलब छोटा नंबर अगर बड़े में से एक नंबर में से माइनस होगा तो वो बड़ा मिलेगा। तो कह रहे हैं बड़ा नंबर बड़े से इक्वेट करा के देखो और छोटा नंबर छोटे से इक्वेट करा के देखो, क्या उत्तर दोनों में सेम आ रहा है? यस सर, एन दोनों में सिक्स आ रहा है, तो उत्तर अपना एन का सिक्स हो गया। ओके, ये सिखाने के लिए इतना टाइम लगेगा नहीं, जब खुद से करोगे बड़ा फटाफट से आंसर आएगा।
अगला क्वेश्चन कह रहे हैं five P R is equal to sixty, तो वैल्यू are की क्या है? फाइव पी आर अगर सिक्सटी है तो आर की वैल्यू क्या है? तो फाइव पी आर को एक्सपेंड करें, फाइव फैक्टोरियल बाय में फाइव माइनस are का factorial is equal to sixty. Five, मैंने आपको बोला था कि वन फैक्टोरियल से लेकर टेन फैक्टोरियल तक याद कर लेना, करके आए हो नहीं करके आए हो जल्दी से बताओ, पिंकी प्रॉमिस बताना, ठीक है। बताओ भाई, वन फैक्टोरियल वन होता है सर, अभी तो बताया था आपने, पहले कब बताया? अरे हाँ मतलब अभी याद किया, रोक के नहीं किया, वही पूछ रहा हूँ, इतना पता होना चाहिए भाई, ठीक है, ये हमें पता होना चाहिए, खुद एक्सपैंड करके देखो ये निकल कर आएगा। ओके एंड सो ऑन, बाकी आप भरो इसको, ठीक है, ये अपने को कर लो। ओके फटाफट से इनकी वैल्यूज डालो, कुछ नहीं, सेवन ट्वेंटी को सेवन से मल्टीप्लाई करोगे यहाँ जगह, एट को सेवन, फिर एट को जो यहाँ पे आएगा उससे मल्टीप्लाई कराना, नाइन को जो यहाँ आएगा उससे मल्टीप्लाई, और टेन को यहाँ से मल्टीप्लाई। फाइव फैक्टोरियल की वैल्यू कितनी आ गई भाई? वन ट्वेंटी आ गई है, वन ट्वेंटी है ना, by five minus R factorial. Expand करके भी देख सकते हो, ये आएगा। अब अगर मैं देखता हूँ तो ये यहाँ से कट के कितना बचेगा, टू बच गया, तो minus five minus R factorial की वैल्यू बेसिकली टू आ गई है। यस, ये यहाँ जाएगा तो इसके इक्वेट हो गया। अब मुझे बताओ कौन से फैक्टोरियल की वैल्यू टू है? सर जी टू फैक्टोरियल की है ना। कौन से फैक्टोरियल की वैल्यू टू है सर जी? टू फैक्टोरियल की। तो मतलब क्या है, फाइव माइनस are factorial जो है बेटा टू फैक्टोरियल के बराबर हो गया। यस, अगर फैक्टोरियल्स बराबर है ना, याद रखना इसमें नहीं करना, टू की वैल्यू जो है वो टू फैक्टोरियल में मिलती है, तो अगर फैक्टोरियल्स बराबर हैं तो नंबर बराबर होंगे ही होंगे। तो आर की value five minus two three आ गई है, तो उत्तर क्या आ गया बेटा, थ्री आ गया। ठीक है, तो ये सारे स्टेप्स हैं, इनको फॉलो करते हुए हमें उत्तर निकालना है। ठीक है बच्चा body, yes sir, very good. चलो, how many four letter words can be formed from computer. अब समझो, ये हम अपने पुराने तरीके से भी कर सकते थे। देखो अभी बता रहा हूं ये चीज, आगे बताऊंगा एक और कंसेप्ट। अभी ये सुनो, जब भी अपने पास में सिंगल लेटर हो ना, मतलब रिपीट ना हो रहा हो, तो अपना बहुत सिंपल तरीका है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, कितने लेटर है जी? आठ लेटर है, सारे इंडिविजुअल है, मतलब सी दो बार तो नहीं आ रहा, नहीं सर, ओ दो बार तो नहीं आ रहा, नहीं सर, कोई भी लेटर दो बार नहीं आ रहा, सब एक बार आ रहा है। पी एक ही बार आ रहा है ना इसमें, यस सर, तो एक ही बार आ रहा है। हमें बोला कि आठ में से चार लेटर का वर्ड फॉर्म करना है, तो जैसे कि यहाँ पे चार लेटर होंगे, मैं यहाँ पे सी ओ एम पी भी डाल सकता हूँ, मैं यहाँ पे चार में से यू टी ई आर भी डाल सकता हूँ, मैं यहाँ पे चार में से ऐसे इसी यू टी आर को ऐसे भी लिख सकता हूँ। तो बेसिकली क्या हो रहा है, चार को सिलेक्ट नहीं करना, अपने को अरेंज भी करना है। यू टी आर यहाँ भी है, यू टी आर यहाँ पे भी है, बट अरेंजमेंट अलग अलग है। तो बेसिकली आठ में से चार का अरेंजमेंट कर दो, आपका उत्तर आ गया। बोला ना भाई, लेटर वर्ड फॉर्म करने का मतलब याद रखना, इसका मतलब होता है कि हमें अरेंजमेंट करना है, इसको याद रख लेना।
ओके, तो डिस्टिंक्ट लेटर्स होंगे तो उसको हम अरेंज करेंगे। तो एट पी फोर कितना हो गया, आठ फैक्टोरियल डिवाइड बाय आठ में से चार का फैक्टोरियल माइनस कर दो। या सर इसको सॉल्व करे बिना डायरेक्टली मैं लिख सकता हूँ एट पी फोर होता है, आठ लेना है और आठ को इंक्लूड करके एक एक नंबर कम करते जाओ, टोटल चार नंबर अपने को लेना है, आठ सात छः पाँच, चार नंबर हो गए, इन सबका मल्टीप्लिकेशन चेक करो, यहाँ पे भी यही आएगा, चेक करके देख लो, यहाँ पे भी यही आएगा। तो इसका उत्तर कितना हो गया जल्दी से कैलकुलेट करके हमको बताओ, फटाफट कैलकुलेटर से बताओ कितना आ रहा है भाई। तीस, दो सौ दस, दो सौ दस इंटू आठ, that is one six eight zero, ये आपका उत्तर आएगा। ओके, अब अगला क्वेश्चन करके दिखाओ हमको। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन क्या बोल रहा है, ध्यान से सुनो। The number of arrangement of the letter in the word failure so that the vowels are always coming together. अब वोवल्स क्या दिख रहे हैं यहाँ पे देखो, ए है वोवल, आई होता है, ई होता है, ओ होता है और यू होता है, यही वोवल्स होते हैं हमारे। Yes sir. अब हमारे पास वर्ड है फेलियर, फेलियर, ओके। अब फेलियर के अंदर बच्चा मुझे ये बताओ कि वोवल्स कहाँ कहाँ पर है। सर ये ए वोवल है, आई वोवल है, you vowel है और ई है, ओ नहीं है बट बाकी चार है। कह रहे इन चारों को ना एक साथ आना है, ए आई यू ई, तो ये बन जाएगी अपनी एक अरेंजमेंट, और बाकी है एफ एल और आर, ये वर्ड हो गए। तो कह रहे हैं जब भी ऐसा हो ना इसको ट्रीट करो एज वन यूनिट। क्या करना है इसको एज अ एक यूनिट ट्रीट करना है, ठीक है। फिर एक यूनिट ये है, एक यूनिट ये है और एक यूनिट ये है, तो कितनी यूनिट हो गई, चार। ऐसे ही क्वेश्चन को सॉल्व करना है। टुगेदर वाले को एक यूनिट की तरह ट्रीट कर लो। तो कह रहा चार चीजों को अरेंज करना है, कितने तरीके से होता है भाई, फोर पी फोर, फोर चीजों को फोर जगह पे अरेंजमेंट। नहीं सर बट यहां पे तो ये भी थी, कह रहे इन चार हैं, ये चार एक यूनिट है, बट सर आ, हमारा क्वेश्चन ये है कि ए आई यू ई ऐसे ही बड़ा रहेगा, ये ऐसे नहीं हो सकता, या सर ये ऐसे नहीं हो सकता। अच्छा क्वेश्चन है अगर ये आया तो। तो इसका मतलब क्या है कि इन चारों का अरेंजमेंट होगा, एक यूनिट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, और साथ साथ में ये चारों जो अंदर में ना ये अपने साथ साथ में रोटेट कर रही है, ठीक है। तो ये चार चीजें चार में रोटेट कर रही है, तो ये आपका आंसर आ गया। फोर पी फोर हमने पता है भाई फोर फैक्टोरियल होता है, ये भी फोर फैक्टोरियल होगा, तो हमारा आंसर क्या आ गया भाई, twenty four into twenty four that is five seventy six. समझ में आया भाई? तो आंसर क्या आ गया भाई अपना फाइव सेवेंटी सिक्स आ गया। समझने वाली बात क्या है यहाँ पे कि भाई जब भी ध्यान रखना इस चीज का, जब भी हमारा टुगेदर वाला पार्ट आएगा ना, टुगेदर कि भाई ये एक साथ जोड़ने हैं, तो उनको एक साथ मान के एक यूनिट करना है और सबको अलग अलग, ठीक है, क्लियर है। आगे देखो, अब इसी से मिलता जुलता एक और क्वेश्चन है, क्या बोल रहे हैं देखो, कह रहे ten examination paper are arranged in such a way that the best and worst paper never come together, साथ ही नहीं आने के। तो ऐसा केस जब भी आएगा ना तो हमें क्या करना है, जितने भी total case without any condition है वो निकालो, विदाउट एनी कंडीशन निकालो।
ठीक है ना। फिर उसमें से बच्चे अपने को ना माइनस करना है टोटल केस टुगेदर वाले, तो वो अपने आप जो है ना टोटल not together वाले दे देगा, टोटल not together वाले दे देगा। बात समझ में आई? वो अपने आप दे देगा, आपको कुछ करना ही नहीं पड़ेगा, ये चीज होती है। तो टोटल विदाउट एनी कंडीशन, मतलब दस एग्जामिनेशन पेपर है, दस एग्जामिनेशन पेपर कितने तरीके से हो सकते हैं सर? टेन एग्जामिनेशन पेपर है, टेन पी टेन तरीके से हो सकते हैं। दस पेपर को दस जगह पे अरेंज करना है, सिंपल सी बात है। यस, अब इसमें से माइनस करना है जब हमारा बेस्ट और वेस्ट वर्स्ट टुगेदर होगा, तो बेस्ट और वर्स्ट एक यूनिट हो गई। अब इसके अलावा आठ पेपर और है, कितने भाई? आठ पेपर और है। ये आठ पेपर प्लस में एक ये पेपर, तो टोटल कितने हो गए? नौ पेपर। इन नौ पेपर को अरेंज करना है, तो नौ पेपर को अरेंज नौ जगह पर करने के नाइन पी नाइन तरीके। यस, साथ में ये बी और एम अपने आप में अरेंज हो सकते हैं, तो टू पी टू ये माइनस हो गया। तो आंसर क्या आ गया? टेन फैक्टोरियल माइनस का नाइन पी नाइन होता है, नाइन फैक्टोरियल, और टू पी टू को हम टू भी लिख सकते हैं, टू फैक्टोरियल भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो चलो थोड़ा सा स्टेप बाय स्टेप करते हैं। टेन फैक्टोरियल को मैं टेन इंटू नाइन फैक्टोरियल लिख सकता हूँ, ये सर पड़ा है। इसको मैं टू इंटू नाइन फैक्टोरियल ऐसे कर सकता हूँ। नाइन फैक्टोरियल कॉमन ले आए, हमारा आंसर आ गया टेन माइनस टू यहाँ पर, तो ये होगा eight into nine factorial, which is ऐसे भी लिखा जा सकता है। तो उत्तर कौन सा भाई? ये वाला हो गया। ठीक है, क्लियर है, सिंपल, ज्यादा मुश्किल नहीं है, बहुत ईजी है। अब एक और क्वेश्चन यहां पे देखो, three digits numbers to be formed out of the figures zero one two three four seven eight nine. यहां पे number digit is repeated, no digit is repeated, sorry no digit repeat, मतलब एक बार जो नंबर आ गया वो दोबारा नहीं आ सकता। तीन डिजिट का नंबर फॉर्म करना है, एक दो तीन। तीन डिजिट का मतलब क्या है, यहाँ पे यूनिट नंबर यूनिट प्लेस पे है एक, एक अपना टेंस प्लेस पे है और एक ये अपना हंड्रेड प्लेस पे है, ऐसे होता है। अब समझो नंबर कैसे फॉर्म होता है, जैसे अगर मुझे नंबर बनाना है तो one two three three digit number है, बट जीरो टू थ्री हमारा टू डिजिट नंबर कहलाया जाएगा। इस बात को याद रखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है भाई। यहां पे जीरो नहीं आना चाहिए, हंड्रेड प्लेस पे अगर जीरो आ गया तो वो हमारा टू डिजिट नंबर बन जाएगा, थ्री नहीं बनेगा। तो इसका मतलब क्या है कि कंडीशन क्या बोल रही है, जो ये सबसे बड़े वाली जगह है ना, वहां पे जीरो के अलावा कुछ भी आ सकता है। तो हमारी कंडीशन क्या बोल रही है कि जीरो नहीं आना चाहिए, कुछ भी आ सकता है। एक दो तीन चार पांच छह सात, ये कोई भी नंबर इसमें से आ सकता है, तो सात जगह तरीके से इसको ऑक्यूपाई कर सकता हूं, ठीक है ना। फिर जो टेंस पे है ना बच्चे, टेंस पे ये वाला है, यस, अब इसमें कोई भी आ सकता है, तो इसमें जीरो भी आ सकता है, बट सर जी रिपीट नहीं हो रही है, तो जो यहां पर आ जाएगा वो दोबारा नहीं आना चाहिए। तो अगर मान लो वन यहां पे आ गया तो वन वापस नहीं आना चाहिए। तो वापस में कितने नंबर बचे हमारे, एक दो तीन चार पांच छह सात, वापस सात नंबर बचे, तो सात में से कोई एक यहाँ आ सकता है।
अब एक और यहां आ गया, मान लो ये आ गया, तो कितने नंबर बचेंगे, छह। तो ये हमारा आंसर आ गया seven into seven into six. तो कितना हो गया भाई हमारा आंसर हो गया seven into seven into six, तो उत्तर आ गया टू नाइनटी फोर। बहुत सिंपल है। यस, थोड़ा सा दिमाग लगाना है, क्वेश्चन कहने की कोशिश क्या करना है उसको जानना है, सिनेरियो को समझना है। सिनेरियो एक बार क्लियर हो गया, अच्छा ये करना है, अच्छा हंड्रेड प्लेस में से तो जीरो आता नहीं है, उसको हटा देते हैं, अच्छा आगे चलते हैं, अब जीरो को ले सकता हूँ, ये सोचना शुरू करोगे आंसर अपने आप आ जाएगा, कुछ ज्यादा सोचने का भी नहीं है। ओके, एक और क्वेश्चन कह रहे if nineteen state teams are participating in a national singing contest then the number of ways the first second third position can be won. बहुत इजी, अब सोचो बस, लैंग्वेज कंफ्यूज करने वाली है नहीं। उन्नीस स्टेट की टीम ने पार्टिसिपेट किया है और अपने को सिंगिंग कंपटीशन, अब दिमाग में आ गया यार सिंगिंग तो सिंगल बंदा जीतता है, अच्छा ग्रुप सिंगिंग हो रही होगी, सोचना है, ठीक है। तो उन्नीस टीम है, उन्नीस टीम है टोटल, उनमें से फर्स्ट एक आएगा, सेकंड एक आएगा और थर्ड एक आएगा, यही बोला है ना। अब मान लो फर्स्ट वाला यहाँ आता है, सेकंड वाला यहाँ आएगा, थर्ड वाला आएगा। अब यहाँ पे अरेंजमेंट मैटर है क्योंकि नाम हो गया इसका कि भाई पहले ये आएगा, सेकंड ये आएगा, थर्ड यहाँ पे है, तो अरेंजमेंट हो रही है, ठीक है ना, अरेंजमेंट हो रही है। कितने में से, उन्नीस में से तीन टीम की। अरे बहुत सिंपल है यार ये तो, उन्नीस पी थ्री होता है, उन्नीस इंटू एटीन इंटू सेवनटीन, है ना भाई, यही करेंगे ना, उन्नीस और उन्नीस से कम मिला के तीन नंबर लेना, उनको मल्टीप्लाई करा दो, nineteen into eighteen into seventeen, कितना हो गया फाइव एट वन फोर, ये आपका उत्तर आ गया। यस, सिंपल क्वेश्चन भाई, कुछ मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है, बहुत ईजी है। इसी प्रकार से अब आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अपना क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देख रहे थे, देखो क्या बोल रहा है, कह रहा है अपने पास में यहाँ पर कितने हैं भाई, इन how many ways आठ student, five boys and three girls, school में से school prefect head boy and head girl की तरह सिलेक्ट करे जा सकते हैं। दो दो पोजीशन एक बंदा नहीं होल्ड कर सकता, मतलब जो स्कूल परफेक्ट बन सकता है वो हेड बॉय नहीं बन सकता, जो हेड बॉय बन सकता है वो स्कूल परफेक्ट नहीं बन सकता, या फिर हेड गर्ल जो स्कूल परफेक्ट बन सकती है वो उल्टा नहीं हो सकता। ऑब्वियसली हेड बॉय लड़का ही होगा, हेड गर्ल लड़की होगी, नाम से समझ में आ रहा है। तो अब साथ में क्या बोला गया कि दोनों लड़के जो हैं, दोनों लड़का हो या लड़की हो, वो दोनों स्कूल परफेक्ट के लिए एलिजिबल है। ये बढ़िया कंडीशन है, यहां से अपने को सोचने का एक मौका मिलेगा, सिनेरियो बनेगा। क्या चीज हमारे पास सिनेरियो बनेंगे, इफ, पहला scenario if school prefect is boy, तो एक सिनेरियो बन गया, और दूसरा सिनेरियो बनेगा if school prefect is girl. Sir दो सिनेरियो क्यों बनेंगे, ये क्वेश्चन है। वेरी गुड। देखो बच्चे, अगर हम बोलते हैं कि स्कूल परफेक्ट जो है वो बॉय है, तो उस केस में हमारे पास में से पांच बॉयज में से एक लड़का तो चला गया है ना भाई। हमारे पास में क्या है भाई, फाइव बॉयज हैं एंड थ्री गर्ल्स हैं।
अपने पास में पोजीशन क्या है, स्कूल परफेक्ट है, हेड बॉय है और हेड गर्ल है। अगर स्कूल परफेक्ट बॉय हो गया तो पांच में से एक तो यहां चला गया, तो हेड बॉय बनने का चार ही के पास ऑप्शन रह जाएगा। अगर हमारे पास में से यहां पे स्कूल परफेक्ट गर्ल बन गई तो हेड बॉय पांच में से एक बनेगा और हेड गर्ल जो है वो तीन में की जगह दो में से एक बनेगी। बात समझ में आया भाई? अगर हमारा स्कूल परफेक्ट बॉय हो गया तो उस केस में क्या होगा, हमारे पास में स्कूल परफेक्ट अगर बॉय होगा तो पांच बॉयज में से किसी एक को मौका मिलेगा, तो फाइव पी वन हो गया। यस, पांच में से किसी एक को मैं चूज कर सकता हूं और उसको अरेंज कर दूंगा यहाँ पर, ओके ना। पहली जगह को मैं फाइव में से किसी एक तरीके से भर सकता हूं। दूसरा जो है हमारा वो कौन है भाई, हेड बॉय है, हेड बॉय है। अब एक लड़का तो यहां आ गया, ये यहां नहीं जा सकता, तो पांच में से एक लड़का तो चला गया, बचे कितने, चार। चार में से कोई एक इस जगह को ऑक्यूपाई कर सकता है। और अब हेड गर्ल जो बची है वो तीन में से कोई भी एक हो सकती है, तो यहां आ गया थ्री पी वन। ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है एंड ये भी हो सकता है। फाइव पी वन मतलब कि पांच, फोर पी वन मतलब four and three P one मतलब थ्री। तो उत्तर कितना आ गया, साठ आ गया। ये एक सिनेरियो है। और दूसरा सिनेरियो क्या है, जब स्कूल परफेक्ट एक लड़की होगी, तो स्कूल परफेक्ट अगर लड़की होगी तो बेसिकली जो तीन लड़कियां उनमें से एक कोई लड़की यहां पर आई होगी, ठीक है ना। अब अगर हेड बॉय चूज करना है तो पांच में से कोई भी एक हो सकता है, क्योंकि स्कूल परफेक्ट तो लड़की बन गई है, तो पांच में से कोई एक चूज कर लिया हमने, उसको अरेंज कर दिया यहाँ पे। और तीन जो गर्ल्स हैं बच्चे, तीन गर्ल में से कोई एक गर्ल तो यहाँ पे चली गई है स्कूल परफेक्ट, तो बची कितनी, तीन में से एक गई दो, तो दो में से कोई एक हमारा इस जगह को अरेंज कर लेगा। तो उत्तर क्या होगा, three into five into two, thirty. अब आपका एक क्वेश्चन आएगा कि सर ये आपने तो चूज किया है, बेटा चूज और अरेंज अगर एक पोजीशन के लिए किया जाए तो सेम होता है, ठीक है। चूज और अरेंज अगर एक पोजीशन के लिए किया जाए तो सेम होता है, ठीक है। तो मैं इस तरीके से इसको कर सकता हूं। अब समझो ये सिनेरियो है और ये सिनेरियो है, और का मतलब क्या होता है, ऐड। तो आंसर क्या आ गया, साठ प्लस तीस, that is नब्बे। ओके, तो इस प्रकार से आप इस क्वेश्चन का उत्तर दे सकते हो। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The number of ways the letter of the word triangle to be arranged so that the word angle will always be present. तो मतलब क्या है कि एंगल जो है ना वो एज it is होना चाहिए, इसकी भी अरेंजमेंट नहीं होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि मैं G N A L E लिख दूं, नहीं, कह रहे ये हमेशा एज it is होना चाहिए। इसके अलावा तुम टी कहीं लगा दो, आर कहीं लगा दो, आई कहीं लगा दो, उससे हमें फर्क नहीं पड़ता। तो एक यूनिट, दो यूनिट, एक ये एज it is unit है और एक ये यूनिट हो गया। और अरेंजमेंट सोचो कैसे है, चार यूनिट है, चार जगह पे अरेंज करना है, तो फोर थिंग्स को चार जगह पे अरेंज करने का four P four that is four factorial ways, जो का आंसर है ट्वेंटी फोर। सर एंगल का भी तो अरेंजमेंट होगा, नहीं होगा, क्योंकि बोल रहा है एंगल को एज it is रखना है, ठीक है। तो उसमें फोर पी फोर इंटू ये मत कर देना कि sir four P four into five P five हो जाएगा, नहीं, इसको एज it is रखना है। तो इस केस में हमारा ये उत्तर आएगा, तो चौबीस उत्तर हो गया। क्लियर है? बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत सिंपल है, बट सिनेरियो समझना है हमें।
अब हम permutation में एक नए टाइप की तरफ आते हैं जो कि जिसको कहते हैं हम सर्कुलर permutation. क्या बोल रहे हैं, ध्यान से सुनना। सर्कुलर permutation बोलता है कि हम जो अभी तक पढ़ रहे थे वो एक लाइन में अरेंजमेंट देख रहे थे, एक लाइन में, ठीक है, कि भाई लाइन में जैसे लंगर खाते हैं ना, ये ऐसे अरेंजमेंट देख रहे थे। सर्कुलर permutation होता है ऐसे वाली पार्टी, है ना, जैसे अपनी पार्टी चलती है ना, यस, यहाँ पे बैठ के पिज्ज़ा पार्टी चल रही है, यहाँ पे बैठ के हमारे दोस्तों की कजन्स की पार्टी चल रही है। इसमें और इसमें एक डिफरेंस होता है क्या, हमें बिठाने होते हैं पांच लोग। Let suppose मुझे इस वाले केस में पांच लोग बिठाने होते हैं, तो मैं कैसे बिठाता, देखो, यस, इस पोजीशन में इस पोजीशन में कोई भी बैठेगा तो एक अरेंजमेंट मानी जाएगी, है ना। इस पोजीशन में कोई भी बैठेगा वो एक अरेंजमेंट मानी जाएगी, इस पोजीशन में कोई भी बैठेगा अरेंजमेंट, इस पोजीशन में कोई बैठेगा वो भी अरेंजमेंट एक मानी जाएगी। बट सर्कल में क्या है ना, ये पोजीशन अलग नहीं है, ये पोजीशन अलग नहीं है, ये सारी पोजीशन सेम मानी जाती है। मतलब इसकी एक नंबरिंग है, देखो ये वन नंबरिंग है, ये टू नंबरिंग है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है। तो हम बोलते हैं पहली को भरने का ये तरीका है, दूसरी को भरने का ये तरीका है। सर्कल में क्या है कि ना, अरेंजमेंट कब शुरू होती है हमारी, जब पहला डिसाइड हो जाता है कि पहला कहाँ बैठा है, फिर उसके इर्द गिर्द शुरू करते हैं, है ना, कि भाई यहाँ बैठ गया पहला, इसके यहाँ पे पहला दूसरा आएगा, ये तीसरा आएगा, ये चौथा, ये पांचवा, ये छठा, ये सातवां। अगर मान लो ऐसे ना हो के पहला यहाँ बैठ गया तो दूसरा यहाँ, मान लो तीसरा यहाँ, चौथा यहाँ, पांचवा यहाँ, तो यहाँ पहला डिसाइड करना पड़ता है और यहाँ डिसाइडेड नहीं होता है। तो इसका मतलब क्या है कि अगर कोई इंसान पहले बैठ रहा है, ठीक है, अब इसको ना थोड़ा सा अलग तरीके से अरेंजमेंट लेते हैं, जैसे एक लाइन में बिठाना है मुझे पांच लोगों को, ठीक है ना, एक लाइन में बिठाना पांच लोगों को, तो पहला इंसान अगर आएगा, फर्स्ट पर्सन आएगा, तो उसके बाद ऑप्शन है चूज करने का, इस यहाँ बैठ सकता है, यहाँ बैठ सकता है, यहाँ बैठ सकता है, यहाँ बैठ सकता है, यहाँ बैठ सकता है। तो हम इसको थोड़ा सा इस तरीके से लेके जा रहे हैं कि इस बंदे को चूज करना है कि कौन सी जगह पे जाना है। फिर अगर एक बार मान लो इसने जगह ऑक्यूपाई कर ली तो सेकंड बंदा आया, तो सेकंड बंदे को चूज करने के बाद में चार ऑप्शन आ गए, है ना। फिर थर्ड बंदा आएगा, थर्ड बंदे को चूज करने के लिए तीन ऑप्शन रह जाएंगे, क्योंकि दो ने तो अपनी जगह ऑक्यूपाई कर ली। फिर तो अगला आएगा तो उसके बाद दो ऑप्शन, उसके बाद अगला एक ऑप्शन। जब यहां पर अगर एक सर्कल में मैं पांच लोगों को बिठा दूं ना, एक सर्कल में जब मैं पांच लोगों को बिठा दूंगा, एक दो तीन चार और पांच, ठीक है, अगर मैं सर्कल में पांच लोगों को बिठा दूंगा तो क्या होगा बताओ, क्या गड़बड़ होगी? अगर एक सर्कल है, एक यहां, दो यहां, तीन यहां, चार यहां, पांच यहां। अब पहला बंदा आएगा, मैं कहां बैठूं? तो कह रहे तू कहीं भी बैठ जा, हमें फर्क नहीं पड़ता, हम तेरे से गिनती शुरू होगी। तो वहां पे उसके पास पांच वेज थे, यहाँ पे इसको वन वे माना जाता है, बस ये याद रख लेना, समझ में आई अच्छी बात है, वरना रट्टा मार लो। यहाँ पे इसको वन वे माना जाएगा, वहां पे उसको फाइव वेज माना जाता था। यस, कि भाई उसके बाद ऑप्शन है ये जगह दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी में चूज करने का। यहाँ पे कोई ऑप्शन ही नहीं है, जो सा भी करेगा हम कह रहे हैं उसके बाद से शुरू करेंगे। हाँ, अब सेकंड जो आएगा उसके लिए गिनती शुरू हो गई है, पहले ने जगह ऑक्यूपाई करी, फिर अपना यहाँ पर इसकी गिनती शुरू हो गई कि हाँ अब इन चार पोजीशन बची हुई में से कोई एक को चूज कर ले, फिर तीन में से कोई एक चूज कर ले। इसलिए अगर हम बोलते हैं कि arrangement of n things, n things का अरेंजमेंट in n places, अगर वो लीनियर में होता है तो हमारा क्या आंसर था भाई, एन पी एन, जो कि एन फैक्टोरियल आया था। सर्कुलर में होता है तो उसमें ना एक एन एक वैल्यू कम हो जाएगी, ठीक है, एक वैल्यू कम हो जाएगी, तो उसका आंसर आता है n minus one factorial. Yes, ये याद रख लेना, ठीक है। सर्कल के अंदर में जितने लोगों का अरेंजमेंट करना होगा, ध्यान सुना, अरेंजमेंट बात कर रहा हूँ, जितने लोगों का अरेंजमेंट करना होगा उतने में से एक कम हो जाएगा। तो अगर मुझे दस लोग हैं, दस में से लोगों का अरेंजमेंट करना है, एक सर्कल में बिठाना है उनको, तो दस में से अगर अरेंजमेंट करना है तो that will be equal to nine factorial in a circular way, और लीनियर में दस फैक्टोरियल होगा। ओके, दस लोगों का अगर दस जगह पे अरेंज करना है और वो जगह लीनियर है तो उसका दस फैक्टोरियल आंसर है, और अगर वो सर्कुलर है तो उसका आंसर नौ फैक्टोरियल है। ओके, तो यह बात को समझ लो और याद रखना। क्वेश्चन कैसा बनता है इस पे देखो, कह रहे the number of ways in which six boys can form a ring. तो अब समझो कैसे हो रहा है, देखो यहाँ से भी अच्छे समझ में आएगा। एक लड़का यहाँ आया पहला, क्या ना मुझे रिंग बनानी है, तो बना ले यार, तू अकेला है, तू तो शुरू करेगा। अब हाँ, इसके बाद रिंग बनाने के लिए एक यहाँ हो सकता है लड़का, एक यहाँ तीसरा हो सकता है, एक यहाँ चौथा हो सकता है, यहाँ पांचवा हो सकता है, और ये छठा हो सकता है। तो ऐसे लड़के बनेंगे। तो समझो पहले लड़के को चूज कर, पहले लड़के को यहाँ पे लेकर आना है, यहाँ लेकर आना है, फर्क नहीं होता, रिंग वहां से शुरू हो रही है। उसके बाद डिपेंड करेगा अगला कौन सा आने वाला है, है ना। तो इसीलिए फर्स्ट के लिए कोई ऑप्शन ही नहीं है, उसका वन ही तरीका है। बाकी के लिए एक दो तीन चार पांच, पांच में से कोई और एक जगह पे आने का ऑप्शन है, तो वो हो जाएगा फाइव फैक्टोरियल। उत्तर आ गया कितना, five factorial, that is one twenty. Yes, है ना भाई। सिक्स माइनस वन डायरेक्ट भी कर सकता था इसको, है ना, कि भाई हमें सर्कल में लेके जाना है तो सिक्स लोगों को लेके जाना है, तो मैं डायरेक्ट भी लिख सकता हूँ ऐसे। ओके, तो उत्तर आ गया वन ट्वेंटी। अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है देखो, कह रहा है three ladies and three gents can be seated at a round table so that any two and only two of the ladies sit together. तो समझो हमारे पास कंडीशन क्या है कि तीन लड़कियां हैं, तीन लेडीज हैं, तीन में से दो लेडीज, दो लेडीज, सिनेरियो को समझो, ओके, दो लेडीज को एक साथ बिठाना है, तीन में से दो लेडीज को एक साथ बिठाना है और दो ही को बिठाना है, ये हमारा केस है। तीन में से दो लेडीज को एक साथ बिठाना है और दो ही को बिठाना है, ये हमारा केस है। तो कैसे करेंगे देखो, मैंने एक सर्कल बनाया, ओके, मैंने सर्कल बनाया। अब मेरे को दो जगह इसको चूज करना है, ये दो जगह मैंने चूज कर लिया। मैं बोल रहा हूँ कि इन तीन में से इन दो को बिठाना है। अब ये मुझे पता है कि मान लो तीन लेडीज हैं, एल वन, एल टू और एल थ्री। अब ये बैठेगी, ये बैठेगी यहाँ पर, या ये यहाँ बैठेगी या ये बैठेगी। तो बेसिकली जब इस तरीके से होगा तो वो अरेंजमेंट कैसा कहलाएगा कि यार ये ऐसा हो जाएगा कि यार ये जो है ना कौन कहाँ बैठ रहा है ये भी इंपॉर्टेंट है और इनमें से निकालना भी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हमारा क्या हो रहा है, तीन में से दो को सिलेक्ट कर रहे हैं और इन दो को अरेंज कर रहे हैं। तो ये हमारा ऐसे ट्रीट नहीं होगा जैसे सर्कल का ट्रीट हो रहा है। ये हमको जब इस तरीके से पहले में ही कंडीशन में अटका देगा ना, तो हमें इसको एज अ ट्रीट करना है जैसे कि वो एक लीनियर अरेंजमेंट हो रहा हो। तो यहाँ पे क्या हो गया, देखो तीन है, तीन में से दो जगहों पे अरेंज करने का तरीका थ्री पी टू हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद में आगे चीजें सेम है, कह रहे हैं कि इन दो के बाद में अगली जो लड़की है ना यहां नहीं बैठनी चाहिए, अगली लड़की इसके साथ नहीं होनी चाहिए, वो अलग होनी चाहिए। तो यहां पे क्या आएगा जी, जेंट्स आएंगे, ठीक है ना। यहां पे क्या आएगा जी, जेंट्स आएंगे। और फिर चाहे तो लड़की आ जाए यहां पर, चाहे लड़की आ जाए यहां पर, जेंट्स उसके बीच में बिठा देना या जेंट्स यहां बिठा देना, बात एक ही है, या जेंट्स को यहां बिठा देना, बात एक ही है, कोई फर्क नहीं पड़ता वहां पे, ठीक है। सो अगर मैं देख बोलता हूं कि भाई अगली लेडीज के लिए मुझे अगली लेडीज के लिए मुझे जो है कहाँ बिठाना है, उससे पहले हम जेंट्स को बिठा देते थे तो ईजी रहेगा। तो जेंट्स हमारे पास तीन है, हाँ यहाँ बिठा देते हैं, ठीक है। तीन पोजीशन पे तीन जेंट्स को अरेंज करना है, तो उसको कितने तरीके से कर सकते हैं, थ्री पी थ्री। ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया लेवल का, अभी दोबारा समझाऊंगा क्या किया। पहले दो लेडीज को बिठा दिया तीन में से, यहाँ अरेंज हो गया। अब बोल रहा है कि दो लड़की और बाकी जो बची हुई एक लड़की है ना उसको इसके साथ नहीं बैठना, तो उसको कहीं और बैठना होगा, ठीक है। तो उसको अगर कहीं और बैठना होगा तो उसके लिए बच्चे अपने को यहाँ पे और यहाँ पे जेंट्स को बिठाना पड़ेगा। अब एक लेडी यहाँ बैठ सकती है या यहाँ बैठ सकती है, बीच में जेंट्स आ जाए, या फिर दो जेंट्स यहाँ हो जाए एक यहाँ हो जाए, या दो जेंट्स यहाँ हो जाए यहाँ हो जाए, वो बात एक ही है। मैं बोल रहा हूँ कि चलो अगली लेडीज को बिठाने से पहले एक काम करते हैं, तीनों जेंट्स को बिठा लेते हैं, तो उसको कितने तरीके, थ्री पी थ्री। अब बची कौन सी एक लेडी, वो कहाँ बैठ सकती है सर, वो यहाँ बैठ सकती है, यही जगह बच रही है, या यहाँ बैठ सकती है। तो उसके पास में दो ऑप्शन है, ठीक है। तो इन दो में से किसी एक जगह को ऑक्यूपाई करेगी, तो टू प्लेसेस में से एक जगह को ऑक्यूपाई करने का ये तरीका हो गया। क्लियर है? एक चीज का याद रखना, या तो आप जगह ऑक्यूपाई के हिसाब से चलना या आप लोगों को हिसाब से। बच्चे क्वेश्चन में गलती क्या करते हैं, अब हमने क्या किया, जगह ऑक्यूपाइकेशन के हिसाब से चलना कि भाई दो जगह पे तीन लड़कों को बिठाना है तो ये तरीके, लड़कियों को बिठाना है, फिर तीन जगह पे तीन लोगों को बिठाने के ये तरीके, फिर दो दो जगहों में से एक को बिठाने का ये तरीका, ठीक है। कई लोग इसको ना उल्टा कर लेंगे, कई लोग क्या कर लेंगे, आधे क्वेश्चन में वो लोगों को बिठाने पे चल रहे होंगे और आधे क्वेश्चन में वो अरेंजमेंट देख रहे होंगे प्लेसेस का। इसको बड़ा ध्यान से देखना, ये कंफ्यूजन क्रिएट करता है क्वेश्चन में, ओके। तो इसको सॉल्व करके बताओ, यहाँ क्या हो जाएगा, three P two is three into two, three P three is three into two into one and two P one is two. तो उत्तर कितना आ गया, six into six into two, ये हो गया हमारा सेवेंटी टू। ओके, क्लियर है? बहुत बहुत ज्यादा अच्छे लेवल का क्वेश्चन था ये। एक बार रिपीट कर दूं और ताकि इस बार एकदम दिमाग में बस जाए। तीन लेडीज को दो जगह पे बिठाने के थ्री पी टू तरीके, ये तो एकदम क्लियर है कि तीन में से दो को उठाया, दो को बिठा दिया, ये तो सही है।
यहाँ पे सर हमारा माइनस वन क्यों नहीं हुआ? क्योंकि यहाँ पे पहले में ही कंडीशन आ गई। अगर कंडीशन नहीं होगी तब हमारे को दिक्कत है। वहाँ एक कंडीशन क्यों थी? क्योंकि कोई कंडीशन ही नहीं थी कि भाई बिठाना है उसको कहीं भी बिठा ले। यहाँ तो फिक्स है कि यार इन दो जगह में से बैठना है, कि साथ साथ चिपक के बैठना है, एक कंडीशन आ गई है। फिर तीन जेंट्स को बिठा दिया, पहले बंदे को तो बिठा दिया, पहला तो पेयर बैठ गया, फिर उन्होंने तीन जेंट्स को बिठा दिया, तो तीन जगह पे ऐसे किसी एक जगह पे बिठा, तीन जगह में से तीनों को बिठाना है तो थ्री पी थ्री तरीके से हो जाएगा। अब एक लड़की के पास में दो पोजीशन है, दो में से एक जगह पे इतने तरीके से बैठ सकती है, तो हर एक को बिठाने के ये एंड ये एंड ये इतने तरीके हो जाएंगे। बहुत बढ़िया लेवल का क्वेश्चन है ये। ओके नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला question. Five person are sitting in a round table in such a way that the tallest person is always on the right side of the shortest person. Okay, तो नंबर ऑफ सच अरेंजमेंट कितना होगा? आप समझो, number of such person such arrangement कितना होगा, आप समझो। हमने बोला कि टॉलेस्ट और शॉर्टेस्ट जो है ना वो साथ साथ बैठे हैं और इस प्रकार से बैठे हैं, टॉलेस्ट राइट साइड में है शॉर्टेस्ट की, तो पहले हम शॉर्टेस्ट को बिठाएंगे। अब राइट साइड कैसे देखते हैं, देखना ध्यान से। ओके मैं इधर बिठाऊंगा, इधर देखना आसान है। अगर वो टेबल को सेंटर में देख रहा है तो आप अपने आप को इमेजिन करो, तो लेफ्ट आपका यहाँ है, राइट आपका यहाँ है, ये अपन ने लॉजिकल रीजनिंग में सीखा है, यस। और यहाँ पे उल्टा हो जाता है, तो किसी कुछ भी मान लेना, ये राइट हो जाएगा, ये लेफ्ट हो जाएगा, यस, क्योंकि अंदर देख रहा है तो ऐसे इमेजिन करते हैं, लेफ्ट ये है, राइट ये आ जाएगा। ओके तो ये हो गया। अब क्या बोल रहा है, शॉर्टेस्ट पर्सन को बिठा के फिर टॉलेस्ट को बिठाना है। तो सबसे पहले इसको किसको बिठाना है, शॉर्टेस्ट को। तो शॉर्टेस्ट को मैं कहीं भी बिठाऊंगा, उसके राइट में टॉलेस्ट बैठने वाला, तो शॉर्टेस्ट को बिठाने का एक ही तरीका है, तो शॉर्टेस्ट को बिठाने का एक ही तरीका है। फिर अपना कौन बैठेगा, टॉलेस्ट बैठेगा उसके राइट में। तो टॉलेस्ट के को बिठाने का भी एक ही तरीका बचा कि टॉलेस्ट राइट में ही आने वाला है, बाकी जो पोजीशन है बचे हुए पर्सन ले सकते हैं। तो एक, दो और तीन, तीन पोजीशन और है, ठीक है, तो तीन लेते हैं, एक, दो और तीन, ये एक आ गई थी ना पहले पोजीशन। तो दो यहां बैठे हैं भाई, शॉर्टेस्ट के राइट में टॉलेस्ट बैठेगा, तो शॉर्टेस्ट को बिठाने का एक तरीका, टॉलेस्ट को बिठाने का भी एक ही तरीका है। कंडीशन को ध्यान से समझना है, यस ओके। अब बची कितनी पोजीशन, तीन पोजीशन, तीन लोगों को तीन जगह पे अरेंज करने के थ्री फैक्टोरियल वेज। हम डायरेक्ट बोलते हैं three P three is three factorial, तो one into one into six, आपका आंसर सिक्स आ गया, ये होगा। अब कई बच्चे फोर फैक्टोरियल के चक्कर में ट्वेंटी फोर टिक कराएंगे, बट कंडीशन को ध्यान से पढ़ लेना, कंडीशन को। अगर ये बोलता ना कि शॉर्टेस्ट पर्सन के राइट में या लेफ्ट में कहीं भी बैठा है बट साथ में बैठा है टॉलेस्ट, तो ये और ये दो पोजीशन आ जाती। फिर टॉलेस्ट को बिठाने के दो तरीके हो जाते हैं। क्वेश्चन को बड़े प्यार से पढ़ना है। राइट बोल के ना इसने इधर वाली पोजीशन भी हटा दी, साथ साथ की जगह में इसने क्या बोला, राइट में बैठा, तो ये फिक्स कर दिया। तो सिनेरियो क्रिएट करोगे इजीली हो जाएगा, सिनेरियो क्रिएट नहीं करोगे तो नहीं होगा। अब कई बच्चों के क्वेश्चन दिमाग में ये आता है कि सर आप जब कराते हो तब तो हो जाता है, हम जब करते हैं तो नहीं बनता है। इसका मतलब क्या है कि आपने एक टाइप के अंदर में कम से कम तीस चालीस क्वेश्चन मिनिमम प्रैक्टिस नहीं करे हैं। मैं तो पचास बोलता हूं कि एक टाइप के पचास क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो, और जिस क्वेश्चन में अटक रहे हो उसमें अटके रहो जब तक आपका आंसर ना आ जाए। यही है इसकी एक ही ट्रिक।
ओके, सर्कुलर permutation के अंदर में एक और टाइप का क्वेश्चन होता है जहां पे इधर से क्या हो रहा है अरेंजमेंट, इधर से क्या हो रहा है, फर्क नहीं पड़ता। जैसे यहाँ पे क्या था, देखो हमारा राइट में बैठता और लेफ्ट में बैठता तो दो अलग अरेंजमेंट होती, बट अगर ऐसा कुछ होता कि जहां पे लेफ्ट और राइट फर्क ही नहीं पड़ता तो उसमें आधा काम हो जाता है ना भाई। हमारा राइट लाइट लेफ्ट स्पेसिफिक करने पे क्या हो गया कि दो पोजीशन है। अब अगर मान लो ऐसी कोई सिनेरियो बने जहां पे राइट और लेफ्ट मैटर ना करता हो तो उसमें तो हमारा आधा हो जाएगा काम, है ना भाई, दो की जगह एक ही पोजीशन बन जाएगी, इधर भी और इधर भी, बराबर बात है। तो ऐसा कहाँ होता है? ऐसा केस होता है हमारा गार्लैंड या फिर मैं बोलूँ नेकलेस। नेकलेस कैसे होते हैं, देखो ऐसे गोल चेन, देखिए चेन ऐसे होती है, है ना, ऐसे होती है भाई, क्लियर है, ठीक है। अब समझो इसमें एक बीड यहाँ है, दूसरा यहाँ है, तीसरा यहाँ है, चौथा यहाँ है, पांचवा यहाँ है, छठा यहाँ है, सातवां यहाँ है, आठवां यहाँ है, सब कुछ सिमिलर सा है। ऐसे हो या मैं ऐसे देखूं तो उसमें कोई फर्क है? कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि सिमिलर सी चीज़ है ना। दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, ऐसे देखूं कोई फर्क नहीं पड़ता, सेम चीज़ है। नेकलेस को ऐसे देखो या ऐसे देखो, बात तो बराबर ही है ना। तो इसीलिए बोलते हैं कि जहां पर आपका कौन से एंगल से देख रहे हो फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। या मैं बोलूँ जहां पे मिरर इमेज सेम हो, मैं ये भी बोल दूँ अगर वहां पे सेम लग रहा है, इधर वाला उधर वाले की तरह ही लग रहा है, तो ऐसे केस में हम बोलते हैं arrangement n minus one factorial को भी ना टू से डिवाइड करा दो, क्योंकि उसमें लेफ्ट का और राइट का फर्क नहीं पड़ रहा। तो ये एक अलग चीज है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बात को याद रखो। क्वेश्चन बहुत सिंपल डायरेक्ट आएगा। अच्छा मैं ये बताता हूँ, मैं आपको अच्छे लेवल के क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करा रहा हूँ। आपके आई सी ए आई मटेरियल में जितने क्वेश्चन दे रखे हैं वो बहुत हाई लेवल के हैं, कुछ कुछ एडिशनल एक्सरसाइज स्पेशली कुछ कुछ question high level in the sense जो आपके एग्जाम में आ रहा है। मैं पिछले दो तीन साल के एग्जाम को एनालाइज करके बता रहा हूँ आपको कि क्वेश्चन बहुत सिंपल डायरेक्ट आएगा, बट आपको सिनेरियो वहां पे भी जज करना पड़ेगा। तो वो जब हाई लेवल के क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे ना तो अपने आप हो जाएगा, तो इसलिए वो करा रहे हैं। ओके, देखो क्वेश्चन इस पे कैसा आ रहा है, कह रहा है in fifty different jewels can be set to form a necklace then the number of ways कितने होंगे। पचास डिफरेंट ज्वेल्स है, नेकलेस बना रहे हैं, तो आपको हमेशा इमेजिन करना है कि कि हमें ऐसा कुछ तो नहीं बनाना ना जहां पे लेफ्ट वाला अरेंजमेंट और राइट वाले में फर्क ना पड़े। भाई नेकलेस को मैं सीधा पहनूं उल्टा पहनूं पता ही नहीं चलता ना, तो ऐसा समझ लेना कि भाई मैं कौन सी साइड है, मैं ऐसे चेन को पहन दूं या ऐसे बांध दूं तो फर्क नहीं पड़ता, तो वो वाली चीज़ हो जाती है। जैसे कड़ा है, अगर कड़े में मान लो बीड्स होते हैं, मैं कड़े को ऐसा पहनता या उतार के दूसरी तरफ से पहनता तो फर्क नहीं पड़ता। घड़ी नहीं है ना, घड़ी में तो उल्टा पहनूंगा तो मेरे को टाइम गलत दिखेगा। अगर घड़ी का डायल गोल हो तो उसमें नंबर ना होता है तो उसमें भी फर्क नहीं पड़ता है ना भाई।
क्लियर है? ठीक है, तो ऐसी चीज़ों के लिए हम बोलते हैं ये चीज़। अभी नेकलेस वेकलेस कुछ है नहीं, वरना दिखाता हूँ आपको। चलो, तो उत्तर क्या होगा यहाँ पे, कह रहा है पचास चीज़ों का अरेंजमेंट करना है। जब भी गोल अरेंजमेंट करते हैं तो उसमें से एक माइनस करके फैक्टोरियल लिया जाता है, और जब भी लेफ्ट और राइट फर्क नहीं करता तो टू से भी डिवाइड होता है, तो आंसर आएगा forty nine factorial by two. ये उत्तर हो गया। ओके, अब क्वेश्चन जिस पे बनता है ना, और मैं आपको बता देता हूँ, अगर वो थोड़ा सा भी हार्ड देगा ना क्वेश्चन, वो क्वेश्चन देगा permutation विद रिस्ट्रिक्शन वाला, बोलेगा कि एक पर्टिकुलर चीज नहीं हो रही है। अगर मान लो आपके पास में दस लोग हैं, ठीक है, दस लोगों ने बोला कि कोल्ड ड्रिंक पियेंगे, बट एक उसमें से बंदा बोल रहा है यार मेरी तो डाइटिंग चल रही है, मैं नहीं पीने वाला कोल्ड ड्रिंक, तो आप सीधा क्या करोगे, दस में से एक को हटाओगे, आपके पास में चार ही कोल्ड ड्रिंक है तो मिलेगी चार लोगों को। तो कह रहा है कि अब दस में से एक तो हटा दिया, बचा हमारे पास नौ, नौ में से चार को ही देना है, क्योंकि एक तो पहले ही मना कर रहा है। So when one particular thing is surely not coming, तो हम क्या कहते हैं, उसको सीधा हटा दो। सर अगर दो अगर नहीं आ रही होंगे तो दो को हटा दो, सर अगर तीन चीजें नहीं आ रही होंगी तो तीन को हटा दो। कह रहा है बेसिकली हमें जितनी नहीं आ रही होती ना, जितनी हमारी नहीं आ रही होती, अरेंजमेंट करने से पहले ही डिक्लेयर हो गया कि हम तो नहीं खेलेंगे, तो उनको पहले ही हटा देते हैं। ओके, और सर अगर श्योरली आ रही होंगी उसके ऊपर बताऊंगा, आप सोच के बताओ इतने में, ठीक है। एक क्वेश्चन इस पे देखते हैं, कह रहा है how many ways five Coca Cola can be serve to ten people if one says that he does not drink Coca Cola. अरे हम कोका कोला नहीं पीते, हम सीधा कुछ और पीते हैं। यस, क्या पीते हैं तुम क्या समझ रहे हो रे, मैं नारियल पानी की बात कर रहा हूँ, हम हेल्दी चीज़ें पीते हैं, ठीक है ना। सो, पाँच दस लोगों में से एक ने बोला कि मैं तो नहीं पीने का, तो दस में से एक गया, नौ बचे। कह रहे हैं नाइन पी, पांच गिलास ही हैं तो पांच को मिलेगा, sharing is not allowed here. Okay, जब नहीं होता, ठीक है, हमारे permutation कॉम्बिनेशन में नहीं होता ऐसा, तो इतने तरीके से हो सकता है। तो उत्तर क्या होगा, कह रहा है सर सिंपल, ये कैसे आया बताओ मुझे, अभी बताया था मैंने आपको, एक दो तीन चार पाँच, हाँ ये आ गया उत्तर, क्लियर है। चलो भाई अगला, अगर एक चीज पक्का से आना चाह रही है, कह रहा है कि मैं तो आऊंगा ही आऊंगा, मेरी तो कोल्ड ड्रिंक फेवरेट है, पहले मुझे दो, ठीक है, पहले मुझे दो, तो हमारे को श्योरिटी है कि भाई ये जो एक बंदा है ना, ये एक बंदा जो हम सोच रहे थे कि नहीं आएगा उसको तो देना ही देना है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कि n minus one P R minus one, ठीक है, एक बंदा तो श्योरली अपना इंक्लूड होगा, ओके ठीक है, और उस बंदे का भी अरेंजमेंट, तो उसको अपने को आर से मल्टीप्लाई कराना होगा। कैसे होगा देखो, ये आंसर बताता हूँ। आपके पास में नौ लोग हैं, ठीक है, आपको बोला गया है कि एक बंदा ऐसा है जिसको कोल्ड ड्रिंक देनी ही देनी है, तो हमारे पास में जो है पांच ग्लासेस थे, तीन, ए भाई चार और पाँच, ठीक है ना, पांच ग्लासेस थे कोल्ड ड्रिंक के। अब पांच में से जो एक बंदा हमने जो माइनस लिखा है इसको सबसे पहले अरेंजमेंट देंगे, तो इसको इसको देने के कितने तरीके हो गए भाई, पांच। अब कितने लोग बचे हमारे पास में, आठ बच गए। आठ में से एक ग्लास तो इसके नाम हो गया जो कि हमने पांच में से कोई एक दे दिया, तो वो कितने तरीके से देता था, पांच, है ना। अब आठ में से मैं जो है बचे हुए चार ग्लास को अरेंज करूंगा, तो ये हमारा उत्तर आ गया, ठीक है, समझ में आई। सो are is arranging, जितनी आइटम्स हैं उनमें से जिसको देना है उसका मल्टीप्लिकेशन मल्टीप्लाई में एक चीज यहाँ कम हो गई है और एक हमने दे दिया है वो भी कम हो गया, तो हमारा दोनों जगह से माइनस वन माइनस वन हो जाएगा। ये आंसर है। कह रहा है देखो जैसे number of arrangement of six different things taken three at a time in which one particular thing is always occurring. तो छह में से एक ने बोला मैं तो जा रहा, हमने बोला कि कौन जा रहा है भाई, ये जा रहा है। कह रहा है कि तुम कौन सी जगह लोगे, कह रहा है मैं तीनों में से कोई एक डिसाइड करूंगा। तो सबसे पहले याद रखना जो बोल रहा है कि ना मैं श्योरली आने वाला हूँ उसको अरेंज करना है, ये अपने यहाँ पे एस एस एन है। जब भी बोल रहा ना कि श्योरली मैं आने वाला हूँ सबसे पहले उसको अरेंज करना है। जो भी अपनी स्पेशल कंडीशन होगी ना सेल्फ शॉर्ट नोट्स में लिख दो, उसको सबसे पहले अरेंज करना है। तो हमने अरेंज कर दिया उसको। अब बाकी कितने बचे, छह में से एक गया पांच, पांच बचे। जगह कितनी बची, एक ये ले गया था, दो बची है, तो कह रहा है कि पांच में से दो को अरेंज कर दो। तो आंसर क्या होगा, three into five into four, है ना। फाइव पी टू का मतलब क्या, पांच और उसके बाद एक, टोटल दो नंबर होने चाहिए इनका arrangement, that is sixty. Okay, अगला, show that the number of ways in which an n dishes can be arranged on a shelf so that two particular dishes are not together. ठीक है, n dishes हैं, दो डिशेस बोल रही हैं कि हम साथ साथ नहीं आने के, ओके। अब दो यहां पर एक साथ हो गई हैं, ओके, दो एक साथ हो गई हैं, n में से n total थी, n में से दो एक साथ हो गई हैं, तो कितनी बची भाई यहाँ है, दो दो चली गई हैं, तो n minus two बची। यस, अब ये पीछे वाले क्वेश्चन से लिंक नहीं है, वो रिस्ट्रिक्शन वाला करा दिया, ये अब थोड़ा सा सिमिलर अलग टाइप का क्वेश्चन है, सिमिलर और अलग, टुगेदर भी है, ये मैं आऊंगा ही आऊंगा बट साथ नहीं आऊंगा, तो ये अलग हो गया, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा जो कंडीशन दे रखी है उसको पकड़ लेना पहले। तो ये अपन ने किया हुआ है, आप बताओगे मैं आपको बता रहा हूँ, थोड़ा फॉर्मूला बनाना सिखा रहा हूँ। तो एन में से दो बोल रहे हैं कि हम साथ नहीं आएंगे, तो हम क्या करते थे, टोटल नंबर ऑफ वेज लेते थे, माइनस करते थे when together, तो हमारे को क्या मिलता था, not together वाला। टोटल नंबर ऑफ कितनी चीजें हैं, एन, एन चीजों को अगर मुझे अरेंज करना है शेल्फ पर तो कितने तरीके से कर सकता हूँ, शेल्फ पे एन के एन को अरेंज करना है एन पी एन तरीके से।
और जब टुगेदर होंगी तो n minus two ये है और एक यूनिट ये बन जाएंगी, ठीक है। दो चीजें हैं, dish one dish two, okay. तो कितने तरीके से अरेंज होगा सर? n minus two ये एक ये, तो टोटल कितना हो गया n minus two plus one that is equal to n minus one. तो n minus one चीजों को अरेंज करने का तरीका ये हो जाएगा। साथ में इसके अंदर में दो डिशेस अपने आप में अरेंज होंगी टू पी टू तरीके से। तो ये सॉल्व करके मुझे इसका उत्तर बताओ कितना आएगा, ठीक है। ये इसका आंसर हो गया, सॉल्व करो, ओके। क्लियर है, ये हमने आपको बताया है यार। अब क्वेश्चन आ रहा है तो अपन बार बार देख रहे हैं। How many arrangements can be made out of the letter of the word Rajesh, the vowel never being separated? आप कर सकते हो, ये मैंने करके दिखाया है। आर जे एस और एच अलग है, ए ई साथ रहेंगे, कह रहा है ये साथ रहने चाहिए, टुगेदर रहने चाहिए। तो कितने तरीके से कर सकते हैं, करके बताओ, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, okay. There are two varieties of rice, four of bread, three of sweets. In how many ways can they be placed on a table if same type of dishes to be are to be together? Again simple है, बट हाँ ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा है। इस क्वेश्चन की वजह से दो क्वेश्चन डाले गए हैं, ठीक है। यहाँ पे हमने थोड़ा अलग टाइप का किया, देखो क्या है यहाँ पे, दो टाइप की राइस है, चार टाइप की ब्रेड है, तीन टाइप की स्वीट्स है। कह रहे कि how many ways एक टेबल पे डाल सकते हैं जब हमारे सेम टाइप की डिशेस एक साथ होनी चाहिए। तो मतलब भैया हमारी राइस अगर यहाँ पर है तो ये राइस यहाँ पे होने चाहिए, राइस वन राइस टू, ये आपस में अरेंज हो सकते हैं, ठीक है। ब्रेड यहाँ पर है तो bread one, bread two, bread three, bread four. तो ऐसा नहीं कि दो दो तीन चीजें एक साथ होंगी, अलग अलग भी हो सकती हैं, ज़्यादा भी हो सकती हैं, ये भी क्वेश्चन बन रहा है, ठीक है। और तीन टाइप के स्वीट है। तो समझो हमारे पास टोटल चीज़ें कितनी है भाई, टोटल चीज़ें हैं सर हमारे पास में नौ, है ना। बट दो का एक पेयर है, चार का एक पेयर है, तीन का, ये एक साथ होना चाहिए। तो अब यूनिट्स कितनी है टोटल, एक ये यूनिट है, दो यूनिट है, तीन यूनिट है। तो तीन यूनिट को तीन जगह पे अरेंज करने का three factorial three P three तरीका। अब उनमें से ये दो राइस एक साथ होने चाहिए, ये ऐसा भी तो हो सकता है ना, हाँ अरेंज हो सकता है, मतलब दो चीजों को दो जगह पे अरेंज करने के टू फैक्टोरियल तरीके, चार चीजों को अरेंज करने का चारों के बीच में फोर फैक्टोरियल, और तीन चीजों को अरेंज करने का थ्री फैक्टोरियल। सॉल्व करके आंसर बताओ, six into two four factorial twenty four और अगेन सिक्स, कितना उस उत्तर आया जल्दी से, ये आया है मेरा कितना, मेरा आया है one seven two eight. Simple और प्यारा क्वेश्चन, बट थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से सिनेरियो बन रहा है, okay. How many four digit numbers can be formed out of the digit zero one two three five seven eight nine if no digit is being repeated any number? ये आप करोगे, मैंने आपको कराया ऐसा क्वेश्चन, I think same कराया है, चार डिजिट का, तीन डिजिट वाला कराया था, चार डिजिट वाला है, बस यही कंडीशन है कि जीरो यहाँ पे नहीं आना चाहिए, यस जीरो नहीं आना चाहिए। अगला पार्ट मैं करता हूँ, how many will be greater than five thousand. पहला पार्ट का आंसर आप बताएंगे, दूसरा मैं कर रहा हूँ क्योंकि पहला पार्ट मैं करा चुका हूँ, ठीक है। पांच हजार से बड़े कौन से नंबर होने चाहिए, नंबर कौन से हमारे पास, zero one two three five seven eight nine. Similar question करा चुका हूं इसलिए बोल रहा हूं, बस यहाँ पे जीरो नहीं आएगा याद रखना, बाकी इस तरीके से सिनेरियो बना लेना। चार डिजिट का है। अब ये बोल रहे हैं पांच हजार से बड़े, पांच हजार से बड़े के अंदर में क्या कंडीशन लग रही है? पांच हजार से बड़े में लग रही है कि ये वाला जो नंबर होगा ना ये पांच और पांच से बड़ा होना चाहिए तभी हो सकता है ना भाई, क्योंकि सारे नंबर जो है रिपीट नहीं हो सकते हैं। तो पांच हजार के अंदर में ये पांच से बड़ा, पांच या पांच से बड़ा, तो कौन से नंबर है? ये है। तो इसका मतलब क्या है कि पांच से बड़े नंबर कौन से हैं? ये हैं, पांच और पांच से बड़े, पांच सात आठ नौ है ना हमारे गिवन में। इन चारों में से कोई एक यहाँ आ सकता है। अब आगे देखो, अगली जगह पे कोई भी आ जाए कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि पांच नंबर क्या हो सकता है, सबसे छोटा नंबर इनको देखकर अगर मैं बनाऊं तो भी क्या दिख रहा है मुझे, ये दिख रहा है, इससे छोटा तो बन ही नहीं सकता। तो हमें ऑब्वियसली पांच आ सकता है यहाँ पर, पांच हजार से बड़ा होने के लिए पांच आ सकता है, चलेगा। ये पांच हजार से बड़ा ना, हाँ चलेगा। तो ये चारों में से कोई भी एक आ सकता है, ठीक है। अब अगले नंबर के लिए कोई कंडीशन नहीं है, कोई भी आ जाए। तो एक नंबर हमारा यहाँ चला गया, मान लो ये चला गया, तो कितने बचे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो सातों में से कोई एक आ सकता है। अब एक मान लो यहाँ चला गया तो कितने बजे, छः बज गए, तो यहाँ आ सकता है, और अगला चला गया तो पाँच बज गए, तो ये हमारा उत्तर हो गया। तो कितना हो गया, four into seven into six into five, eight forty. अच्छा लेवल का क्वेश्चन है, एग्जाम में इतना ही क्वेश्चन आएगा, इससे ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं आता, ठीक है, जो मैंने ऑब्जर्व किया है। मैं पहले एक डिस्क्लेमर डाल दूं इस चीज़ का। आगे, the number of numbers lying between hundred and one thousand can be found with the digit one two three four five six and seven. सौ से एक हज़ार कौन से नंबर है, एक सौ एक टू ट्रिपल नाइन। तो बेसिकली थ्री डिजिट वाले सारे नंबर हो गए एक्सेप्ट हंड्रेड। उसकी कोई जरूरत नहीं है क्योंकि हमारे को नंबर बोला गया है which can be found by using this, which can be found by using this digit, ठीक है। अच्छा, जब तक बोला ना जाना कि रिपीटिशन is allowed, मान के चलना not repetition, तो ये नो रिपीटिशन वाला ही केस होगा जब तक बोला ना जाए। रिपीटिशन वाले केस में बोलेगा, ओके। कई बार कंफ्यूजन होती है बच्चों को कि सर रिपीटिशन होगी या नहीं होगी, नहीं होगी जब तक नहीं बोलेगा। सो, देखो एक सौ एक से ट्रिपल नाइन है, जीरो तो है नहीं, तो हम कोई भी नंबर डालेंगे चलेगा। तो यहाँ पे इनमें से कोई एक नंबर आ सकता है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात में से कोई एक आ सकता है। अब अगले वाले पे जो यहाँ आ गया वो नहीं आना चाहिए, और उससे अगले वाले पे जो यहाँ आ गया वो नहीं आना चाहिए, तो इतने नंबर हो गए। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, दो सौ दस आंसर आएगा, सिंपल। अगला, the number of arrangements in which the letter of the word table be arranged to the word thus forming with T and do not end with E। बहुत अच्छा अगेन, ये अपने सारे वो क्वेश्चंस है बच्चे जो एग्जाम में आने के चांसेस हो सकते हैं। क्या बोल रहा है देखो, एक नंबर है जो टी से शुरू होगा, ये फिक्स है, ठीक है, और ई एंड में नहीं आना चाहिए, ए बी एल ई, तो हमारा पांच लेटर का है, ये जगह फिक्स है। तो इसको भरने का तो एक ही तरीका हो गया, इसको भरने का तो एक ही तरीका हो गया। अब समझो, अब अगली कंडीशन क्या बोल रहा है, ये वाला फिक्स है और यहाँ पे ई नहीं आना चाहिए। अब ये मत करना कि इनको भरने शुरू कर देना, नहीं, जो कंडीशंस है मैंने बोला ना स्पेशल केसेस है उसको भरो। तो पहला था ये, इसका एक तरीके से, और यहाँ ई नहीं आना चाहिए, तो ए बचा, बी बचा, एल बचा, कोई भी आ सकता है, ई को छोड़कर कोई भी आ सकता है, तो तीन जगह, तीन में से कोई एक आ सकता है। यस, अब बाकी तीन में से कोई भी तीनों आ सकते हैं, तो थ्री पी थ्री तरीके से इनको भर सकते हैं। यस, इसको भरने का एक तरीका, इसको भरने का तीन तरीका। यहाँ पर ए मान मान लो यहाँ पे ए आ गया, तो यहाँ बचा क्या, बी बचा, एल बचा और टी बचा, तो इनमें से कोई एक आ जाएगा। मान लो किसी कितने कोई भी आया तो तीन तरीके से आ सकता है। मान लो बी आ गया तो हटा दो इसको, फिर दो बचे, दो में से कोई एक यहाँ आ जाएगा और एक यहाँ आ जाएगा, तो ये हमारा उत्तर हो गया। इन सारे में जगह को भरना है, तो three into two six, six into three eighteen उत्तर हो गया। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, स्टार मार्क इसलिए करा दिया है। चलो भाई आगे। The total number of ways in which five ones and three zeros can be arranged in a line such that no two zero signs occur together. अच्छा ये क्वेश्चन ना एक्चुअली मैं आपको बाद में कराऊंगा जब कॉम्बिनेशन पढ़ा दूंगा, वहाँ केस आएगा when repetition is allowed का, वो अपन कॉम्बिनेशन पढ़ने के बाद करने वाले थे, बट ये क्वेश्चन आ गया तो चलो मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ। पांच वन है, ठीक है, पांच वन है और बोल रहा है कि हमारा जीरो जो है ना इनके, और कितने हैं भाई हमारे पास जीरो, तीन जीरो है, बट कह रहा है कि जीरो ना साथ नहीं आना चाहिए, मतलब जीरो ऐसे नहीं आना चाहिए। तो जीरो कैसे आना चाहिए सर जी? कह रहे जीरो लाने के लिए अपने को जगह जो है ना, अगर मान लो एक जीरो यहां पर आ गया, एक जीरो यहां पर आ गया, तो दूसरा जीरो यहां आ सकता है, यहां आ सकता है, यहां आ सकता है, यहां आ सकता है, यहां आ सकता है। तो मतलब इन हर दो जीरो के बीच में एक वन होना चाहिए। इस लाइन का मतलब देखो, no two zero signs occur together, इसका मतलब क्या है, नो टू, ओनली टू नहीं लिखा, कोई तीन में से दो। तो ऐसा जब भी केस होना तो ये मान के चलना कि दूसरे कंडीशन को अप्लाई करना होगा। टुगेदर, टोटल में से टुगेदर माइनस करने की कोशिश मत करना, क्योंकि टुगेदर में क्या होता है कि एक ही यूनिट बन रही होती है। यहाँ पे क्या है, हमें तीन में से दो को चूज भी करना है कि ये तीन में से दो अलग एक साथ नहीं होने चाहिए, नहीं तो ये बहुत कंफ्यूज करेगा। इसको करने का एक ही तरीका है, जब बोले ना कि यहाँ पे आपके पास में ज्यादा है, दो से ज्यादा चीजें हैं, उनको अलग अलग करना है, तो तरीका बेटर क्या है कि पहले वाले को अरेंज करो और दूसरे वाले के लिए ना उसको ऐसा स्पेस बना दो कि उनके बीच में ये फिट कर रहा हो। तो बेसिकली जीरो को डालने की हमारे पास में ये जगहें हैं, तीन जीरोस को इनमें डालना है, तो कितनी जगहों में से one two three four five six, तो सिक्स प्लेसेस में से तीन चीजें फिट करनी है, तो सिक्स पी थ्री तरीके से हो जाएंगी, है ना भाई। सर ये कैसे हो गया, या तो प्लेसेस ज्यादा हो गई हैं उससे, इसे कैसे कर दिया? बेटा हम कंडीशन ही उल्टा लेकर चल रहे हैं ना कि सिक्स चीज है, यहाँ पे तीन ही अरेंज हो सकते हैं, तो सिक्स में से तीन का अरेंजमेंट हो गया, तो ये हो गया। यस, तो ये हमारा उत्तर आ जाएगा। क्लियर है भाई? ओके, तो आंसर क्या आ गया, six into five into four.
अब ये ना एक फॉर्मूला भी बनता है इसमें, ठीक है, बट शॉर्टकट में बता रहा हूँ, ये उत्तर होगा। अभी एक आएगा क्वेश्चन, देखते हैं किसका आता है वो क्वेश्चन, वो आगे आंसर हो जाएगा। तो हमारा ये आंसर आ गया, six into five into four कितना हो गया भाई, this is one twenty. अब क्वेश्चन ये आता है, देखते हैं आया नहीं आया। मैं बताऊं क्वेश्चन मेरे को क्या आया था कि सर बात तो आपकी चलो ठीक है, बट यहाँ पे ना एक चीज़ है कि हमारे ज़ीरो सारे सेम है और वन सारे सेम है, तो उनको एक तो पहली बात आपने वन को अरेंज नहीं किया है ना भाई। सर पाँच वन है तो पाँच वन को अरेंज करने में तो फाइव फैक्टोरियल वेज हो गए, हाँ सही बात है। फाइव वंस को अरेंज करने के लिए भी तो फाइव फैक्टोरियल वेज हो गए, फाइव वंस है, one two three four five, तो इसको अरेंज करने के भी फाइव फैक्टोरियल वेज हो गए। बट समझो अगर कोई चीज़ रिपीट कर रही होती है, आगे बताना था अभी बता रहा हूँ फिर भी, ठीक है। अगर कोई चीज़ रिपीट कर रही होती है तो जितनी बार वो रिपीट कर रही है उसके उतने फैक्टोरियल से डिवाइड हो जाता है। तो आंसर आना यही चाहिए था, six P three into five factorial, five ones को अरेंज करने के फाइव फैक्टोरियल वेज, छह जगहों पे तीन जीरो डालने के इतने वेज हो गए। ओके, तो ये आना चाहिए था, बट पांचों वन रिपीट कर रहे हैं, यस सर। तो सिक्स पी थ्री कितना था, one twenty into five factorial था, यस। कह रहे पांचों वन जो रिपीट कर रहे हैं, एक चीज जितनी बार रिपीट करेगी तो उतने फैक्टोरियल से डिवाइड। सेम तीन जीरो सेम टू सेम है, तो मतलब जीरो तीन बार रिपीट कर रहा है, तो कह रहा है एक चीज ती, तीन बार रिपीट कर रही है तो उसके भी फैक्टोरियल से डिवाइड। तो उत्तर क्या हो गया यहाँ पे, फाइव फैक्टोरियल से फाइव फैक्टोरियल कटा तो वन ट्वेंटी बाय सिक्स हो गया, तो आंसर ट्वेंटी आ गया। तो सिर्फ ट्वेंटी अरेंजमेंट पॉसिबल है। ओके, लग रहा था उत्तर ये आएगा, बट एक्चुअल में हमारा रिपीटिशन होने की वजह से इससे और डिवाइड करना पड़ गया। तो याद रखो रिपीटिशन का का पॉइंट क्या है कि जब भी रिपीटेशन होती है, जितनी बार एक चीज रिपीट करती है उतनी उसके फैक्टोरियल से डिवाइड। अगर एक की जगह दो चीजें रिपीट कर रही हो तो दूसरे के भी फैक्टोरियल जितने होगा उससे डिवाइड करना पड़ेगा, जितनी बार वो होगा उतने फैक्टोरियल से डिवाइड करना होगा। तो जीरो तीन बार था तो तीन फैक्टोरियल से डिवाइड करना पड़ा। अब ये क्वेश्चन देखो क्या है, ये क्वेश्चन कह रहा है हमें इसका उत्तर बताइए, sum of nine r is equal to one r into r P r, उत्तर बताना है इसका, ठीक है। तो हर एक चीज वैल्यू डालें यहाँ पर, हर एक चीज की आर की वैल्यू वन डालें, वन हो गया, वन पी वन, फिर आ गया टू टू पी टू, है ना, ऐसे चलते हैं, टू पी टू, ए भाई टू पी टू, फिर three into three P three, फिर four into four P four and so on. कहाँ तक चलेगा भाई, आखिरी क्या वैल्यू है नाइन तक। तो इसका मतलब ये है ना, मतलब आखिरी सेकंड लास्ट हो जाएगा ये और आखिरी हो जाएगा ये।
अब वन पी वन का मतलब क्या है, one factorial. Two P two का मतलब क्या है, टू फैक्टोरियल। ये करना आना चाहिए, जो पता है ना। देखो हमेशा इस चैप्टर में ये चीज़ है कि जो आपको लग रहा है ना कि नहीं क्वेश्चन तो सॉल्व नहीं होगा, करना शुरू करो, अपने आप हो जाएगा। और जब लगे ना कि यार स्टार्टिंग में लग रहा है नहीं सर बहुत डिफिकल्ट है, कोई बात नहीं, एंड में कर लेना उस क्वेश्चन को पेपर के, बट कड़ियाँ जोड़ने में मिल जाएंगी, आप थोड़ा सा दिमाग लगाना है आपको। अब कड़ियाँ जोड़ना शुरू करी मैंने, मैं को लगा यार कुछ तो लोचा है भाई, पता करो। देखो ये टू इंटू टू फैक्टोरियल दे रखा है, टू इंटू टू फैक्टोरियल दे रखा है। अगर मैं चाहूं इसको ऐसा लिख सकता हूं, three into two factorial minus two factorial. सही बात है, कोई दिक्कत नहीं है। बेसिकली मैंने क्या किया, इसमें एक फैक्टोरियल बढ़ा दिया और एक फैक्टोरियल मैंने टू फैक्टोरियल जो है यहाँ पे माइनस भी कर दिया, तो two factorial plus two two into two factorial ये हो गया। तो यहाँ देखो अंदर में जो नंबर इसका फैक्टोरियल है उससे एक बड़ा पड़ा, तो इसको मैं बेसिकली ऐसे लिख सकता हूँ। हाँ, तो basically two into two factorial को मैंने ये लिख दिया। Same one into one factorial को मैं ऐसा लिख सकता हूँ कि two into one factorial minus का वन फैक्टोरियल लिख सकता हूँ ना। बेसिकली मैंने एक फैक्टोरियल ऐड भी कर दिया और एक फैक्टोरियल माइनस कर दिया, तो ये ऐड होने पे ये बन गया, माइनस ही हो गया। हुआ क्या देखो, इससे एक बड़ा नंबर यहाँ आ गया, तो this is equivalent to two factorial minus one factorial. Same three into three factorial को ऐसे क्या लिख पाओगे, फोर फैक्टोरियल माइनस का थ्री फैक्टोरियल। सेम अगर five four factorial four into four factorial को क्या लिख पाऊंगा मैं, एक बड़ा नंबर कर दूंगा तो फाइव फैक्टोरियल बन जाएगा यहाँ पे और माइनस फोर फैक्टोरियल हो जाएगा। सेम पैटर्न है, मतलब कि हमें क्या दिख रहा है यहाँ पर कि टू इंटू टू फैक्टोरियल हमारा क्या बनकर आ रहा है भाई, ये अपने आप अपने आप करो, ये three into three factorial minus two factorial आ रहा है। कड़ियों को जोड़ना शुरू करोगे निकलेंगी, तो ये क्या बनकर आया हमारा टू फैक्टोरियल माइनस का वन फैक्टोरियल, ये क्या बनकर आया हमारा थ्री फैक्टोरियल माइनस का टू फैक्टोरियल, ये क्या बनकर आया फोर फैक्टोरियल माइनस का थ्री फैक्टोरियल, ये क्या बनकर आया फाइव फैक्टोरियल माइनस का four factorial and so on. तो ये बन जाएगा nine factorial minus eight factorial, ये बन जाएगा टेन फैक्टोरियल माइनस का एट फैक्टोरियल, तो ऐसे बन जाएगा, और माइनस का नौ फैक्टोरियल। सेम पैटर्न फॉलो करते हुए तो यहाँ से हमें क्या मिला भाई, टू फैक्टोरियल यहाँ प्लस का, ये माइनस का, ये प्लस का है, ये माइनस का, ये प्लस का है, ये ये माइनस का है, ये अगले से कट जाएगा ऐसी, ये वाला इससे कट गया, ये वाला इससे पहले वाले से कट जाएगा। तो एंड में बचता हुआ क्या दिख रहा है, वहाँ पे टेन फैक्टोरियल दिख रहा है और यहाँ पे माइनस का वन फैक्टोरियल दिख रहा है, माइनस का वन फैक्टोरियल दिख रहा है, तो उत्तर ये आ जाएगा। ओके, माइनस वन फैक्टोरियल क्या होता है भाई, वन होता है, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं ten factorial minus one. Okay, क्लियर है? बहुत प्यारा क्वेश्चन है। अब ये क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आना चाहिए, पहले आता था जब आपका सी पी टी लेवल का होता था, बट एक फॉर्मूला था, मैं कह रहा हूँ कि चलो ये भी देख लो, ये भी देख लो, ये भी कर लो, ठीक है, आ जाएगा तो पता नहीं फिर दिक्कत हो जाएगी, और आपके आई सी ए आई मटेरियल में दे रखा है तो हमने कहा चलो करा ही देते हैं। एक क्वेश्चन आता है कि the sum of all four digit number containing the digit two four six eight without repetition, बताओ कितना होगा। तो question same as it is देगा। अब इसका ना बहुत लंबा पैटर्न है, हम अपनी लाइव क्लासेस में सिखाते हैं इस चीज़ को, बट अभी नहीं बता सकता मैं, ओके, क्योंकि भाई बहुत लंबा टाइम है, हमें वन शॉट बनाना है, तो हम डायरेक्ट फॉर्मूला बताते हैं। फॉर्मूला क्या है, कह रहे हैं जो भी ये डिजिट दे रखी होंगी ना, हमें बताना है sum of all four digit number. करना क्या देखो, जैसे टू थ्री फोर एट बना, नंबर क्या टू फोर सिक्स एट है, है ना, टू फोर सिक्स एट है। और क्या नंबर बन सकता है sir, four to six eight बन सकता है। और क्या बन सकता है, सिक्स टू फोर एट बन सकता है। और क्या बन सकता है, सिक्स टू एट फोर बन सकता है। कह रहे हैं जितने भी नंबर बन सकेंगे ना, लगभग हमारे पास चार चार नंबर, चार जगहों वाले चार नंबर बनेंगे, है ना भाई, ये बनेंगे। तो फोर नंबर को फोर जगह पे अरेंज करने का फोर पी फोर तरीका, four factorial, twenty four number बनेंगे। इन ट्वेंटी फोर नंबर का सम क्या होगा ये बताना है। अब ऐसे करके सबका सम करोगे तो पागल हो जाओगे। तो कह रहे हैं इसका एक शॉर्टकट है। क्या रहा क्या शॉर्टकट है, लॉजिक नहीं बताऊंगा भाई अभी, ठीक है, लॉजिक नहीं बताऊंगा अभी, आपको सिर्फ तरीका बताऊंगा। कह रहा है कि दो चार छः आठ ये नंबर है, हाँ, कह रहे हैं इन सबका सम कर ले, सबसे पहले इन सबका सम कर ले। लॉजिक बताने लगा तो बहुत टाइम लग जाएगा, अपन इस बार इस थोड़ी सी चीज को अपन ऐसे याद कर लेते हैं, इन सबको सम कर लेंगे, इसको मल्टीप्लाई कराएंगे अपन। कितने नंबर है, एक दो तीन चार, कह रहे चार है, उसमें से एक माइनस करके इसके फैक्टोरियल से मल्टीप्लाई है। और साथ में कितने नंबर है, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, चार नंबर है। तो कह रहे हैं कि चार नंबर है तो चार बार वन लिखकर उससे मल्टीप्लाई, मतलब एक हजार एक सौ ग्यारह से मल्टीप्लाई, तो इसका आंसर आ जाएगा। लॉजिक क्या है सर, नहीं बताऊंगा अभी, ओके, बहुत कंफ्यूज हो गया आप, छोड़ो उसको। तो इसका उत्तर क्या होगा, देखो ये होगा twenty into four three factorial, twenty into three factorial कितना होता है, six into one one one, तो इसका आंसर आ गया one twenty into one one one, one three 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 two zero. Check कर लेना, यही आंसर आएगा। अब नंबर कुछ भी होते हैं, अगर मान लो यहाँ पे one two three four number होता तो क्या होता, ये सब कुछ तो सेम रहता, चार ही नंबर थे, यहाँ पे one plus two plus three plus four आ जाता। सर अगर one two three four five number होता, इनका बोला था अरेंजमेंट, तो क्या हो जाता, तो one plus two plus three plus four plus five करते, पांच नंबर हो गए हैं तो हम मल्टीप्लाई कराते पांच में से एक माइनस करके इसके फैक्टोरियल से, और पांच नंबर है तो एक पांच बार लिखकर इससे मल्टीप्लाई हो जाता। ओके, तो इस तरीके से होगा, यही एक पैटर्न फॉलो करना है और क्वेश्चन को करना है।
अब आते हैं हमारे नेक्स्ट पार्ट की तरफ, जो कि हमारा हेल्प करता है फॉर चूजिंग एंड सिलेक्शन। अब देखो क्या है ना, अगर आप सिनेरियो बना के काम कर रहे हो ना तो वो तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, बट अगर आप फॉर्मूला बेस पे सोच रहे हो ना कि चलेंगे इसी पे करेंगे, तो यहाँ पे आप अटकते हो। क्यों सर? कह रहे देखो आपको ना ये जज करना बड़ा कंफ्यूजन में लगेगा कि यार सिलेक्ट करना था या अरेंज करना था, मैंने तो गलती से सिलेक्ट कर दिया, करना अरेंज था, अरे अरेंज कर दिया मैंने सिलेक्ट करना था, ये क्या हो रहा है भैया, ये क्या हो रहा है, ये तो लोचा सा हो गया है। ऐसा नहीं करना चाहते हो तो भाई अपन सिनेरियो बनाएंगे, अपने दिमाग में सोचेंगे अच्छा पहला काम ये हो रहा है, दूसरा काम ये हो रहा है, स्पेशल केसेस ऐसे हो रहे हैं, स्पेशल केसेस को प्रायोरिटी देते हैं, फिर उसके बाद में अपन नॉर्मल केसेस पे आते हैं, फिर जिसमें से जिसको अरेंज करना है या चूज करना है वो कर लेंगे, बात खत्म हो जाएगी। ओके, तो इस तरीके से। बट कॉम्बिनेशन क्या बोलता है, कह रहा है कि अगर मुझे एन चीजों में से आर चीजों का सिलेक्शन करना है या उनका कॉम्बिनेशन बनाना है तो उसको लिखते हैं एन सी आर। ओके, जिसका उत्तर होता है ऊपर वाले का फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय में ऊपर माइनस नीचे वाले का फैक्टोरियल, बट साथ में फैक्टोरियल नीचे वाले का भी डिवाइड में जाता है। तो ये फॉर्मूला है, ठीक है। सो अगर मुझे पांच में से दो चीजों को चूज करना है, पांच लोग हैं, मेरे को दो अच्छे लोग निकालना है, मुझे नहीं पता कौन है, वगैरह रैंडम निकालेंगे, तो आंसर क्या आएगा, ऊपर वाले का फैक्टोरियल बाय में फाइव माइनस नीचे वाले का फैक्टोरियल बाय में टू फैक्टोरियल। ओके, ये आंसर आएगा। सो समझो तो क्या होगा, फाइव फैक्टोरियल बाय में three factorial and two factorial. Shortcut भी समझाऊंगा। तो ये आ गया five into four into three into two into one, three factorial आ गया three into two into one, और टू फैक्टोरियल कितना आ गया भाई, टू इंटू वन। इससे ही कट गया, यहाँ से ही कट गया, तो उत्तर आ गया टेन। यस। अब पांच में से दो लोगों को चूज करने का सिंपल तरीका देखो, पांच है, ओके, समझो मेरे को किन्हीं दो को चूज करना है, फर्स्ट चूज सेकंड चूज। अब इसमें अरेंजमेंट से फर्क नहीं पड़ता हमें, पांच में से किन्हीं दो को एक साथ निकालना है तो बेस्ट तरीका है वैसे यही करना, बट फिर वरना हमें क्या करना होगा, पांच में से पहला ये पिक किया, दूसरा ये पिक किया, ठीक है। तो पहला पिक करेंगे हम तो पांच में से कोई एक आएगा पांच तरीके से, और एक तो आ गया है तो एक माइनस हो गया, तो बचे कितने, चार, तो चार में से कोई एक आएगा, ये हो गया हमारा बीस। बट जैसे ही आपने ये किया ना, तो आपने कर लिया कि ये हमारा पर्सन वन है, ये हमारा पर्सन टू है, चिंटू वन चिंटू टू है, बट ऐसा भी तो हो सकता था ये हो, हमें तो चूज से मतलब है अरेंजमेंट नहीं। तो हमने बेसिकली क्या किया है, यहाँ पर दो कंडीशन ले ली कि ये फिक्स हो गया है, बट ये भी हो सकता था, तो दो कंडीशन तो अपन ने फिक्स करी है ना, हमें उसको डिवाइड कराना पड़ेगा। दो कंडीशन, जितनी नंबर ऑफ कंडीशंस उसकी अरेंजमेंट की हो सकती है उसे डिवाइड कराना होता है। तो एक्चुअली में यहाँ पे भी हुआ है, हमने क्या किया है, हमारा पास में एन पी आर क्या होता था, एन फैक्टोरियल बाय में एन माइनस are का फैक्टोरियल। तो अगर ध्यान से देखोगे हमने यहाँ पे क्या किया है, तो ये हमारे टोटल नंबर ऑफ अरेंजमेंट निकले हैं, जैसे यहाँ पे ये निकला था। हमने फिर क्या किया, जितने अरेंजमेंट है उससे डिवाइड करा दो। यहाँ पे अरेंजमेंट कितने होते हैं बेटा, आर फैक्टोरियल होता है। तो जैसे इसको आर फैक्टोरियल से डिवाइड कराओगे तो हमारा फॉर्मूला सिर्फ चूजिंग का रह जाएगा। तो इसलिए बोला मैंने कहा कि ये एन पी आर के फॉर्मूले से बनता है। तो जैसे ये देखा तो हमारा आंसर क्या आ गया भाई, यही आ गया जो चाहिए था। तो हम क्या बोल रहे हैं, देखो कैसे कर रहे हैं, हमारा प्रोसेस ऐसे चल रहा है कि भाई ये क्लास है आपकी चालीस लोगों की, इसमें से ग्यारह लोगों की टीम बनाना है, फिर इनको अरेंज करना है। काम यही होता है, काम यही हो रहा है, यहाँ सिलेक्शन हो रहा है। तो कह रहा है कि आप करोगे कैसे, कह रहा है करोगे ऐसे कि यहाँ से यहाँ सीधा जाएंगे, permutation लगाएंगे, फिर यहाँ से जो अरेंजमेंट करी है ना उसको हटा देंगे, फिर अपना सिलेक्शन, मतलब ये उल्टा घुमाएगा चक्की को कि हम सीधा पहले अरेंज कर देते हैं, फिर उसको डिवाइड कराते हैं, जितने अपन ने अरेंजमेंट कर लेते हैं तो सिर्फ सिलेक्शन का पार्ट पता चल जाएगा। ठीक है, तो ऐसे हमारा ये फॉर्मूला निकल कर आया। बड़ा दिमाग लगाया मैथमेटिशियन ने, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि यार बड़ा डिफिकल्ट होगा सोचना। अब देखो क्वेश्चन क्या है, कह रहे हैं in how many ways I can select three cards out of fifty two cards, fifty two pack card, fifty two pack card. ताश के लिए भाई हमारे पास चार टाइप के कार्ड होते हैं, है ना, तेरह ये, तेरह ये, तेरह ये, तेरह ये, यस, अलग अलग टाइप के। एक हार्ट होता है, एक हमारा ऐसे पान टाइप का होता है, ए भाई पान बना रहा था, ठीक है, एक हमारा ऐसे होता है, यस, और एक हमारा डायमंड शेप में होता है, यस, तेरह तेरह होते हैं हर एक पत्ते, ओके। अब टोटल कितने होते हैं, फिफ्टी टू। कह रहे हैं इन फिफ्टी टू में से कोई सा भी आ जाए, हमें तीन चूज करने हैं। तो कह रहे हैं जैसे वर्ड पता चलता है सिलेक्ट है या चूज है, क्या है या है चूज, तो हमें सीधा करना है फिफ्टी टू में से तीन का चूज करना है। तो फिफ्टी टू फैक्टोरियल बाय में थ्री फैक्टोरियल ये वाले का, और फिफ्टी टू माइनस थ्री का factorial, fifty two minus three का फैक्टोरियल, ये उत्तर आ गया। तो देखो क्या हो गया, फिफ्टी टू फैक्टोरियल बाय में ये कितना हो गया, forty nine factorial and three factorial, that is six. इसकी वैल्यू लिख देता हूँ, थ्री फैक्टोरियल की वैल्यू सिक्स होती है। अब फिफ्टी टू फैक्टोरियल को मैं फोर्टी नाइन फैक्टोरियल में कैसे एक्सपेंड कर सकता हूँ, मैं इसको ऐसे लिखता हूँ fifty two into fifty one into fifty into forty nine factorial लिख सकता हूँ। हाँ सर लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। फोर्टी नाइन फैक्टोरियल यहाँ है और इंटू में six factorial, forty nine factorial से कट गया, इंटू में सिक्स नहीं सिक्स है यहाँ पे, सिक्स फैक्टोरियल नहीं सिर्फ सिक्स है, तो सिक्स से ये क्या कट सकता है, इसको कटे, इसको काट दिया तो यहाँ बचा टू, यस, यहाँ कितना बचा ऊपर में, ऊपर में थ्री पे बचेगा यहाँ पे वन और यहाँ सेवन, इस टू से गया यहाँ गया छब्बीस, तो उत्तर आ गया twenty six into seventeen into fifty. अरे बहुत बड़ा नंबर आ रहा है, twenty six into seventeen into fifty, हाँ तो two two one zero zero इसका उस आंसर हो गया। ओके सर शॉर्टकट बोल रहे थे तो बड़ा लंबा लग रहा है, देखो कैसे करना है शॉर्टकट। कह रहा है फिफ्टी टू सी थ्री निकालना था, बावन और बावन को से छोटे तीन नंबर ले लो, बावन और बावन से छोटे, बावन लिया, उससे एक छोटा इक्यावन, उससे एक छोटा पचास, तो तीन नंबर हो गए। हाँ बावन इक्यावन पचास, तीन नंबर हो गए, बावन है और बावन से छोटे हैं, तीन नंबर। कह रहे हैं इसका मल्टीप्लिकेशन कर दो और इसको डिवाइड करा दो थ्री फैक्टोरियल से। थ्री फैक्टोरियल मतलब कि तीन लेना है और जब तक एक नहीं आ जाता ये आंसर आ जाएगा। देख लो भाई यही आया, यही आएगा, चेक कर लो भाई। तीन से ये गया सत्रह हो गया, यहाँ से ये गया छब्बीस हो गया, चेक कर लो यही बचा था, छब्बीस इंटू सत्रह इंटू पचास, ये पचास है बेटा, तो टू टू वन जीरो ही आ रहा है, ठीक है ना। बढ़िया क्वेश्चन है। ओके एक और भी दूं ऐसी, अगर मैं बोलूँ एट सी थ्री निकालना है तो क्या करूँगा, आठ से छोटे और आठ को मिलाकर तीन नंबर लिखने हैं, इनका मल्टीप्लिकेशन और थ्री के फैक्टोरियल से डिवाइड, तो आंसर आ गया मेरा फिफ्टी सिक्स। ठीक है, यस सर। चलो आगे आगे करो। A C A needs three accountant and ten men apply. In how many ways can the selection take place? दस लोग हैं, सिलेक्ट तीन को करना है, तो टेन सी थ्री हो गया, तो दस नौ आठ, तीन नंबर दस को मिलाकर उसे एक एक कम करके डिवाइडेड बाय थ्री फैक्टोरियल। तीन से गया तीन, यहाँ से गया कितना चार, आंसर आ गया एक सौ बीस। बहुत ओ ये रिपीट हो गया यार, कोई बात नहीं, सेम क्वेश्चन है, छोड़ो। यहाँ पे मैं चेंज कर दूं, आप करके दिखाना। ca को टू अकाउंटेंट चाहिए एंड सेवन लोग अप्लाई करते हैं, तो आपका उत्तर क्या आएगा बताओ। अगला क्वेश्चन मैं आपको करके दिखाता हूँ। Find n plus one C n minus one is equal to forty five. तो कैसे होगा? अब यहाँ पे ना कुछ रूल सिखा रहा हूँ इसको करने के लिए, समझो। N C R is equal to N C N minus R, मतलब अगर मुझे टेन सी टू निकालना है तो वो इक्विवेलेंट है टेन सी एट निकालने के लिए। करके देखें, टेन सी टू का मतलब क्या है, टेन फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय में टू का factorial and ten minus two का फैक्टोरियल। तो क्या होगा, टेन फैक्टोरियल बाय में two factorial and eight factorial. यहाँ से इसको देखो मैं, तो यहाँ से देखो क्या आ रहा है, टेन फैक्टोरियल बाय में eight factorial and ten minus eight का फैक्टोरियल। तो ये भी तो सेम आ रहा है ना, यहाँ आर एच एस भी सेम है लेफ्ट हैंड से। इसका मतलब क्या है, N C R is equal to N minus का एन में से कर दो आर को, तो उसके इक्विवेलेंट है। तो यहाँ पे मुझे इसको सॉल्व करना है, तो ये बहुत डिफिकल्ट हो जाता आपको एन प्लस वन से आगे करते करते इतना निकालने पड़ते, फिर उसको एन माइनस एन फैक्टोरियल से। बट मुझे पता है एक और रूल है कि n plus one C n minus one को मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ कि एन प्लस वन लिखूँ यहाँ पर सी, इसमें से ये माइनस करा दूँ, देखो अब सिंपल हो जाएगा, करो सिंप्लीफाई, एन से एन कैंसिल हो जाएगा, वन माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये हो गया। तो मतलब n plus one C n minus one is equivalent to this one. तो मैंने क्या किया, इसको अब रिप्लेस कर दिया n plus one C two से, which is equal to forty five, है ना भाई, ये इसकी इक्वल था। अब इसकी वैल्यू क्या बताया था, एन प्लस वन लिखो और उससे एक कम कर दो, दो नंबर होने चाहिए, तो ये बन गए, है ना, ये दो बन गए, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन डिवाइडेड बाय टू का factorial, that is two into one is equal to forty five. अब यहां से n plus one into n is equal to forty five into two is ninety. अब ये क्या दिख रहा है मुझे, दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर दिख रहे हैं, एन प्लस वन जस्ट एक बड़ा है एन से, तो क्या मैं नाइनटी को ऐसे लिख सकता हूँ? Yes sir, ten into nine. बड़े वाला बड़े से इक्वेट, बड़े वाला बड़े से इक्वेट, छोटे वाला छोटे से इक्वेट, तो इसका मतलब क्या है, एन की वैल्यू नाइन आ जाएगी। ये है हमारा अच्छे लेवल का धाकड़ वाला क्वेश्चन। ऐसा क्वेश्चन आएगा, कैसे करना है सिखा दिया। आगे, if eight P R is equal to one six eight zero and eight C R is equal to seventy, find the value of R. अभी आपको बताया एन सी आर जो होता है that is equal to N P R by में आर का फैक्टोरियल, बताया था, यस सर। तो आर फैक्टोरियल को मैं बोल सकता हूं एन पी आर बाय में एन सी आर है। एन पी आर कितना है, वन सी एट है, वन सिक्सटी एट है भाई, वन सिक्स एट जीरो है ना भाई। सर एन की वैल्यू क्या है, एट है, देखो एन सेम है ना, यस सर, are same है ना, यस सर, एन और आर सेम होने चाहिए, हाँ सर सेम है, और हमें आर ही निकालना है। अब एट डाल दो यहाँ पे, कोई फर्क नहीं पड़ता हमें, बट पता चल ही रहा है। जीरो से जीरो गया, one six one sixty eight one sixty eight divide by seven, twenty four आ गया। आर फैक्टोरियल ट्वेंटी फोर है, तो ट्वेंटी फोर किसका फैक्टोरियल होता है भाई, फोर का, तो आर की वैल्यू फोर आ गई। तो अब अगला क्वेश्चन है फोर्टीन फाइव, क्या बोल रहा है, committee of five member to be selected from six C A, four C S and five C M A, in how many ways can this be done? If the committee there must be at least one member from each group and at least two chartered accountant. Actually इस क्वेश्चन में हो गई थी थोड़ी सी गड़बड़ी, यहाँ पे अपन ने सात ले लिया था मेंबर, वो तो भाई मतलब बहुत लंबा क्वेश्चन आता है, इतना लंबा क्वेश्चन आने का नहीं है, टाइम बहुत ज़्यादा लगता। फिर अपन ने वो सोचा कि जो प्रैक्टिकल क्वेश्चन है उस पर, और सी एस सी एस दो बार हो गया था तो उसको करेक्ट किया, ठीक है, यस। तो अपने पास है क्या यहाँ पे, अपने पास में पांच मेंबर बनाने हैं, पांच मेंबर की कमेटी बनानी है, सी ए है, सी एस है और सी एम ए है। क्या है भाई, ये लोग हैं, ठीक है, छह ये हैं, चार ये हैं और पांच ये हैं, ओके। बोल रहा है सी ए जो है ना बेटा, वो मिनिमम दो होने चाहिए, at least two chartered accountant होने चाहिए। तो मतलब सी ए जितने भी कमेटी में बनाओगे तो दो तो चार्टेड अकाउंटेंट रखने हैं, और सी एस एक रखना है, सी एम में एक रखना है। तो कमेटी कितने की बनानी है जी, पांच लोगों की, तो टोटल कितने लोग होने चाहिए भाई, पांच होने चाहिए, यस। तो कैसे हो सकता है, मिनिमम मिनिमम तो दो और एक है, तो अपन ने बोला कि लेट सपोज इसका मिनिमम लेते हैं दो, इसका मिनिमम लेते हैं एक, तो टोटल पांच होना चाहिए, दो एक ये ले लिए तो दो इसको लेना पड़ेगा अब ये। यस, और क्या हो सकता है पॉसिबल, कह रहे इसका मिनिमम लेते हैं, इसका इस बार मिनिमम कर लेते हैं, इसमें एक बढ़ जाएगा, ये हो सकता है। और क्या हो सकता है, कह रहे सर जी तीन इसका ले लेते हैं, है ना, इसको बढ़ा देते हैं और इनका मिनिमम मिनिमम लेते हैं, ये हो जाएगा। तो हर बार पांच आ रहा है आ रहा है, और कोई पॉसिबल केस है नहीं होगा, ठीक है। तो अब समझो हमने किया क्या यहां पर, हमने कहा कि छह में से दो चार्टेड अकाउंटेंट को लेना है, तो ये हो जाएगा सिक्स सी टू तरीका। फिर क्या बोला, चार में से एक को लेना है, तो ये हो जाएगा फोर सी वन तरीका। फिर यहाँ पे पांच में से दो को लेना है, तो ये हो जाएगा फाइव सी टू तरीका। इन सबको लेना है तब एक कमेटी बनेगी, ये भी लेना है एंड ये भी लेना है एंड ये भी लेना है, तो ग्रीन वाला मल्टीप्लाई होगा, ये मल्टीप्लाई इससे और इससे होगा। फिर ये हो सकता है और अगला केस, तो और का मतलब होता है प्लस, तो और का मतलब होगा प्लस, तो यहाँ पे मैं लिख दूं इसको, टोटल फाइव था, हाँ था, तो अपना क्या किया यहाँ पे six C two into four C one into five C two, ठीक है। और फिर यहाँ पर इस बार छह में से दो ये इतना ही लिया, यहाँ पर चार में से दो कर दिया इस बार, और यहाँ पर कर दिया फाइव सी टू, तो यहाँ पर इस वाले में होगा six C two into four C two into five C two, और इस वाले में कितना होगा देखो, छः में से इस बार इसमें तीन ले लिया, तो सिक्स सी थ्री इसमें हो गया, इसमें से फोर सी वन और इसमें से फाइव सी वन हो गया, इसमें फाइव सी वन है भाई, ठीक है, फाइव सी वन है, ओके, तभी पाँच होंगे ना, फाइव सी वन है, तो यहाँ हो गया six C three into four C one into five C one. अब ये होगा और ये होगा और ये होगा, और मतलब एडिशन, यस। तो यहाँ पर हमारा कॉम्बिनेशन का भी यूज हुआ और प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिक्स का भी यूज हुआ, ठीक है, और मैथमेटिक्स प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग का भी यूज हुआ। प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिक्स क्या होता है, principle of counting sir, yes. Six C two का मतलब क्या है, छः और पाँच को मल्टीप्लाई कराएंगे दो नंबर को और दो से डिवाइड, टू फैक्टोरियल से डिवाइड। यहाँ पे फोर सी वन का मतलब एक ही नंबर लेंगे चार, वन फैक्टोरियल तो वन ही होता है, ठीक है। फोर सी वन और फोर पी वन हमारा एक ही बात है, फोर के बराबर आएगा, याद रखना, ठीक है। मतलब N C one and N C N C one and N P one हमारा बराबर होता है, याद रखना, ठीक है। फाइव सी टू का मतलब क्या है, पाँच इंटू चार बाय में दो हो जाएगा। सिक्स सी टू का मतलब छः इंटू पाँच इंटू दो अगेन हो गया, यस, इसको ऐड करना है नीचे वाले में से, एंड फोर सी टू मतलब फोर इंटू थ्री बाय में टू हो जाएगा और फाइव सी मतलब फाइव हो जाएगा। यहाँ पर सिक्स सी थ्री मतलब six into five into four by three factorial into four C one मतलब फोर एंड फाइव सी मतलब फाइव। दिख रहा है भाई, थोड़ा सा कैलकुलेशन अपने किनारे में जा रही है, ओके, कोई बात नहीं, हम स्पेसेस बना के यहाँ पे इस वाली कैलकुलेशन को ना यहाँ करूँगा, ठीक है, इधर मैं कर दूंगा, पेन चेंज करके ना डर यहाँ से उठा के यहाँ ले आऊँगा, इसको मैं यहाँ करता हूँ, ओके। थोड़ा सा यहाँ पे एक बार सिंप्लीफाई कर लेते हैं, यहाँ से ये गया तीन बचा, यहाँ से ये गया दो बचा, तो तीन इंटू दो अगेन छः, छः इंटू पाँच तीस, तीस इंटू बीस कितना हो गया, छः सौ हो गया पहले वाला। अगला यस यही होगा ना भाई, पंद्रह दो तीस, तीस इंटू पाँच डेढ़ सौ, डेढ़ सौ इंटू चार इतना हो गया, ठीक है। फिर ये दो से ये गया, यहाँ भी तीस इंटू पंद्रह हो जाएगा, तीस इंटू पंद्रह साढ़े चार सौ, यस तीस इंटू पंद्रह साढ़े चार सौ, ठीक है। फिर अगला छः यहाँ है, छः यहाँ है, कट गया, बीस इंटू बीस चार सौ, तो इन सबका एडिशन ये बन गया, कितना हो गया भाई वन फोर फाइव जीरो, उत्तर आ गया। तो यहाँ पे सीखने वाली क्या चीज़ थी, केसेस बनाना। एक केस ये था, दूसरा केस ये था, तीसरा केस ये था। तो ये ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, धाकड़ लेवल का क्वेश्चन, इसको इसलिए डिक्लेयर कर देते हैं। आगे और क्या बनता है देखो, अच्छा कुछ रिजल्ट्स है, इसको याद रखना है। एक रिजल्ट तो मैंने आपको ये बता दिया। एन सी एन का मतलब क्या है, देखो अगर हमारे को एन लोगों में से एन का सिलेक्शन करना है तो उसका एक ही तरीका होता है। कैसे, एन सी एन का मतलब क्या है, एन फैक्टोरियल को एन माइनस एन फैक्टोरियल से डिवाइड कराओ और साथ में जो नीचे वाला उसके फैक्टोरियल से डिवाइड कराओ। एन फैक्टोरियल से एन फैक्टोरियल कट गया, यहाँ आ गया वन बाय में zero factorial which is one by में वन, उत्तर एक। तो एन में से एन लोगों को चूज करने का मतलब क्या है कि सभी को चूज कर लिया तो एक ही तरीका है भाई, सिंपल सी बात है। तो सेम एन में से जीरो लोगों को चूज करने का तरीका भी वन ही है, एन में से एन लोग एक लोगों को तरीका चूज करने का तरीका कितना हो जाएगा, एन हो जाएगा, ठीक है। यस, ये चीजों को याद रखना। Okay, N P zero and N C zero भी वन होता है और N C one and N P one भी हमारा एन होता है, ये दोनों को भी याद रखना इंपॉर्टेंट बात है। एन सी जीरो बता दिया भाई हमारा वन ही आने वाला है, एन फैक्टोरियल बाय में zero factorial and N minus N zero का फैक्टोरियल, यहाँ से एन फैक्टोरियल बाय में वन इंटू एन फैक्टोरियल हो जाएगा, कट जाएगा, वन आ जाएगा, सेम बात है, ठीक है। अब एक चीज़ को हमने पढ़ा है भाई, ये एन सी आर और N C N minus R भी, ये बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, याद रखना है। आर की वैल्यू जैसे बेटा हमारी जीरो से एन के बीच में होती है, तो सेम तरीके से एक और चीज़ को याद रखना है, एन में से जो आर माइनस कर रहे हैं ना उसकी वैल्यू भी इसके बीच में आएगी। ओके, याद रखना, मैग्नीट्यूड काउंट होता है, ठीक है भाई। ओके यस, ये क्वेश्चन को करो। N plus one C R is, अच्छा ये प्रॉपर्टी देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, इसका रिजल्ट पूरा लिखना नहीं चाहिए था, कोई बात नहीं, लिख दिया। कह रहा है कि अगर मुझे एन सी आर का कॉम्बिनेशन दे रखा है और साथ में एन सी आर से एक छोटे का कॉम्बिनेशन दे रखा है और उनका एडिशन दे रखा है, तो क्या करेंगे? कह रहा है कि इनमें से जो बड़ा है ना उसको पैर में ले लेना और ऊपर वाले अगर दोनों सेम है ना उससे एक बड़ा ले लेना, ये इसके बराबर आता है, इसका यूज आता है। ऐसे आएगा क्वेश्चन आपके पास में कि एट सी फाइव है और एट सी फोर है, आप सॉल्व कर रहे हो, मैं सीधा क्या करूंगा, इनमें से जो सा पैर में बड़ा वो ले लूंगा और आठ से एक बड़ा ये इसके बराबर आंसर आ जाएगा। तो it will save time. तो कुछ प्रॉपर्टीज को हमें ऐसे सेव करना, यूज करने में हेल्प मिलती है।
सेम तरीके से अगर मान लो आपको n minus one P R दे रखा है और इसमें are times of जो ये वैल्यू है सेम है और इसमें से एक कम है, तो इसका आंसर क्या आएगा बेटा, एन पी आर आएगा। ये भी एक बड़ा हो जाएगा और यहां से एक बड़ा, ठीक है ना। सेम समझ में आ गया, क्लियर है। मतलब कि यहाँ पे अपना आर मल्टीप्लाई करा दो और पी कर दो, तो यहाँ पे क्या हुआ भाई, इन दोनों में से कौन सा बड़ा होगा वो आ जाएगा और इससे एक बड़ा हो जाएगा। तो ऊपर वाले की तरह ही है, मतलब ऊपर वाले की तरह लिखूंगा तो ज्यादा बेटर लगेगा आपको, फील आएगी, है ना। अगर मैं बोलूँ कि मुझे एन पी आर दे रखा है और are times of, याद रखना क्या बोला मैंने, R times of, sorry R plus one देना होगा ना फिर, नहीं हाँ आर टाइम्स चलेगा, हाँ आर टाइम्स चलेगा, R times of N P R minus one दे रखा है, अगर आपने कोई ये दे रखा है, हाँ ये वाला जो नंबर है उसका टाइम्स, ठीक है, ये वाला जो नंबर है उसका टाइम्स एक कम वाले को चूज करना है, ठीक है। तो कैसे होगा, कह रहे कि इन दोनों में से कौन सा बड़ा है उसको लेना है, इस, इसको लेना है और ऊपर में एक बढ़ा देना है। तो ये ऐसे भी कर सकते हो, जैसे example eight C eight P three था और three times of eight P two दे रखा है, तो कह रहा है इसको कैलकुलेट करने से अच्छा है आठ से एक ऊपर बढ़ा देना और नीचे में जो बड़े वाला है ना उसको ले लेना, इसके इक्विवेलेंट आ जाएगा, ठीक है। कई बार फॉर्मूले का यूज आएगा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत आता है, फिर पता होना चाहिए। जैसे eleven C two plus eleven C three की वैल्यू क्या होगी, जोन सा दोनों में से बड़ा है थ्री वो ले लेना है, और ग्यारह से बड़ा एक बारह ले लेना है, इसके इक्विवेलेंट इसकी वैल्यू आएगी। सॉल्व करेंगे तो बारह इंटू ग्यारह इंटू दस, तीन नंबर हो गए बारह से लेकर जितना ये है उतने नंबर लेने हैं, और नीचे फैक्टोरियल तीन का डिवाइड, तो यहाँ से गया दो बचा, आंसर आ गया दो सौ बीस। कैलकुलेशन धड़ाधड़ करनी है, ओके। अब बोल रहा है देखो prove that this is equal to this one. कई बार क्या आएगा क्वेश्चन ऐसा आएगा, आया हुआ क्वेश्चन है ये, इसकी वैल्यू बताओ, तो इसका ऐसे कैसे आंसर निकलेगा। देखो मैं इसको तोड़ सकता हूं ऐसे, कोई परेशानी कोई दिक्कत तो नहीं है इसमें। मैंने इसको ऐसे तोड़ दिया, अलग अलग कर दिया, this plus this is equal to two times of this, क्या दिक्कत है, कर सकता हूं ना वैसा। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो ध्यान से, R minus two R minus one, बड़ा कौन सा है आर माइनस वन, दोनों में सेम आ रहा है, यस सर सेम आ रहा है, कह रहे दोनों में सेम आ रहा है तो हम एक बड़ा कर देंगे इसका, तो एन माइनस वन सी बन जाएगा, इन दोनों का कॉम्बिनेशन ये बन गया। अब अगला यहाँ पर आर माइनस वन है, यहाँ आर है, तो बड़ा कौन सा सर जी आर वाला है, n minus two n minus two same है तो एक बड़ा कर देंगे तो ये बन गया इन दोनों का कॉम्बिनेशन, यस। अब ये दोनों में से कौन सा बड़ा है सर जी, आर बड़ा है, ऊपर में सेम है, हाँ जी बड़ा, तो ऊपर वाले का एक बड़ा कर दिया तो ये आंसर आ गया जो कि हमारा डिजायर्ड आंसर है, सिंपल। ओके जी, हाँ जी।
कह रहा अगर N C eleven N C twenty one के बराबर है तो थर्टी थ्री सी एन क्या होगा। देखो ये क्वेश्चन भी अच्छा है, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, इससे कंपेयर करो। ये एन सी इलेवन यहां अलग अलग है, तो याद रखना हमने एक चीज पढ़ी है कि N C R is equal to N C N minus R होता है, और कुछ नहीं हो सकता। अगर पैर में ये अलग अलग आ रहे हैं ना बच्चे, इसका मतलब क्या है कि ये आर हो सकता है, may be R is equal to eleven और एन माइनस are हमारा इक्कीस है। उल्टा भी कर दोगे, नहीं सर हम आर इसको मानेंगे और एन माइनस are हमारा ग्यारह मानेगा, तब भी आंसर एन का सेम आएगा। चेक कर लेना, आप इससे निकालो, मैं इससे निकालता हूँ। मैं बोलता हूँ यहाँ पे मैंने इसकी ग्यारह डाली वैल्यू, इक्कीस हो गया, एन की वैल्यू आ गई है बत्तीस, ठीक है ना। यहां से निकालोगे तब भी बत्तीस आएगा, चेक कर लेना। और बोला गया thirty three C R N. Question देखो ध्यान से क्या बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है थर्टी थ्री सी एन की वैल्यू, एन की वैल्यू बत्तीस निकाल के आंसर बोल दोगे, आंसर तो but thirty three C N बोला है, तो ये बोला है, तो thirty three C thirty two हमें निकालना है। तो thirty C three thirty two निकालने से अच्छा मैं बोल रहा हूँ इसको thirty three C thirty three में से अगर मैं माइनस कर दूं इसको थर्टी टू को, तो ये निकाल लूँ N C N minus R, N C R is equal to N C N minus R कर दिया, तो ये हो जाएगा thirty three C one which is equal to, बोला था ना कि N C one is equal to N, that is thirty three answer. उत्तर में दे रखा होगा इकतीस बत्तीस तैतीस, तो आप बत्तीस टिक करके आओगे, क्वेश्चन पूरा पढ़ा नहीं, क्वेश्चन में ये पूछा था, ये आता है क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है ये भी। Okay, if five fifteen C R is equal to fifteen C R plus three, तो आर सी फाइव बताओ, ये आप करोगे सेम तरीके से। आर की वैल्यू क्या हो जाएगी भाई, R plus R plus three, check कर लेना। देखो अच्छा हमारा अगर ये आर है, ये होगा एन माइनस are, तो एन माइनस are क्या हो गया, आर प्लस थ्री के बराबर, यस ठीक है। एन क्या दे रखा है अपना फिफ्टीन, तो fifteen minus R is equal to R plus three, तो two R is equal to twelve, R is equal to six, ऐसे सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। अच्छा ऊपर से एक और चीज ध्यान देखो, एन सी आर अगर हमारा N C N minus R है तो इसका मतलब क्या है कि इन दोनों का सम जो है ना वो इसके इक्वल है, तो R plus N minus R, yes ऊपर वाले के इक्वल है। तो मतलब यहां से भी मैं डायरेक्टली भी ये लिख सकता था कि R plus R plus three जो है ना बेटा वो सीधा ऊपर वाला जो एन है इसके इक्वल है, तो यहां से भी ये निकलता है ना, समझ रहे हो कि हमारा एक और दूसरा यहां दोनों का सम जो है ना ऊपर वाले के इक्वल है, तो ये भी बोल सकते हो। ओके ठीक है भाई, यस सर। अब जो मैंने आपको बोला था ना कि एक फॉर्मूला बताना रह गया है, जो वन से जीरो वाला क्वेश्चन था उस पर बात कर रहा है। क्या कह रहा है, कह रहे कि अगर मान लो हमारे पास में टोटल एन थिंग्स है, ओके टोटल एन थिंग्स है, एन थिंग्स में से हमें अरेंज करना है एन को, तो क्या तरीका होगा, एन फैक्टोरियल है ना, एन पी एन हो जाएगा। एन थिंग्स में से एन को अरेंज करने का तरीका कितना हो जाएगा, एन पी एन। बट उसमें क्या एक ट्रबल है कि इसमें से एन वन थिंग्स एक टाइप की है, मतलब सेम टू सेम है, ditto copy paste, N two type type एक का है, एन थ्री एक का है। तो कह रहा है कि ऐसा है तो आप एक काम करो, आपका जो आंसर आएगा ना एन थिंग्स में से एन को अरेंज करने का, एन को अरेंज करने का वो हो जाएगा N P N that is n factorial by में एन वन का फैक्टोरियल अगर वो सेम है, एन टू का फैक्टोरियल एंड एन थ्री का फैक्टोरियल, ये डिवाइड में, यही बताया था है ना। तभी तो हमने वन सारे सेम थे तो फाइव फैक्टोरियल से डिवाइड कराया था, पांच वन थे, और जीरो सारे सेम थे तो थ्री फैक्टोरियल से डिवाइड कराया था, जो भी आंसर आया था। तो ये याद रखना है। ओके, कह रहे थे number of permutation of n things taken r at a time when each thing may be repeated r times in an arrangement. Yes, question ध्यान से पढ़ो। हमारे पास में एन थिंग्स है, मान लो अपने पास जैसे एक नंबर्स वाला गेम खेलते हैं, ठीक है, वन टू थ्री फोर, चार नंबर है, हमें तीन नंबर का बेसिकली are ये हो गया और एन ये हो गया, हमें तीन नंबर का बताना है, बट इस जगह पर अगर वन आ गया तो दोबारा वन आ सकता है, दोबारा टू आ सकता है, मतलब नंबर ऐसा भी बन सकता है, नंबर ऐसा भी बन सकता है, नंबर ऐसा भी बन सकता है और नंबर ऐसा भी बन सकता है, नंबर ऐसा भी बन सकता है, नंबर ऐसा भी बन सकता है, नंबर ऐसा भी, मतलब कोई कितनी बार भी आ जाए फर्क नहीं पड़ता हमको। तो कितने टाइप से अरेंजमेंट होगा, तो कह रहा है देखो बहुत सिंपल तरीका है भाई, यहाँ पे समझो चार नंबर है तो मतलब चारों में से कोई भी एक यहाँ पे आ सकता है, फिर अगले वाले में कोई कम नहीं हुआ, दोबारा चारों में से कोई एक यहाँ आ सकता है और दोबारा चारों में से कोई एक यहाँ आ सकता है। तो आंसर क्या होगा, four into four into four that is four की पावर थ्री। तो अगर मान लो ये एन होता और हमारे पास प्लेसेस are होते तो हमारा एन की पावर are answer आ जाता। यही बोल रहा है कि एन थिंग्स are जगह पे प्लेस करनी है और एन में से कोई भी कितनी बार रिपीट कर ले फर्क नहीं पड़ता। तो हम बोल रहे हैं कि इसको एन की पावर are से आंसर डायरेक्ट निकाल सकते हो। ओके, अभी क्वेश्चंस में आऊंगा, ये कुछ एक दो चीजें और सीख रहे हैं। Combination of n different things taken some or all at the time r. N things है, ठीक है, some or all things, n things taken at a time. Okay, तो इसका मतलब क्या है कि हमें हमारे पास एन थिंग्स है, ठीक है, जैसे अपन बोल रहे हैं बर्थडे पार्टी में लोगों को बुलाना है, ठीक है भाई, आपने बर्थडे पार्टी में लोगों को बुलाना है। अब हमारे पास में बर्थडे पार्टी का यही हिसाब है कि भाई एक बंदा भी आए तब भी बर्थडे पार्टी हो जाएगी, दो बंदे आएंगे तब भी बर्थडे पार्टी हो जाएगी, तीन हो जाएंगे। आपके पास दस दोस्त हैं, ठीक है, टेन फ्रेंड्स हैं। हम बर्थडे पार्टी कब करेंगे, एक भी आ जाए, ठीक है, तो दस में से एक भी आ जाएगा तब भी बर्थडे पार्टी मान लेंगे, और दस में से दो आ जाएगा तब भी बर्थडे पार्टी मान लेंगे, दस में से तीन आ जाएगा तब भी बर्थडे पार्टी है, चार आ जाएगा तब भी बर्थडे पार्टी है, और अगर दस के दस आ गए तब तो जबरदस्त बर्थडे पार्टी है, बर्थडे पार्टी हो रही है। तो हमारे अरेंजमेंट क्या हो गया, दिस भी हो गया और मतलब प्लस ये भी हो गया और मतलब ये भी हो गया, मतलब हमें सिलेक्ट करना है कि यार एक दोस्त को बुलाएंगे तब बर्थडे पार्टी, दो को बुलाएंगे तो भी बर्थडे पार्टी। तो बर्थडे पार्टी के सारे तरीके कितने हो गए भाई, एन क्या है टेन, तो उनमें से एक को सिलेक्ट करेंगे चलेगा, दो को सिलेक्ट करेंगे चलेगा, तीन को सिलेक्ट करेंगे चलेगा। तो मतलब अलग अलग केसेस बन रहे हैं। तो सम का मतलब क्या है कि या तो कुछ को सिलेक्ट कर लो, या थोड़े ज्यादा को कर लो, या थोड़े और ज्यादा को, या सारों को कर लो, सारों को कर लो तो चलेगा। तो कह रहे इसका ना डायरेक्ट फॉर्मूला होता है क्या, कह रहे अगर आपने वन से शुरू करी है गिनती, ठीक है, टू भी किया, थ्री भी किया, फोर किया, ऐसे नेचुरल नंबर बढ़ाते गए और ऊपर में सेम नंबर चल रहा है, तो आपका आंसर आएगा टू की पावर टेन माइनस का वन, ठीक है। सो मतलब अगर आपका जैसे आया ना N C one plus N C two plus N C three plus N C N, तो इसका आंसर आएगा टू की पावर एन माइनस वन, मतलब ऊपर वाला एन सेम है और नीचे में गिनती चल रही है one two three four five six seven eight nine ten ऐसे, ठीक है। और इन केस ये माइनस वन पता क्यों हो रहा है, ये माइनस वन पता क्यों हो रहा है, minus one sir minus one क्यों हो रहा है, एक केस होता है यहाँ पे हमारा वो छूट गया है टेन सी जीरो वाला, जिसकी वैल्यू वन होती है, ठीक है। एक्चुअली ये पूरे की वैल्यू होती है टू की पावर एन, ठीक है। तो यहाँ पर होती है, अगर इस पूरे की वैल्यू यहाँ पे अगर एन सी जीरो ऐड करता है उसकी वैल्यू होती है टू के पावर एन। बट एक केस हमने ये वाला रिमूव किया यहाँ से, इसको उठा के इधर ले गया जिसकी आंसर वन था तो माइनस वन कर दिया। कौन सा केस हमने हटा दिया यहाँ से, एन सी जीरो वाला, ये ऐड करना था, इसको उठा के हम यहाँ ले गए जिसकी वैल्यू माइनस वन है, ठीक है। ये हटाने की वजह से हमारा वहां पे माइनस वन आता है, ये पता होना चाहिए, कई बार क्वेश्चन में अटकता है। अच्छा, ये भी हमारा डायरेक्ट फॉर्मूला, ये कुछ फॉर्मूलाज अपने को याद करने पड़ेंगे यार, मैं इसको अभी एक्सप्लेन नहीं कर सकता, लाइव क्लासेस में पूरा समझाता हूँ, ठीक है। कैसे बनता है वो बताता हूँ, बट अभी थोड़ा सा हमारे को शॉर्टकट में याद करना पड़ेगा। Combination of n things taken sum or all at a time when n one things are alike of one kind, n two things are alike और ऑफ वन काइंड। अभी हमने permutation देखा था भाई, permutation की देखा था ना, अब हम कॉम्बिनेशन देख रहे हैं किसका भाई, हमारे पास में let suppose N one things है, एन टू थिंग्स है और एन थ्री थिंग्स है, इन सारी थिंग्स का सम जो है ना वो एन है, ठीक है। ये याद रखना, ये इंपॉर्टेंट बात है, इन सारी चीज़ों का ना सम एन है और हमें इन सब को अरेंज करना है, इन एन को एन को अरेंज करना है, इसकी कंडीशन ये है। अब एन वन एक टाइप की है, एन टू एक टाइप की है, एन थ्री एक टाइप की है। जैसे अपने वंस और जीरोस है ना भाई, मेरे को वन है और जीरोस है, ठीक है, मुझे उनको अरेंज करना है, या सॉरी मुझे उनको सिलेक्ट करना है, मुझे उनको सिलेक्ट करना है। तो मुझे अगर उनका सिलेक्शन करना है ना बच्चे, यस, सो मैं कितने तरीके से कर सकता हूँ, बट सिलेक्शन ऐसे करना है, मैं एक का भी करूँ या दो का भी करूँ, तीन का भी करूँ, चार का भी करूँ, चलेगा। मतलब हमारे पास में let suppose जैसे पांच वन है और दो जीरो तीन जीरो है, ये वाला क्वेश्चन याद है? हाँ, मुझे अब सिलेक्शन करना है, permutation नहीं करना, अरेंजमेंट नहीं करना, सिलेक्शन करना है। बट कंडीशन क्या है, मैं चाहूँ तो एक वन ले लूँ चलेगा, मैं चाहूँ तो दो वन ले लूँ चलेगा, मैं चाहूँ तो तीन ले लूँ तब भी चलेगा, या फिर मैं दो जीरो ले लूँ या मैं तीन जीरो ले लूँ, ठीक है, कुछ भी कर लूँ चलेगा। वन और सम, जैसे ये था ना कि एक ले लो, दो ले लो, तीन ले लो चलेगा, तो ऐसे ही यहाँ पर है। बट इस केस में कंडीशन क्या, सारे एक एक टाइप के हैं, दूसरे दूसरे टाइप के हैं। तो कह रहे जितने टाइप के पहले है ना, पांच टाइप के, उसमें एक ऐड कर दे, तो इतने टाइप से हो सकता है। कैसे सर समझो, कैसे हो सकता है ऐसा? कह रहे आपने वन है, इसको मैं समझाता भी हूँ, ठीक है, पांच वन है, तो आपने एक लिया, ये दूसरा लिया, तीसरा लिया, चौथा लिया, पांच लिया, तो पांच तरीके हो गए। या एक लूंगा, या दो लूंगा, या तीन लूंगा, या चार लूंगा, या पांच लूंगा। मैं मैंने ये चूज किया है, या कोई नहीं लूंगा, तो टोटल कितने तरीके हो, छह। तो वन ऐड क्यों किया, क्योंकि पांच तरीके एक चूज करने के, दूसरे दो चूज करने के, तीन तरीके चूज करने के, चार चूज करने के, पांच चूज करने के, और कोई नहीं चूज करने का छठा भी तरीका है, तो इसका पांच प्लस एक हो गया, ठीक है ना। फिर तीन जीरोस थे, सेम एक जीरो चूज करेंगे, दो जीरो चूज करेंगे, तीन जीरो चूज करेंगे, या कोई नहीं चूज करेंगे, तो चार तरीके हो जाएंगे, तो तीन प्लस एक, ठीक है ना। बट इसमें से हमारा ऐसा कोई केस नहीं है कि कोई भी चूज नहीं किया, ना कोई वन ना कोई जीरो, तो उसको हटाना पड़ेगा, तो ये आंसर आ गया। सिमिलरली अगर हमारे पास एन वन चीजें हैं, एन टू चीजें हैं, एन थ्री चीजें हैं, जो कि टोटल हमारा एन बनाती हैं, और मुझे चूज ऐसे करना है कि एन वन में से कोई कर लो या एन टू में से कर लो या एन थ्री से, आप चाहो, बट कुछ ना कुछ तो चूज करना है। तो इसको चूज करना या ना करने के इतने तरीके हैं, इसको चूज करना और ना चूज करने के इतने तरीके हैं, इसको चूज करना और ना करने के इतने तरीके हैं। बट हमारी श्योरिटी है कि सारे के सारे जो है ना वो उनमें से कुछ तो चूज होना चाहिए, तो एक कोई चूज नहीं हुआ उसको हटा दिया, तो ये हमारा इसका केस बन जाता है। ओके, तो ऐसे ये फॉर्मूला निकल कर आया। कह रहे if we have to select the combination such that R one things to be selected from N one and R two from N two, तो उसका क्या होगा? तो सिंपल है भाई, हमारे पास एन वन चीजें पड़ी हैं, मुझे चाहिए कि इनमें से मुझे आर वन वाली चाहिए, तो मैंने इसको चूज कर लिया। फिर मेरे पास एन टू चीजें पड़ी हैं, मुझे चाहिए कि इसमें से are to और ये भी करना है एंड ये भी करना है, एंड करना है तो मल्टीप्लाई कर दिया, सिंपल आंसर आ गया। तो ये फॉर्मूला तो हमने यूज भी कर लिया ये वाला, ठीक है। ये दो फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है मेन, इसके ऊपर मैं देखा नहीं है, इस पर क्वेश्चन आता है। ओके ठीक है भाई, यस सर, इस पे क्वेश्चन नहीं आता है, क्लियर है। देखो क्वेश्चन देखो, इन सारों पे हम क्वेश्चन देखेंगे और अच्छे से क्लैरिटी मिलेगी। How many different permutations are possible for the letter mathematics. अब मैथमेटिक्स में देखो एम है, ए है, टी है, एच है, ई है। एम दोबारा आ गया, एक साथ रख दो, जो दो बार आ रहा है एक साथ रख दो। ए दो बार आ गया, ए दोबारा आ गया, ठीक है। फिर टी दोबारा आ गया, आई सी एस। तो दो बार एम है, दो बार ए है, दो बार टी है, फिर H E I C S. तो कैसे करेंगे देखो, लेटर कितने हो गए, छह सात आठ नौ दस ग्यारह। हमें ग्यारह लेटर को अरेंज करना है, तो ग्यारह लेटर को अरेंज करने के कितने तरीके, ग्यारह फैक्टोरियल। बट बकर क्या हो गई कि हमारे पास में एम जो है वो दो बार है तो टू फैक्टोरियल से डिवाइड, ए जो है वो दो बार है वो टू फैक्टोरियल से डिवाइड, टी जो है वो हमारा दो बार है वो टू फैक्टोरियल से डिवाइड। तो ये आपका उत्तर हो जाएगा, सॉल्व नहीं करने की जरूरत, इतना भी यहाँ लिखेंगे तो चलेगा, ठीक है। सो, या फिर इसको ऐसे लिख सकता हूँ ग्यारह factorial two into two into two eight, तो ये अपना आंसर आ गया। ओके क्लियर है, तो ऐसे आप लिख सकते हो फिफ्टी का answer. Rajesh is planning Christmas party, in how many ways he can invite his eleven friend for the party. यही क्वेश्चन कराया था आपको, ठीक है भाई। राजेश के ग्यारह दोस्त है, वो चाहे तो एक को भी ना बुलाए, या है ना, एक को भी ना बुलाए तो पार्टी नहीं होगी, बट एक को तो बुलाना पड़ेगा, पार्टी करनी है भाई उसको, मिनिमम एक दोस्त का पार्टी होती है ना, वन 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 पार्टी, ठीक है। वो तीन दोस्तों के साथ बुलाएगा, जब मिल बैठेंगे तीन यार, मैं, आप और रमेश, राजेश, ठीक है। फिर वो बुला लेगा तीन को, फिर वो बुला लेगा चार को, फिर पाँच को, फिर छः को, एंड सो ऑन। कितने लोग मैक्सिमम भाई, ग्यारह दोस्त है, ग्यारह के ग्यारह को पार्टी हो सकती है। तो ये वाला कॉम्बिनेशन अभी हमने देखा ना, इसका फॉर्मूला क्या था बेटा, इसका फॉर्मूला था दो की पावर जो ऊपर है ये लगाओ, माइनस कर दो एक, ठीक है। क्वेश्चन आता है भाई इस पे, इंपॉर्टेंट है ये। By how many different ways you can take ten donuts, six waffles and eight pastries from your pantry for the picnic. अब मुझे अरेंजमेंट नहीं चाहिए, मुझे चाहिए कॉम्बिनेशन। दस डोनट है, छह वॉफल्स है, आठ एक है, तो ये दस डोनट एक टाइप के है ना, आठ वॉफल एक टाइप के है ना, और छह छह वॉफल एक टाइप के है ना, और आठ पेस्ट्री एक टाइप की है। भूख लग गई यार खा, खाने का नाम देख के। कह रहा कि कुछ भी ले जाओ और कुछ भी नहीं ले जाओ, हम लेके सब कुछ जाएंगे। नहीं बेटा, मान के चलो कुछ ले जाएंगे, पेंट्री है ना अपनी, है तो अपनी चीज, बाद में भी तो खा सकते हैं। कह रहा कुछ ले जाएंगे, हो सकता है कुछ ना ले जाए। तो अब मान लो एक ले जाएंगे, दो ले जाएंगे, तीन ले जाएंगे, दस ले जाएंगे, तो इसके दस तरीके, नहीं लेके गए तो एक तरीका, तो ये हो गया इसका मल्टी तरीके कि भाई इतने तरीके से मैं इसको चूज कर सकता हूँ। अब ये छह है, मैं एक ले जाऊँ, दो ले जाऊँ, तीन ले जाऊँ, चार ले जाऊँ, पांच ले जाऊँ, छह ले जाऊँ, छह तरीके, एक भी नहीं लेके गया तो ये तरीका। सेम यहाँ पे भी इसके इतने तरीके हो जाएंगे। ये करना है एंड ये करना है एंड ये करना है, बट कोई ना कोई तो कुछ लेके जाएंगे, तो एक तरीका माइनस जहां कुछ नहीं लेके गए, तो ये इसका आंसर आ गया, that is eleven into seven into nine minus one. कितना हुआ भाई जल्दी से बताओ। यहाँ हो गया eleven into seven into nine minus one, six ninety two, fifty two का ये आंसर आ गया। अभी बस खत्म होने वाला, फिर हम लास्ट ईयर क्वेश्चन को देखेंगे। The number of ways in which n things, nine things can be divided into two group containing two, three and four items. बोला था ना, देखो नो थिंग्स है, हमारे को इसको दो, तीन और चार के ग्रुप में तोड़ना है। अब समझो कैसे तोड़ेंगे। तोड़ना है सिर्फ हमें इसको सिलेक्ट करना है। पहले नौ में से दो करने हैं, इतने हो गए। अब नौ में से दो कर लिए तो नौ में से दो लोग चले गए, कोई भी दो चले जाए हमें क्या मतलब, कितने बचेंगे सात। कह रहे सात में से अगले तीन करने हैं, ये हो जाएगा, यस। फिर अब सात में से भी तीन चले गए तो बच्चे कितने बेटा, चार बच गए, यस चार बच गए। तो अब चार में से चार करने हैं सिलेक्ट, तो ये हो गया आंसर। नौ में से दो सिलेक्ट करने के तरीके, नाइन इंटू एट, टू से डिवाइड है ना, टू फैक्टोरियल से डिवाइड। सात में से तीन करने के सात छः पाँच, तीन नंबर लिखेंगे सात और सात से कम, और फिर थ्री फैक्टोरियल से डिवाइड। फोर सी फोर अभी बताया इसकी वैल्यू वन होती है, N C N is equal to one, yes choose करके देख लेना यही आएगा। यहाँ से गया फोर बचा, थ्री टू टू से सिक्स कटा, ठीक है, तो कितना हो गया भाई हमारा उत्तर आ गया है nine into four into seven into five, one two six zero है ऑप्शन, ये रहा।
ठीक है भाई, बढ़िया। Yes, the number of ways a person can contribute to a fund out of one ten rupees note, one five rupees note and one two rupees note and one one rupee note. उसको फंड में कंट्रीब्यूट करना चाहता है वो भाई, ठीक है, बढ़िया इंसान है। अब वो चाहे तो दस रुपए का नोट करे या ना करे, दो तरीके हैं, टेन रुपीज का नोट करना है या नहीं करना है, है ना, यस और नो। टेन वाला चाहे तो वो फाइव रुपीज का नोट जो है वो करे या ना करे, चाहे तो वो टू रुपीज का नोट करे या ना करे, वन रुपी का नोट करे या ना करे, ये हो जाएगा। तो कितने तरीके हैं भाई? दो तरीके, इसके दो तरीके, इसके दो तरीके, इसके दो, इसके माइनस एक, माइनस एक क्यों? कुछ तो करना है। तो अगर सारे नहीं किए, सारा जो ये केस है ना एन एन एन, तो ये हटा दिया हमने, तो उत्तर कितना आ गया? सोलह माइनस एक that is पंद्रह। उत्तर का है। अरे बहुत सिंपल है भाई, बहुत सिंपल है, कुछ नहीं है ज्यादा। उत्तर बताओ जल्दी से, अभी बताया फॉर्मूला क्या, क्या है ये? सी वाला, यस। आगे ये देखो वापस से अभी फॉर्मूला बताया, क्या फॉर्मूला है ये वाला, है ना, एन से एन तक की गिनती चल रही है, एक दो तीन चार पाँच छह सात, और ऊपर में एन चल रहा है, तो एन सी एन यहाँ पे क्या होगा, अगर यहाँ एन सी जीरो ऐड कर देता ना तब मैं लिखता टू की पावर एन, बट यहाँ एन सी जीरो नहीं होगा तो यहाँ टू की पावर एन माइनस वन हो जाएगा, ठीक है, okay. If there are forty guest, अब आ गए हैं हम लास्ट ईयर क्वेश्चन पर, हमारा चैप्टर होता है समाप्त। अब करेंगे बस प्रैक्टिस और दिखाऊंगा कितना इजी पेपर आता है। बस जो कंसेप्ट बताया है, जिस तरीके से बताया है, जितना बताया उसको पढ़ लो, समझ लो और जबरदस्त तरीके से खुद से क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो। हाँ, खुद से क्वेश्चन प्रैक्टिस करना इंपॉर्टेंट है। एटलीस्ट पाँच से छः लास्ट ईयर के क्वेश्चन जो है वो करने हैं, ठीक है। पाँच से छः क्वेश्चन नहीं, पाँच से छः लास्ट ईयर में जो क्वेश्चन आए हैं उसको करना है, ठीक है। एटलीस्ट कर लो यार, बढ़िया रहेगा, ठीक है। और अगर पॉसिबल है तो इंस्टीट्यूट के मटेरियल के क्वेश्चन, अगर टाइम परमिट कर रहा है तो करेगा नहीं वैसे अभी के टाइम पे तो, अगर आप दिसंबर में दे रहे हो एग्जाम, पर ठीक है, थोड़ा बहुत तो करना पड़ेगा मेहनत। <clears throat> If these are forty guest in a party, if there are forty guest, these लिख रहा, देयर लिख रहा था, in each guest, if each guest takes a shake hand with the all the remaining guest, then the total number of handshakes कितने हुए? समझो, अब प्रैक्टिकली सोचो, चालीस लोग हैं, हैंडशेक करने के लिए कितने लोग चाहिए? क्या आप अपने हाथ से हैंडशेक कर सकते हो? हैंडशेक माना जाएगा सर, ऐसे तो हम जोकर के लाएंगे। हैंडशेक के लिए कितने लोग चाहिए? एक इंसान यहाँ, एक इंसान यहाँ, एक इससे ये हाथ मिलाएगा, ये हाथ मिलाएगा, काम बन गया। तो चालीस में से एक हैंडशेक कराने के लिए मुझे दो लोग चाहिए, तो टोटल कितने लोग हो जाएंगे? चालीस में से दो लोगों को चूज करने के इतने टोटल तरीके हो जाएंगे। एक हैंडशेक कराने के दो तरीके, चालीस में से दो लोगों को ऐसे हैंडशेक कराने के फोर्टी सी टू तरीके। तो आंसर क्या आया बेटा? Forty into thirty nine by two, That is one nine, कितना हो गया भाई, thirty nine into two, seven eighty, sorry seven eighty. थोड़ा सा कैलकुलेशन मिस्टेक में पता नहीं कहाँ चल सोच रहा था, ठीक है चलेगा। तो आगे अब अगला, in how many ways that the crew of eight boarded eight be boarded eight be arranged, crew of an eight be arranged so that if three of crew can row only on a stroke side and two of the other side। समझो हमारे पास में ये क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है, ये बोट की बात हो रही है, बोट की बात हो रही है। अपने को बोला गया ऐसे चलती है बोट, चार लोग यहाँ बैठेंगे, चार लोग यहाँ बैठेंगे, करी कभी ऋषिकेश में ऐसा करी थी मैंने, वहाँ पे सिखाया था, चार यहाँ बैठेंगे, चार यहाँ बैठेंगे, ओके, और रो करेंगे। बट इसने क्या बोला, अब देखो क्या बोल रहा है कि हमारा बोल रहा है क्रू कि भाई तीन जो है ना वो एक तरफ आएंगे, मान लो इन चार में से तीन जगह एक ने ऑक्यूपाई कर दी, तो चार में से तीन का अरेंजमेंट कर दिया, तो चार में से तीन जगह पे अरेंजमेंट कर दिया, किन्हीं भी तीन जगह पे हो गया, ठीक है, ओके। मान लो एक अरेंजमेंट, दो अरेंजमेंट और तीन अरेंजमेंट, ऐसे हो गया चार में से, और दो एक अदर साइड पे आएंगे, तो इन चार में से दो एक आ, लोगों ने ऑक्यूपाई कर लिया पहले, तो मान लो यहाँ और यहाँ कर लिया, तो अरेंज कर रहा है ना, तो कोई भी दो अरेंज कर दिया, फोर पी टू। अब बची कितनी जगह, एक, दो और तीन, तो इन तीन में से तीन जगह पे अरेंजमेंट तीन लोगों का हो जाएगा। फोर पी थ्री कितना होता है, four into three into two. अच्छा कंफ्यूजन क्या होगी, पी और सी को ध्यान रखना। जब पी की बात करते हैं तो हम यहाँ पे नीचे में कुछ डिवाइड नहीं करते हैं, और जब सी की बात करते हैं तो डिवाइड होता है सीधा। फोर पी थ्री का मतलब क्या है कि भाई चार तीन और दो, चार से हम कम करते रहेंगे और तीन नंबर जितने नीचे लिखे हैं उतने मल्टीप्लाई में। फोर पी टू मतलब four into three, three P T three मतलब three into two into one, ये उत्तर हो गया। तो कितना हुआ भाई, twenty four into twelve into six, one seven two eight, ये आंसर आ गया, ठीक है ना। यस क्लियर है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। Five boys and three girls are to be seated together such that no two girls are together. देखो तीन लड़कियां हैं, दो कोई साथ नहीं बैठनी चाहिए। अलग टाइप से क्वेश्चन कराया था इसलिए बोल रहा हूँ प्रैक्टिस करोगे तो हो जाएगा। यहाँ पे कैसे बताया था मैंने, पांच बॉयज को बिठाओ, ठीक है, boy one, boy two, boy three, boy four and boy five, ones and zeros वाला, बट वहाँ पे वंस और जीरो सेम थी, यहाँ अलग अलग है, ठीक है। अब गर्ल के लिए पोजीशन ये बचेंगी, ठीक है, ये पोजीशंस हैं, ठीक है भाई, इनमें से किसी जगह पे एक साथ नहीं बिठाना है, अलग अलग बिठाना है। तो भाई इसका मतलब क्या है कि तीन लड़कियों को इन छह में से किसी एक जगह पे बिठा सकते हैं हम, यस, तो सिक्स में से तीन जगह का ये अरेंजमेंट हो गया। और पांच बॉयज को यहाँ पे अरेंज कर सकते हैं फाइव पी फाइव से। फाइव पी फाइव क्या होता है भाई हमारा, फाइव फैक्टोरियल, और सिक्स पी थ्री कितना हो जाएगा, six into five into four into five factorial. Five factorial कितना होता है भाई, वन ट्वेंटी। कितना आंसर है जल्दी बताओ, जल्दी से फटाफट से बताओ। One twenty into one twenty आ जाएगा, I think ऊपर वाला आंसर आएगा। This is the right answer. Yes, seated है ना, सीटेड का मतलब ये सीटेड वर्ड ना हमेशा अरेंजमेंट को रिप्रेजेंट करता है। ओके, मैंने रिकन्फर्मेशन के लिए अपने आप दोबारा से सोच के देखा, मैं कुछ गलती तो नहीं कर रहा, नहीं सही जा रहा है। चलो, out of six boys and four girls, find the number of ways for selecting five member committee in which there is exactly two girls. Exactly दो लड़कियां होनी चाहिए भाई, एग्जैक्टली दो लड़कियां होनी चाहिए तो लड़के तीन होएंगे भाई। कमेटी बनानी है, बोला टोटल पांच है, ठीक है, बॉयज हैं और गर्ल्स हैं। यस, बॉयज कितने हैं टोटल? छः हैं, लड़कियां कितनी हैं? चार हैं, और एग्जैक्टली दो लड़कियां होनी चाहिए। लड़के कितने होंगे भाई? तीन होंगे ना, तभी पांच की कमेटी बनेगी, सिंपल सी बात है। तो छह में से तीन बॉयज को चूज करना है, कमेटी बनानी है, पहले कौन सा आ रहा है बाद में कौन सा आ रहा है फर्क नहीं पड़ता। चार में से दो को चूज करना है, ये भी करना है एंड ये भी करना है। यस, तो आंसर हमारा कितना हो गया? Six into five into four. अब क्या है जी, सी है, तो यहाँ पे तीन का फैक्टोरियल डिवाइड होगा और यहाँ पे फोर इंटू थ्री बाय में three into sorry two into one. ये इससे कटा, ये यहाँ से कटा, कितना आ गया? एक सौ बीस आ गया, twenty into six. There are ten flight operating between city A and city B. The number of ways in which a person can travel from city A to city B and return from a different flight. Question ध्यान सुनो, दस फ्लाइट जाती हैं, ओके, दस फ्लाइट जा रही है, ठीक है भाई, दस फ्लाइट जा रही है, यस, ठीक है भाई, ऐसे दस फ्लाइट जा रही है। कह रहा है एक दस इधर से जाती है तो दस इधर से भी आएंगी, बट जिसमें इधर में जाएगा तो इधर में अलग से आएगा, इधर में वापस रिटर्न जब आएगा तो ये अलग फ्लाइट से आएगा। तो ये पूछ रहा है भाई कि कितने तरीके से हो सकता है। भाई सिंपल सी बात है कि दस में से दो अलग अलग प्लेन को चूज करना है तो टेन सी टू हो जाएगा। सिंपल सी बात है ना भाई, दस में से किसी दो को अलग को चूज करना है, यस, चूज करना है, अरेंज करना है, अरेंज करना है। क्यों सर? कह रहे देखो ऐसा भी तो हो सकता है फ्लाइट वन को आपने यहाँ चूज किया, फ्लाइट टू को यहाँ, ऐसा भी हो सकता है फ्लाइट टू यहाँ हो गई, फ्लाइट वन यहाँ हो गई, ये तो अलग अरेंजमेंट है। तो हमें अरेंज करना है बेटा, तो सोचना बड़ा जरूरी है क्योंकि सिलेक्ट नहीं करना, ट्रेवल पूछा है तो अरेंजमेंट है। फ्लाइट वन फ्लाइट टू यहाँ, यहाँ से गया यहाँ से आया, जाना और आना अलग अलग माना है ना, हाँ यहाँ जाना आना अलग अलग हो जाएगा, ठीक है, तो अरेंजमेंट करना है। टेन पी टू आंसर आएगा, that is ten into nine, that is ninety. ऐसे भी सोच सकते थे कि भाई जाने के तरीके दस है, आने के तरीके जो यहां पर आ गया वो नहीं हो सकता, बचा नाइन, तो हमारा नाइनटी आंसर आ गया। यस, तो मैंने भी एक्चुअली में पता है, मैं आपको सच सच बताता हूँ, झूठ क्यों बोलना, मैंने भी यही सोचा कि यार मेरा दिमाग दौड़ रहा है यार, यहाँ पे दस तरीके बनते हैं, यहाँ नौ तरीके बनते हैं, तो मेरा principle of math principle of counting में दिमाग चलता रहता है।
मैंने कहा कि यार फॉर्मूला में तो दिख रहा है यार टेन सी टू होना चाहिए, बट टेन सी टू लग तो नहीं रहा यार, यहाँ दस है, यहाँ पे नौ है, यहाँ पे इसका मतलब क्या, ओहो मैंने गलती से अरेंजमेंट करना था, कर दिया सिलेक्शन। अपने आप दिमाग दौड़ेगा। तो ये और ये पैरेलली चलाओ, छोटे क्वेश्चन में तो एटलीस्ट चलाओ, ठीक है। तो आंसर अपना नाइन्टी आएगा। ओहो यहाँ ऑप्शन नहीं था तो बच गया, ठीक है, यहाँ ऑप्शन नहीं था। अगर यहाँ ऑप्शन गलती से फोर्टी फाइव दे दिया होता ना, मैं बोल रहा हूँ आधे बच्चों का गलत हो जाता। ध्यान से देखना, आपका एग्जामिनर को भी पता है यार बच्चा कितना कर सकता है, तो थोड़ा सा वो भी रिलैक्सेशन रखता है। How many odd numbers of four digit can be found with the digit zero one two three four seven and eight, ठीक है। चार डिजिट का नंबर बनाना है, बता सकते हो यार, चार डिजिट करा दिया यार, बहुत बार करा दिया ऐसा क्वेश्चन। बताओ क्या होना चाहिए, बस यहाँ पे जीरो नहीं आना चाहिए। कितने नंबर है, चार, दो क्वेश्चन करा दिया ऐसे सिंपल सिंपल से, बहुत ईजी है। तो सात नंबर है, सात में से जीरो यहाँ नहीं आना चाहिए, छः ये इस जगह पर, छः इस पे आएंगे, पांच इस पे, चार इस पे। ये हमने आपको सिखा दिया कैसे करते हैं, अपने आप करो और आंसर हमें कमेंट में लिखो बेटा। Yes, from a group of six member, six men and four women, four person are to selected from to form a committee so that at least two women are there on the committee. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। हमें क्या बोला गया भाई, आठ मैन है, फोर वीमेन है, ठीक है। कमेटी बनानी है चार लोगों की, टोटल कितना चाहिए भाई, चार लोग चाहिए हमें। यस, मिनिमम दो होनी चाहिए वीमेन, तो वीमेन जो है वो ग्रेटर देन टू होनी चाहिए, greater than equal to two, ठीक है। चार का टोटल होना चाहिए, तो मान लो मिनिमम दो यहाँ पे रखी तो दो मैन होने चाहिए, ठीक है, ये हो सकता है। वीमेन तीन रख दी तो यहाँ पे हो सकता है कि अपना एक हो गया। अब ऐसा लिखा है कि मैन होना जरूरी है, नहीं लिखा। Four person are to selected to form a committee so that at least two womens are there on the committee. Men कितने होने चाहिए, जीरो भी चलेगा, क्योंकि लिखा हुआ है भाई कि ये नहीं बोला कि मैन एंड वीमेन की ही कमेटी होनी चाहिए, बोला कि पर्सन की कमेटी, ठीक है ना भाई। Committee of men and women भी लिखा, सिर्फ पर्सन की लिखा, तो मतलब हम मैन जीरो भी कर सकते हैं और चारों की चारों वीमेन को भी डाल सकते हैं। तो कैसे हो जाएगा, टोटल सम कितना होना चाहिए, चार होना चाहिए हो रहा है, है ना। तो आंसर क्या हो गया, आठ में से दो को चूज किया एट सी टू, चार में से दो को चूज किया फोर सी टू, या फिर आठ में से एक को चूज किया एंड चार में से तीन को चूज किया, या फिर आठ में से जीरो को चूज किया एंड चार में से एंड चार में से चार को चूज किया। ये कर सकते हो या ये कर सकते हो या ये कर सकते हो। एट सी टू कितना होता है बेटा, यहाँ पे अगर इसको सॉल्व करते हैं अब एट सी टू हो गया eight into seven by two into one, four C two four into three into two into one, plus में एट सी वन एट होता है, फोर सी थ्री, अच्छा four C three is equivalent to four C one, कैसे बताओ भाई, N C N minus R, तो ये फोर आ जाएगा यहाँ पे। यहाँ पे एट सी जीरो हमने बताया कभी पैर में जीरो आया तो उसका वन आएगा यहाँ पे कॉम्बिनेशन पे, फोर सी वन फोर इसका भी वन आएगा, बताया था एन सी एन भी वन होता है। यस, तो सॉल्व करें, टू और टू से ये कट गया फोर, पहले वाला आया इक्कीस इंटू आठ, इक्कीस इंटू आठ, ये भाई एक सौ अड़सठ। सिंपल था यार वैसे तो, बत्तीस और यहाँ पे एक प्लस बत्तीस प्लस एक, दो सौ एक उत्तर। बहुत प्यारा क्वेश्चन, बहुत उम्दा क्वेश्चन, मजा आ गया, अच्छा क्वेश्चन था। अच्छे क्वेश्चन देखे ना दिल को अच्छा लगता है कि यार ये होना चाहिए एग्जाम में। ये क्वेश्चन देखो बहुत लंबा क्वेश्चन है भाई, मैं अगर इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करूंगा तो मैं पहले सोचूंगा छोड़ना यार, फिर बाद में देखेंगे क्या करना है, ठीक है। अच्छा इस क्वेश्चन के अंदर ना यहाँ कुछ गड़बड़ हुई है, ठीक है। क्या गड़बड़ हुई है मैं आपको बता देता हूँ। ये आपकी बुक में थोड़ा अलग दे रखा था, मैं इसको करूँगा तो सही बट ऑप्शन मैच नहीं करेगा वहाँ पे। आपकी बुक के अंदर ना यहाँ पे then main are selected जो है ना, ये लाइन ये लाइन गलती से आ गई है। एंड के बाद ना यहाँ से शुरू करना था, ये लिखते टाइम गलती करी गई है, ठीक है। ये बुक के अंदर में ये लाइन नहीं थी, ठीक है। Eight chairs are numbered from one to eight, two women and three men are to be seated by allowing one chair for each. First the women choose the chair from the chair number one to four and then men select. देखो देख रहे हो, इसलिए मेरे को लगा, then the men select the chairs from the remaining from the remaining the numbers of possible arrangement is. लंबा क्वेश्चन है बट एक्चुअली आंसर लंबा नहीं आएगा, थोड़ा सा सोच के करोगे तो। आठ चेयर है, नंबरिंग वन टू एट है, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर, छः नंबर, सात नंबर, आठ नंबर। ये दिमाग में बनाना आपको बता रहा हूँ बस, ठीक है। आपको बनाने के लिए बताता हूँ मैं फिगर, आप दिमाग में बनाओगे इसको। बोल रहा है कि पहले विमेन ने चार में से चेयर को सिलेक्ट कर लिया है, तो चार में से कितनी विमेन है भाई? टू विमेन है, और हमारे पास में तीन मेन है। ये देखो मेन, तो चार में से कितना हो गया भाई? दो विमेन को फोर सी टू तरीके से, फोर पी टू अरेंजमेंट होगा ना भाई, अरेंज करना है विमेन को, चेयर सिलेक्ट करके वहां बैठेगी भी तो सही। यस सही बात है ना। The possible arrangement, यहाँ कंफ्यूज मत करना सिलेक्ट वर्ड को, अरेंजमेंट बोल रहा है। एंड में देखो क्या करना है, अरेंज करना है भाई। ऑब्वियस सी बात है, सिलेक्ट करके क्या घर को लेकर जाएगा, अरेंज ही करेगा ना, बैठेगा अपने आप को। चार में से दो वीमेन के यहाँ होंगे, अब मान लो वीमेन यहाँ बैठेगी, एक यहाँ बैठेगी, जगह कितनी बची है? अब हमारे लिए सारे ओपन है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः है। अब क्वेश्चन बढ़िया पता क्यों है ये कि चार में से ही करना है, आप ये नहीं करोगे कि हाँ पहले वीमेन को सिलेक्ट करना तो एट सी टू हो जाएगा, नहीं, बोला कि पहले चार चेयर में होना चाहिए, तो four C two, four P two, four P two, क्योंकि अरेंज करना है ना चार में से दो जगह पर। अब हमारे पास कितनी जगह बची? छह, और लोग कितने? तीन बचे हैं, तो छह जगह पे तीन, ठीक है। तो इतना अरेंजमेंट हो जाएगा, that is four into three into six into five into four. कितना हो गया भाई बताओ जल्दी से answer. Yes, four into three into Six into five into four, answer आ गया है one four four zero, one double four zero. Okay clear है भाई? Yes sir. Next question, a fruit basket contains seven apples, six bananas and four mangoes. How many selections of three fruits can be made so that all three are apples? अब क्वेश्चन ना फालतू का घुमा रखा है। हमको बोला गया है सात एप्पल है, छह बनाना है, चार मैंगो है, तीन फ्रूट सिलेक्ट करने हैं और तीनों एप्पल होने चाहिए। भाई मतलब कहना क्या चाह रहा है, सात में से तीन एप्पल को ही तो सिलेक्ट करना है। क्या कहना क्या चाहते हो? ये फालतू में लिखकर कंफ्यूज क्यों कर रहे हो? जब बनाना और हमारा मैंगो को सिलेक्ट ही नहीं करना है तो करना ही एप्पल को, तो मैं एप्पल वाली टोकरी में से निकालूंगा ना भाई मैंगो, और उसको क्यों छेड़ूंगा? तो सात में से कोई तीन को चूज कर लेंगे अपन। तो सात इंटू छः इंटू पाँच बाय में तीन इंटू दो इंटू एक, कट गया हमारा उत्तर पैंतीस आ गया। बहुत प्यारा क्वेश्चन है। नेक्स्ट अगला, Out of seven boys and four girls, a team of debate club of five is to be chosen. The number of teams such that each team include at least one girl. अब मैं आपको तरीका बता रहा हूँ, आंसर आप बताएंगे हमें, ठीक है। सात बॉयज हैं टोटल, गर्ल्स हमारी कितनी है भाई? तीन है, सॉरी चार है। एटलीस्ट वन होनी चाहिए, तो गर्ल की वैल्यू वन से बड़ी, लड़कों का नहीं बोला। टोटल हमारी बनानी है पांच, टोटल हमारी पांच बनानी है टीम, ठीक है। तो मतलब गर्ल की वैल्यू एटलीस्ट वन होनी चाहिए, तो वन लड़की हो सकती है, दो लड़कियां हो सकती है, तीन हो सकती है, चार हो सकती है, ये केस हो गया, क्योंकि चार से ज्यादा तो हो नहीं सकती। अगर लड़की एक होगी तो लड़के कितने होंगे? चार होंगे। तो सात में से चार चूज करना है और यहाँ पे चार में से एक, ठीक है। अगर लड़की दो होंगी तो यहाँ लड़के तीन होंगे, यहाँ तीन होंगे तो यहाँ पे दो हो जाएंगे, और यहाँ पे चार होंगे तो यहाँ पे एक हो जाएगा। तो ये हमारे अलग अलग बन जाएंगे कॉम्बिनेशंस, तो इनको ऐड कर देंगे। कर लोगे क्या हो जाएगा भाई? सेवन सी फोर और यहाँ पे फोर सी वन, इनका मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा। फिर ऐड करेंगे seven C three into four C two, plus में अगला प्लस में अगला, फिर इन सब का टोटल आपका आंसर आ जाएगा। ओके क्लियर है भाई? इस प्रकार से इसको सॉल्व करना है और आप हमको उत्तर बताएंगे क्या आया। आगे चलते हैं। अगर एन पी फोर ट्वेंटी, अच्छा मैं रुको, N P four divide by twenty N P two, divide का साइन नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे होगा ये। तो हमें बोल रहे हैं एन की वैल्यू बताओ। हाँ, एन पी फोर अगर अपना यहाँ पर ट्वेंटी एन पी टू के बराबर है तो बोल रहा है एन की वैल्यू क्या आएगी। एन पी फोर अगर हमारा ट्वेंटी एन पी टू के बराबर है तो एन पी फोर का मतलब क्या है? N into N minus one into N minus two into N minus three. भाई ये तो सिखाया करना ना। क्या करेंगे, एन से एक एक नंबर करके काम करते रहेंगे जब तक चार टोटल नंबर ना बन जाए इंक्लूडिंग एन, तब तक हम रुकेंगे नहीं। यहां पर ये हो जाएगा। अभी करके दिखाया क्वेश्चन, बताओ इसका आंसर क्या आएगा, करके बताया भाई स्टार्टिंग में क्लास में question. N minus two into N minus three twenty है, ट्वेंटी को फाइव इंटू फोर लिखो, इक्वेट करके मुझे उत्तर कमेंट में बताओ।
In how many different ways can the letter in the word detail be arranged in such a way that the vowels occupy only the odd number position? Vowels क्या है यहाँ पे? E है, A है, I है, D है, T है, L है। कितने नंबर हो गए भाई हमारे पास में? छह नंबर है। यस, एक दो तीन चार पाँच छह। क्या रहा है कि वोवल हमारा ऑड नंबर आता है, एक तीन और पाँच, ये होती है ऑड। तो ये तीनों का अरेंजमेंट इन तीनों जगह पे करना है, तीनों का अरेंजमेंट तीन जगह पे, थ्री पी थ्री। बा, बाकी कितनी जगह बची भाई? तीन बची। अब बाकी तीनों का अरेंजमेंट बाकी तीन जगह पे, तो three P three, three P three is three factorial that is this, three P three is three factorial that is this, this is six into six, thirty six. अरे भाई बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, कोई दिक्कत ना है, कर लो ना फिर। ये करके दिखाओ, मैंने बोला था ना क्वेश्चन आया है प्रॉपर्टी पे, एनसीपी सेम क्वेश्चन कराया था भाई अभी, two times of N C P minus one, N C P minus two. Okay, इसको अगर हम ब्रेक कर दें N C P minus one और इसको मैं ऐसे लिख दूँ, चलेगा। अब यहाँ से एक रिजल्ट निकलेगा, यहाँ से एक रिजल्ट निकलेगा, वो रिजल्ट से हमको बताइए क्या आएगा। करके बताओगे भाई, आप बताओगे क्वेश्चन का आंसर, हमने आपको बताया हुआ है तरीका। ये एक बड़ा है, यहाँ है, मैं इतना सा लिखता हूँ, यहाँ से क्या आएगा देखो, n से एक बड़ा हो जाएगा, नीचे में जो बड़े वाला है वो आ जाएगा। यहाँ पे क्या होगा, ये n से एक बड़ा हो जाएगा और जो बड़े वाला है वो आ जाएगा। अब यहाँ से सेम लॉजिक लगा के मुझे उत्तर कंप्लीट करके बताओ। आगे अगला question, A business houses wishes to simultaneously elevate two for two four from its six heads, two from its six heads, ठीक है। In how many ways can the elevation take place? छह में से दो लोगों को उठाना है भाई, सिक्सटी टू तरीके से। वाह क्या क्वेश्चन है ये, ऐसे क्वेश्चन पूछोगे आप हमारे से, इतना ही रह गया क्या? हाँ देख रहे हो कितना इजी आया, आएगा। एन पी सिक्स की value is equal to twenty N P four, तो एन की वैल्यू क्या होगी? अरे भाई कितनी बार दोगे सेम क्वेश्चन, कान ऐसे पकड़ के कभी ऐसे पकड़ के क्वेश्चन सेम टू सेम डालता जा रहा है। कर लो। एन पी सिक्स का मतलब क्या है? N into N minus one. छह नंबर लेने एक एक कम करके लिख दो फटाफट से। छह हो गया, चेक करो चेक करो, छह हो गया क्या? एक दो तीन चार पाँच छह, यस सर। यहां से twenty N P four N into, एक एक कम करते जाओ, एक एक कम करते जाओ, एक एक कम करते जाओ, चार तक रुक जाना है, जितना नीचे लिखा चार तक रुक जाना है, ठीक है ना। तो यह हो गया, ये चारों कट गए हैं यहाँ से, N minus four into N minus five बन गया है हमारा ट्वेंटी के इक्वल, ट्वेंटी क्या होता है फाइव इंटू फोर, बड़े वाला बड़े के इक्वल, छोटे वाला छोटे के इक्वल, तो एन की वैल्यू नाइन आ गई है। अरे भाई कितना सिंपल है। ये वाला इसलिए कर दिया क्योंकि पिछले वाला मैंने करा नहीं था, वो आपसे मांगा। तो हर क्वेश्चन, हर टाइप का क्वेश्चन अगर मैं बोलूँगा ना आपको करने के लिए, तो आप बोलोगे अरे सर कितना कराओगे मेहनत, करना है बट मेहनत आपको, ठीक है भाई। सो, हमारा होता है चैप्टर ओवर, हमने क्वेश्चंस भी देख लिए, देख लिया कितना आसान आएगा, और हम रेडी हो चुके हैं अब एग्जाम में फोड़ने के लिए। तो बच्चा बाड़ी मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए keep practicing, take care, bye bye, अलविदा बच्चों।